Hello guys, welcome to Unacademy and a very good evening to all of you. So चलिए फिर आज हम लोग को selectivity की बात कर रहे थे और selectivity में कुछ काफ़ी हम लोगों ने कॉन्सेप्ट की बात की थी और वहाँ पर मैंने आपको एक्सप्लेन किया था selectivity क्या होता है और कैसे इसको हम लोग एक्सप्लेन करते हैं। तो ठीक है, आ, उसी के फॉलोअप में हम लोग को selectivity को आगे मूव करते हैं। चलिए जल आ, उसी के फॉलोअप में ठीक है, तो चलो आ, बाकी सारे लोगों को बोल दो एक बार कनेक्ट होने के लिए, अपने सारे फ्रेंड को इन्फॉर्म कर दीजिए, है ना, और जल्दी से आप कनेक्ट होते जाइए और फिर मैं आगे कंटिन्यू करता हूँ। सो, अभी तक हाँ, जयस वेरी गुड इवनिंग बेटा। Selectivity पार्ट वन कब हुआ बेटा? पार्ट वन कल हुआ था और शायद आपको लेट पता चला है ना, और इसलिए आ, आज हम लोग कुछ आ, जो न्यूमेरिकल्स की बात कर रहे हैं, मैं थोड़ा सा थ्योरी की बात करूंगा, वहां पर आप लोगों को एक बार थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा और then उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो चलो हाँ, हेलो हेलो बच्चों, तो सब लोगों को एक बार इन्फॉर्म कर दीजिए। और देखिए हाँ, स्टूडेंट बढ़ना स्टार्ट हुए, थर्टी एट फीलिंग इंपॉर्टेंट है। बस मैं आ गया हूँ, मैं आ गया हूँ और बस आप लोगों के आने की बारी है और जल्दी से बाकी लोगों को इन्फॉर्म कर दीजिए और फिर चलो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो, चलिए हाँ, धीरे धीरे स्टूडेंट अपना कनेक्ट होते जाएंगे और यहाँ से मैं जल्दी से आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ जो आ, मेरे बारे में आपको पता ही है, है ना, तो वही एक्सप्लेनेशन है सारी। तो M Tech from I I T Roorkee and many times GATE qualified, कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ आप सब लोगों को पता है। बस मेन क्या है कि जब आप प्लस का परचेज करेंगे या आइकोनिक सेक्शन परचेज करेंगे तब आपको मेरा कोड यूज करना होगा S K S Shailendra Kumar Shivhare fifty, आपको बस ये यूज करना रहेगा। ठीक है, और उसके लिए जो हमारी कंडीशंस हैं जो हम लोग प्लस के साथ और आइकोनिक के साथ आपको फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं, तो बस उसका मैं जल्दी से आप लोगों को इन्फॉर्म कर देता हूँ। प्लस चैनल जो भी प्लस का Subscription लेता है बेटा उसे लाइव क्लासेज इनफाइनाइट टाइम्स देखने को मिलती हैं। ठीक है, crash course आपको मिलेगा, जैसे ही क्लासेज एंड होंगी तो हम लोग crash course आपको शॉर्ट फॉर्म में सारी चीजें एक रिवीजन मोड में प्रोवाइड करते हैं। वीकली टेस्ट होते हैं जिससे आप अपने को एसेस कर सकते हैं। ठीक है, और डाउट सॉल्विंग के स्पेशल लेक्चर्स होते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ हम डाउट सॉल्विंग की बात करते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। ठीक है, और यहां से अगर मैं बात करूं आइकॉनिक की, तो आइकॉनिक में कुछ स्पेशल कंडीशंस अप्लाई रहती हैं। ठीक है, उन बच्चों को स्पेशल ख्याल रखा जाता है और पर्सनल गाइड मिलता है। ठीक है, पर्सनल कोच होंगे।
स्टडी प्लानर आपके साथ होंगे जो आपको प्रॉपर एक्सप्लेन करेंगे, वो आपको बताएंगे कैसे आपको स्टडी, कौन सा सब्जेक्ट पहले कौन सा बाद में, वो सारी चीज़ें एक्सप्लेन करते हैं। स्टडी बूस्टर सेशन आप लोगों के लिए अरेंज कराए जाते हैं, ठीक है। और उसमें एक पर्सनलाइज्ड टेस्ट एनालिसिस, आप टेस्ट देंगे और उतने आपको पर, अ, असिस्ट कर सकेंगे और आप, अ, चेक कर पाएंगे कि आपकी प्रिपरेशन किस मोड में चल रही है और वहां से आपको अभी कितनी नीड है आगे प्रिपरेशन कंटिन्यू करने के लिए, ठीक है। तो ये, अ, आपको स्टडी मटेरियल भी मिलता है। तो ये कुछ आइकॉनिक के प्रॉफिट हैं, ठीक है। और ये सिविल का है कुछ, जो अभी हम लोगों के कुछ क्लासेस चल रही हैं तो उनके बारे में अगर आपके कोई फ्रेंड्स हैं जो सिविल के हैं, Chemical का जब स्टार्ट करेंगे तो आप लोगों को इन्फॉर्म करूंगा बेटा मैं, है ना। और यहाँ से वो कुछ प्राइस आप लोग को, आप लोगों को बताया गया है कि यदि आप वन ईयर का लेते हैं तो twenty seven thousand two hundred twenty five का है। मेरा कोड SKS50, आपको ये यूज करना रहेगा। एटीन मंथ का लेते हैं, अभी से आप प्लानिंग करेंगे तो thirty four thousand six hundred fifty और ट्वेंटी फोर मंथ का लेंगे टू ईयर का तो थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। और ये बेसिक जो प्राइस है इसमें टेन परसेंट का ऑफ मिलेगा यदि आप मेरा कोड यूज करते हैं, ठीक है। और यदि आप आइकॉनिक, अ, परचेज करते हैं तो उसमें आपको forty five thousand two hundred twenty five का वन ईयर का और सिक्सटी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का टू ईयर का। आइकॉनिक में उन, अ, बंदों के लिए जिनको लगता है कि वो खुद से कुछ डिसाइड कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, कैसे प्लानिंग करनी है, उन लोगों के लिए आइकॉनिक बहुत बेहतरीन, अ, वे में आपको मूव कराया जाएगा, ठीक है। तो ये हम लोगों का, मेरा Shailendra Kumar, मतलब आप मुझे अनअकैडमी में फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो at the rate Shailendra Kumar से आप सर्च करेंगे तो आपको मेरी आईडी वहां पर मिल जाएगी। ये हमारा अनअकैडमी का बेसिक, अ, Telegram group है और वहां से आपको यहां से फॉलो करेंगे तो सारी इंफॉर्मेशन आपको यहां मिलती है, ठीक है। ये कुछ हमारे अनअकैडमी के चैनल्स हैं और इन चैनल्स में अभी मैं इस चैनल में क्लास ले रहा हूं और इस चैनल का, अ, जल्दी ही नेम चेंज होके जैसे ही कुछ लेक्चर्स और आते हैं तो सी एच स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मैं स्टार्ट करता हूं और फाइनली हम लोग, अ, selectivity, selectivity में आते हैं और selectivity में आज हम लोगों को कुछ न्यूमेरिकल्स करना था, ठीक है। तो न्यूमेरिकल्स से पहले कुछ चीज़ें जो कल हम लोगों ने डिस्कशन किया था तो उसको आगे कंटिन्यू करते हैं और थोड़ा सा selectivity के मोड को समझ लेते हैं, selectivity की फीलिंग ले लेते हैं और उस फीलिंग, फीलिंग के साथ मूव करते हैं, ठीक है। अब वैसे भी बहुत टाइम हो चुका है, GATE बहुत पास आ गया है और आप लोगों में जब इतनी GATE को लेके हम लोगों ने एक, आ, आप लोगों को GATE से रिलेटेड मतलब सारी चीज़ें आपको इन्फॉर्म की गई, सारी चीज़ें एक, अ, जीरोथ लेवल से आपकी प्रिपरेशन लेके चला मैं, और आज इस कंडीशन पे आ चुके हैं कि मैक्सिमम सब्जेक्ट आप लोगों के हो चुके हैं, ठीक है। जो रिमेनिंग सब्जेक्ट है वो मूव कर रहे हैं। क्लासिकल थर्मोडायनेमिक्स का रिवीजन, रिवीजन मोड भी मैंने स्टार्ट कर दिया क्योंकि पैरेलल में सारी चीज़ें चलनी चाहिए, तो उसके लिए हम लोग कंटिन्यू मीटिंग कर रहे हैं आपस में और डिस्कस कर रहे हैं कैसे क्या-क्या चीज़ें आपको प्रोवाइड करनी है, कब प्रोवाइड करनी है।
जिससे कि बेस्ट फॉर्म में आप अपनी रैंक को अचीव कर सकें और प्रिपरेशन कंटिन्यू कर सकें। ठीक है, तो जो बेटा स्टडी के लिए जो रिवीजन क्लासेस मैंने रखी हैं, आपको सारे सब्जेक्ट का रिवीजन मिलेगा। स्टार्ट किया हम लोगों ने क्लासिकल थर्मोडायनेमिक्स से, त्यागी सर ने स्टार्ट किए हैं। ठीक है, और इसके बाद अभी कल के दिन फिर क्लास होगी, रिमेनिंग पोर्शन जो होगा, उसके बाद दो क्लासेज और होंगी जिसमें आपको क्लासिकल, क्लासिकल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं वो सारी चीजें आपको कराई जाएंगी। क्लासिकल से बहुत ज्यादा पार्ट नहीं पूछा जाता हमारा GATE Exam में, सोल्यूशन से ज्यादा आता है, बट इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर बेसिक नहीं पता तो सोल्यूशन करना थोड़ा सा टफ हो जाता है। तो बेसिक चीजों का नॉलेज होना चाहिए। और फिर उसके बाद हम सोल्यूशन थर्मो भी करेंगे, न्यू टॉपिक ऐड हुए हैं वो भी करेंगे, और अदर सब्जेक्ट का रिवीजन भी करेंगे, पीडीई का भी करेंगे, सीआरई का भी करेंगे। ठीक है, तो बस कंटिन्यू आप, आ, सपोर्ट करते रहिए, आपको सारी चीजें हम लोग प्रोवाइड करेंगे। ठीक, तो चलो फिर मैं स्टार्ट करता हूं। और हाँ, ज-, आ, बाकी आप अपने, आ, फ्रेंड्स को, जो भी, आ, स्टूडेंट्स हैं उन सभी को एक बार इन्फॉर्म कर दीजिए। सारे लोग अगर कनेक्ट हो जाएंगे तो बेटर रहेगा और बेटर फीलिंग के साथ हम मूव करेंगे। हाँ, और बस ये जरूर याद रखिए, जैसे ही आप, आ, लाइव आते हैं तो सबसे पहला काम क्या है, आपको लाइक करना है सेशन को। ठीक है, और यार देखो, आपको अपनी अटेंडेंस तो देनी है ना, तो ये पता होना चाहिए ना कि आप लोग प्रेजेंट हैं। तो सबसे पहले आप जाइए सेशन में और लाइक करिए, और लाइक करने के बाद फिर हम लोग क्लास कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, तो चलो, आ, हाँ, मतलब जितने लोग, काफ़ी लोग कनेक्ट हो चुके हैं अभी 70, बट इसको बढ़ाते जाओ यार, बढ़ाते जाओ। देखो, आ, एटलीस्ट 100 प्लस तो होना ही चाहिए, है ना। ये तो हमेशा से एम लेके ही चलता रहा हूँ मैं। तो बेटा जितना भी मैक्सिमम स्टूडेंट होंगे, हाँ पता है आप लोग बिजी हो जाते हो, है ना, और आप, आप लोगों के लिए ये भी कंडीशंस मैंने रख दी है, ठीक है, कि पब्लिक रहेंगे सारे वीडियो, तो हम जब मन होगा तब देख लेंगे। बेटा फीलिंग इंपॉर्टेंट है, ये मैं बोलता हूँ। और अगर आप मेरे साथ कंटिन्यू करेंगे तो सीआरई की फीलिंग के साथ-साथ बहुत सारी इंफॉर्मेशंस हैं वो भी आपको मिलेंगी, और जो मेरी फीलिंग है वो स्ट्रांग होगी। मतलब अगर आप सोचो ना, अगर आप 50 लोग आ रहे हो तो मुझे क्या लगेगा, ठीक है यार syllabus कवर करना है, कर देते हैं। लेकिन जब मैं देखता हूं नंबर ऑफ स्टूडेंट मेरे से डिपेंडेंट है, मुझे लगा, मुझे बहुत से स्टूडेंट के मैसेज आए कि सर आ, हम लोग अपनी जॉब छोड़ रहे हैं क्योंकि हम आपका सेशन अटेंड नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, तो यार फीलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसी फीलिंग के लिए आपको जॉब छोड़ने की नीड नहीं है। आप मस्ट टाइप में मेरा वीडियो कभी भी अटेंड कर सकते हैं। एटलीस्ट जो बंदे जॉब में नहीं है, एटलीस्ट जो बंदे लाइव अटेंड कर सकते हैं उन सभी को तो आना चाहिए, क्योंकि मेरे लिए भी फीलिंग उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी आपके लिए। तो अगर फीलिंग के साथ मैं भी पढ़ाऊंगा ना, तो वो सारी चीजें मैं आपको पढ़ा दूंगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और पता चला अगर मुझे लगता है अरे यार बस कुछ बच्चे अटेंड कर रहे हैं और मुझे भी ये लगा कि कुछ ही बच्चों को पढ़ाना है, तो फिर वो फीलिंग मेरे अंदर भी नहीं रहेगी ना यार, फिर वो चीजें शायद आप मिस कर दोगे।
जो ना ही किसी बुक में मिलनी है, ना ही कहीं से आप उसको ला सकते हो। जो वो मेरी फीलिंग है वो सिर्फ और सिर्फ मेरी इसलिए है क्योंकि उन सारी चीज़ों में डिटेल्ड रिसर्च कर चुका हूँ और ये सब्जेक्ट पता नहीं कितनी बार पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। तो इसलिए मेरी फीलिंग स्ट्रांग होती है इन सब के लिए। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। कल हम लोगों ने selectivity स्टार्ट की, मैंने आपको बताया, बस जल्दी से 10 मिनट में हम लोग ये पूरा रिवीजन कंप्लीट करते हैं और उसके बाद फिर आगे मूव करते हैं, है ना। तो देखिएगा बेटा, मैंने क्या बोला था कल, selectivity. Selectivity को मैंने आपको बोला कि सेलेक्ट, सेलेक्ट प्लस एक्टिविटी। और बेटा जब आपको हम लोग फ्री कर देते हैं कि आपको कुछ चूज करना है, कुछ सेलेक्ट करना है, और वो अपने बेसिस पे आप सेलेक्ट कर लीजिए, अपने बेसिस पे सेलेक्ट कर लीजिए, तो आप क्या सेलेक्ट करते हैं, जो आपको नीड होगा, आपको जिसकी जरूरत होगी आप उसको सेलेक्ट करेंगे ना। और या फिर मैं बोलूं आप उसको सेलेक्ट करेंगे ना जो आपके लिए बेस्ट होगा, आप उसको सेलेक्ट करेंगे जिसकी चाहत होगी आपके, आप उसको सेलेक्ट करेंगे जिससे हमारा काम बन जाए, हमें जिसकी नीड हो। That means जब हमारे ऊपर सेलेक्ट करने की बात होगी तो मैं हमेशा बेस्ट चूज करूंगा, मैं हमेशा बेस्ट चूज करूंगा, तो बस वही बेस्ट चूज करना है। तो that means हम बात कर रहे हैं ना selectivity की, हमें उस एक्टिविटी को सेलेक्ट करना है, उस एक्टिविटी को सिलेक्ट करना है जिससे हमारे डिजायर्ड प्रोडक्ट का प्रोडक्शन बढ़ जाए। मैंने एक सिंपल सा एग्जांपल लिया था कि एक रिएक्शन हो रही है ए गिव्स टू आर और एक रिएक्शन पैरेलल है इसी में ए गिव्स टू एस, और यदि हमारा आर डिजायर्ड प्रोडक्ट है तो हम लोग कुछ बोलते हैं कि यहां पर selectivity का हम फंडा अप्लाई करेंगे और selectivity से हम इतना सीख लेंगे कि जो भी हमारा डिजायर्ड प्रोडक्ट है उस डिजायर्ड प्रोडक्ट का प्रोडक्शन कैसे मैक्सिमाइज करें। अब बेटा सोचिए, सिंपल सा एक टर्म है कि हमारे पास फीड है ए, और अगर ये हमने फिक्स कर दिया कि हमारे पास इतने मोल फीड है, इतने किलोग्राम फीड है, इतने इतने लीटर फीड है, किसी भी फॉर्म में आपने फिक्स कर दिया कि इतना फीड है, और उसी फीड से बेटा आर का भी प्रोडक्शन हो रहा है, उसी से हमारा एस का प्रोडक्शन हो रहा है, लेकिन आर हमारा डिजायर्ड है, तो मैं क्या चाहूंगा कि आर का प्रोडक्शन मैक्सिमम हो, मैं ये चाहूंगा कि ये मैक्सिमम हो, मैं चाहूंगा कि ये मिनिमम हो। अगर मैं चाहूंगा ये मैक्सिमम हो तो मैं वो एक्टिविटी को सिलेक्ट करूंगा जिससे कि इसका प्रोडक्शन मैक्सिमम हो जाए, उसी को हम बोलेंगे selectivity. That means यहां पर ये वाली रिएक्शन फास्ट हो जाए। रिएक्शन फास्ट हो जाए का मतलब क्या है, आप बोलिए बेटा, मैंने बोला रिएक्शन फास्ट हो जाए, रिएक्शन फास्ट हो जाए तो बेटा रिएक्शन किन किन चीजों पर डिपेंड करते हैं, रिएक्शन किन किन चीजों पर डिपेंड करता है। एक हम लोग जब रिएक्शन की बात करते हैं तो मैं बोलूं कि ये वो रेट पर डिपेंड करता है, रेट पर डिपेंड करता है। और रेट के लिए हम लोगों ने कुछ ऐसा लिखा था, R equal to function of temperature, concentration of reactant and pressure. और यदि हमारे लिक्विड फेस रिएक्शन है, कांस्टेंट वॉल्यूम रिएक्शन है, तो वहां पर हमारा प्रेशर कांस्टेंट हो, प्रेशर को नेग्लेक्ट कर देते थे, तो टेम्परेचर और कंसंट्रेशन के टर्म में लेते थे। तो मैंने बोला कि रेट के टर्म में हमारा जो रिएक्शन है, मैं बोल रहा हूं फास्ट हो जाए, इसका मतलब रेट फास्ट हो जाए। रेट फास्ट होने का मतलब जो हमारा rate of change of conversion है, या मैं बोलूं rate of change of concentration है, वो हाई हो जाए। That means हमारा यहां पर D C A by D T या D X A by D T, ये हमारा क्या हो जाए बेटा, मैक्सिमम हो जाए। और मैं D X A by D T की बात करूं, ये भी रेट को रिप्रेजेंट करता है। D C A by D T की बात करूं तो मैं यहां पर माइनस साइन लगा दूंगा, तो ये हमारा रिएक्टेंट के रेट को डिफाइन करेगा। अगर प्लस साइन रहेगा तो वो प्रोडक्ट के रेट को डिफाइन करेगा। बट यहां से हमें एक चीज तो क्लियर है कि रेट शुड बी मैक्सिमम, और ये भी रेट को रिप्रेजेंट करता है, ये भी रेट को रिप्रेजेंट करता है। मैं अभी इक्वल बात नहीं कर रहा, मैं minus R equal to this बात नहीं कर रहा, नहीं तो यहां पर सी ए नॉट भी आ जाएगा। मैं अभी सिंपल सा प्रोपोर्शनल टर्म में बात करूं तो ये भी रेट है, ये भी रेट है। मैं बोलूं चाहे रेट माइनस आर ए या plus R R plus R S, कुछ भी आप बोल दीजिए, रेट मैक्सिमम हो जाए या D C A by D T maximum हो जाए या D X A by D T maximum हो जाए, मतलब with respect to time conversion high हो जाए, with respect to time change of concentration high हो जाए, यही तो हमारा रेट को रिप्रेजेंट करता है। ये मैंने जब रेट पढ़ाया था वहां एक, अ, प्रॉपर वे में आपको डिफाइन किया था। अगर हम सेकंड की बात करें, जो रेट है वो किस पे डिपेंड करता है, तो मैं बोलूं टेम्परेचर पर, तो चलो हमारा फेवरेबल टेम्परेचर क्या होगा हम उसकी बात कर ले। फिर मैंने बोला कंसंट्रेशन पर, जो कंसंट्रेशन होगा उसकी बात कर ले। अच्छा, एक और चीज पे डिपेंड करता है, वो होता है हमारा ऑर्डर। लेकिन ऑर्डर के लिए बेटा हम बोल देते हैं कि ऑर्डर किसी भी रिएक्शन के लिए फिक्स होता है, एक एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी होती है और वो एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी होने की वजह से हम उसको चेंज नहीं कर सकते, तो इसलिए हम लोग इसके केस में केस स्टडी की बात नहीं कर रहे थे। हम जब रिलेटिव ऑर्डर की बात कर रहे थे, और वो रिलेटिव ऑर्डर किसका था, अगर हमने इसका N1 मान लिया था, इसका N2 मान लिया था, तो इन दोनों के रिस्पेक्ट में हम ऑर्डर की बात कर रहे थे। तो यहां से हम लोगों ने कल कुछ केसेस की बात की थी, ठीक है, यहां से हम लोगों ने कुछ केसेस की बात की थी। हाँ, फीलिंग इंपॉर्टेंट है बेटा, और कोई बात नहीं, चलेगा, बस 100 प्लस पहुंचाइए, है ना, मैक्सिमम स्टूडेंट प्रेजेंट होने चाहिए। 116 लाइक है अभी, और जितने स्टूडेंट बढ़ते जाएंगे उतना मेरी फीलिंग स्ट्रांग होती जाएगी, उतना अच्छा मैं आप लोगों को डिलीवर करता जाऊंगा, क्योंकि बेटा फीलिंग तो इंपॉर्टेंट है ना। तो मैंने क्या बोला, यहां से हमें एक फार्मूला मिला था, S R by S, एस आर बाई एस, और आर हमारा डिजायर्ड है, एस हमारा अनडिजायर्ड है। और यदि मैं बात करूं, यदि मैं बात करूं एक इंस्टेंटेनियस selectivity और एक ओवरऑल selectivity के टर्म में, तो इंस्टेंटेनियस selectivity के लिए मैंने आपको कल कुछ बताया था कि हम उसको रेट के टर्म में डिफाइन करेंगे। कल मैंने आपको बताया था कि बेटा काइनेटिक्स जो होती है किसी भी रिएक्शन की, किसी भी रिएक्शन की काइनेटिक्स इस पे डिपेंड ही नहीं कर रही कि रिएक्शन किस रिएक्टर में हो रही है, इस पे डिपेंड नहीं करता। रिएक्शन की काइनेटिक्स जो होती है वो एक फिक्स होती है। क्यों? क्योंकि वो इससे डिपेंड नहीं करता कि किस रिएक्टर में हो रही है, लेकिन जो परफॉर्मेंस होता है वो रिएक्टर पर डिपेंड करता है। और परफॉर्मेंस क्या होता है कि कितना प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन वहां पर रिलीज हुआ, कितना प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन वहां पर, अ, फॉर्म हुआ, कितना रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन वहां पर कन्वर्ट हुआ, डिक्रीज हुआ, और रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन डिक्रीज होता है, प्रोडक्ट का हमारा इंक्रीज होता है, इसलिए उसको फॉर्मेशन बोलते हैं और इसको हम लोग कन्वर्जन बोलते हैं। तो that means मैं इसकी टर्म में बात करूं तो हमारा परफॉर्मेंस डिपेंड करता है, और परफॉर्मेंस किसी रिएक्टर का क्या होता है कि विद रिस्पेक्ट टू टाइम कितना कन्वर्जन मिल रहा है, विद रिस्पेक्ट टू टाइम कितना कन्वर्जन मिल रहा है। तो अगर मुझे कन्वर्जन बढ़ाना है, अगर मुझे कन्वर्जन बढ़ाना है तो मैं बात करूंगा उस फेवरेबल कंडीशन की, और वही फेवरेबल कंडीशन के लिए हम पढ़ते हैं selectivity एंड यील्ड। तो हम बात कर रहे थे कल बेटा, अ, एक ओवरऑल selectivity की, और एक बात कर रहे थे इंस्टेंटेनियस selectivity की। तो इंस्टेंटेनियस selectivity में हम लोगों ने कुछ बोला कि S R by S equal to, और मैंने वहां पर आपको एक और चीज एक्सप्लेन की कि जो इंस्टेंटेनियस selectivity है, इंस्टेंटेनियस हम उस टाइम पे, अ, कैलकुलेट करते हैं, उस टाइम पे कंसीडर करते हैं जब हमारी रिएक्शन चल रही होती है। यहां पर हमारा फीड आ रहा है, यहां पर हमारा फीड आ रहा है, और जिस टाइम पे रिएक्शन हो रही है, सडन मैंने एक सैंपल लिया, सडन मैंने एक सैंपल लिया, सैंपल वन, और इस सैंपल की selectivity चेक की, लेकिन इस टाइम पे अभी रिएक्शन हो रही है। रिएक्शन कहां नहीं हो रही, जब हम फीड की बात करें, अभी यहां पर रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुई, टाइम टी इक्वल टू जीरो की बात करें तब हमारी रिएक्शन अभी, अभी नहीं स्टार्ट हुई। या मैं उस टाइम पे बात करूं जब हमारा इसका मान लीजिए, अ, स्पेस टाइम टाउ है, अगर मैं टी इक्वल टू टाउ पर बात करूं तो अब रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है या रिएक्शन हो चुकी है, उसके बाद बात कर रहा हूं, तो यहां पर और यहां पर number of moles of A R S वो हमारे क्या होंगे, कांस्टेंट होंगे। हम मानते हैं कि रिएक्शन रिएक्टर के अंदर ही होगी। यह एजम्पशन मैंने आपको बताया था जब मैंने आपको रिएक्टर पढ़ाना स्टार्ट किया था कि, अ, एजम्पशन हमें कंसीडर करना है, there is no any reaction in the inlet and outlet pipeline, reaction occurs within the reactor only. मैंने आप लोगों को एजम्पशन लिखाया था ये चीज, तो याद करिए बेटा कि यहां पर कोई रिएक्शन नहीं हो रही और यहां पर भी कोई रिएक्शन नहीं हो रही, जो रिएक्शन हो रही है वो रिएक्टर के अंदर। तो जब रिएक्शन नहीं हो रही तो यहां पर जो भी मोल्स होंगे, मोल्स ऑफ किसके, ए के, आर के, एस के, वो कितने होंगे, कांस्टेंट होंगे, वो वेरी नहीं करेंगे क्योंकि रिएक्शन नहीं हो रही। यहां पर जब हम बात करें तो moles of, moles of A, R and S, या अगर कोई इनर्ट भी है तो आप आई भी लिख दीजिए, अगर इनर्ट है, नहीं है तो इसको जीरो कर देंगे। इसके हमारे मोल्स कितने होंगे बेटा, कांस्टेंट होंगे, क्योंकि ना यहां रिएक्शन हो रही ना यहां रिएक्शन हो रही। तो जब हम लोग नंबर ऑफ मोल्स के टर्म में ओवरऑल selectivity की बात कर रहे थे तो मैंने आपको बोला था बेटा कि selectivity क्या होगी, तो मैंने आपको यहां पर बोला था क्या, चेंज ऑफ मोल्स या, अ, moles of R formed with respect to moles of S formed. तो मैंने यहां पर फार्मूला बोला था आपको N R naught minus, uh, sorry, N R minus N R naught, N R minus N R naught upon N S minus N S naught. हम लोगों ने यह फार्मूला बोला था। यहां पर N R minus N R naught क्या था, number of moles of R formed, और ये क्या था, number of moles of S formed. ये हम लोगों ने फाइनल मोल्स में, और यहां पर बेटा मोल्स क्या थे, यहां पर थे N A naught, N R naught और एन एस नॉट, यही मोल्स थे ना। और यहां पर कितना था, यहां पर था बेटा एन ए, एन आर और एन एस। सुनिएगा, अगर हम यहां पर ये मोल ले रहे हैं, यहां पर ये मोल ले रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ पता है कि जब हम बात करें कि यहां पर ए के मोल्स तो डिक्रीज होंगे, बट are और एस के मोल्स क्या होंगे, इंक्रीज होंगे as compare to initial moles. क्यों? क्योंकि रिएक्शन होगी तो ए के मोल्स क्या हुए होंगे, डिसअपियर हुए होंगे, ए का कन्वर्जन हुआ होगा, लेकिन आर और एस का फॉर्मेशन हुआ होगा। तो यहां से मैं एक चीज आपको कल भी बोला था क्या, कि एन आर जो होगा वो ग्रेटर देन होगा एन are not के, जो एन एस होगा वो ग्रेटर देन होगा एन एस नॉट, और जो एन ए होगा वो लेस देन होगा बेटा एन ए नॉट से। ठीक है, इतनी चीजें क्लियर थी। अगर इतनी चीजें क्लियर थी तो मुझे बस एक बार आप इतना बता दो कि अगर मैंने यहां पर लिखा है final moles of R minus initial moles of R, तो ये क्या बताएगा कि कितने नंबर ऑफ मोल्स यहां पर आर के फॉर्म हुए, और यहां पर N S minus N S naught final moles of S minus initial moles of S, तो ये बताएगा कि इस रिएक्टर में कितने एस के मोल का फॉर्मेशन हुआ, और उन दोनों का रेशियो हमारा selectivity बता रहा है। That means जब हम बात कर रहे हैं मोल्स के टर्म में, तो बेटा रिएक्टर के अंदर तो मोल्स कॉन्टिन्यूसली चेंज हो रहे होंगे। क्यों? क्योंकि यहां कॉन्टिन्यूसली रिएक्शन हो रही होगी। अगर कॉन्टिन्यूसली रिएक्शन हो रही होगी तो हम यहां पर मोल्स की बात अभी नहीं कर पाएंगे, इसलिए इंस्टेंटेनियस selectivity हमेशा रेट के टर्म में डिफाइन की जाती है। और यहां पर हम लोग ये निकालते हैं, यहां पर हम लोग selectivity कैसे काउंट करते हैं, सैंपल में जैसे एक सैंपल लिया, फिर दूसरा सैंपल लिया, तीसरा सैंपल लिया, और उस सैंपल में change of moles of A R S, उसके टर्म में हम लोग रेट के टर्म को कैलकुलेट करते हैं, और रेट से हम लोग बताते हैं, रेट से हम लोग बताते हैं कि यहां पर कितनी selectivity होगी। तो हम लोग जब, जब हम लोग इंस्टेंटेनियस selectivity की बात करते हैं, इंस्टेंटेनियस selectivity की बात करते हैं बेटा, तो हम लोग बोलते हैं plus R R upon plus R S. और जब plus R R upon plus R S मतलब rate of R with respect to rate of S, इसके टर्म में हम बात करते हैं तो मुझे वहाँ से पता चलता है कि आर और एस के रेट से कितनी selectivity आर की होगी, कितनी एस की होगी। और हम बोलते हैं कि जो हमारा Selectivity होगा वो मैक्सिमम होना चाहिए, तो हमारा आर का रेट मैक्सिमम होना चाहिए और एस वाले का रेट मिनिमम होना चाहिए, तो ये ओवरऑल वैल्यू क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। इतनी सी चीजें थी जो हमें क्लियर रखनी थी, ठीक है, ठीक है, अ, ठीक है, जो है, अ, 93, अरे बढ़ाओ यार इसे, है ना, आप लोग, अ, शेयर नहीं करते हो, और यार अगर मैं आप लोगों के लिए ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ तो आप लोगों का इतना तो हक बनता है कि कम से कम अपने फ्रेंड्स को, अपने जूनियर्स को, सीनियर्स को, कॉलेज के ग्रुप में जो भी chemical engineering का है उसमें आप शेयर करें। और जितना आप शेयर करेंगे, स्टूडेंट बढ़ेंगे, उतनी मेरी फीलिंग स्ट्रांग होगी। फिर तो यार आप कुछ भी चाहेंगे ना, मैं सारी चीज़ें करने को तैयार हूँ, लेकिन मुझे कम से कम यार 100 प्लस हर सेशन में तो चाहिए, मिनिमम 100 प्लस हर सेशन में चाहिए, ठीक है। तो चलो आगे मूव करते हैं। तो यहाँ से हमारी क्या-क्या चीज़ें, अच्छा इसका स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लो एक बार, नीड नहीं है बट फिर भी आप चाहो तो ले सकते हैं, और इसका स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लो, है ना, नीड नहीं है बट फिर भी आप लोग चाहें तो। और फिर आगे मूव करते हैं। तो यहाँ से हमारा क्या आया बेटा, हमारी जो इंस्टेंटेनियस selectivity I S R by S equal to, तो वो क्या आ गई, plus R R upon plus R S. और यहाँ से हमारा क्या आ गया, यहाँ से हमारा आ गया बेटा, और जैसे हम लोगों ने रिएक्शन की बात की थी कि एक रिएक्शन है, A gives to R and A gives to S, और मैंने बोला यहाँ पर रेट कांस्टेंट के वन है और ऑर्डर एन वन है, यहाँ पर रेट कांस्टेंट बेटा के टू है और ऑर्डर एन टू है। तो हम लोगों ने जब प्लस आर के टर्म में, मतलब रेट के टर्म में लिखा तो plus R, R equal to, अच्छा यहाँ से ये समझ में आ गया, आर मतलब इस आर के लिए, आर मतलब रेट और प्लस मतलब फॉर्मेशन हो रहा होगा, तो फॉर्मेशन का रेट लिख रहे हैं तो वो होगा हमारा K one C A to the power N one. और जब इसके लिए लिखा था हम लोगों ने तो plus R S equal to K two C A to the power N two. और यहाँ से इतना हम लोगों ने निकाल लिया था कि यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, K one by K two C A to the power N one और upon C A to the power N two, तो ये हो गया था C A to the power N one minus N two, इतना हमारा आ गया था। और मैंने क्या बोला था कि ये बेटा रेट हाई होना चाहिए, मतलब हमारा ओवरऑल are का रेट हाई होगा, एस का रेट लो होगा, तो selectivity अपने आप हाई होगी। तो मैंने फिर यहां पर आपको क्या बोला था, for high selectivity, for high selectivity instantaneous selectivity, instantaneous selectivity should be high, should be high. और अगर ये हाई होगा, इंस्टेंटेनियस selectivity हाई होगा तो ये अपने आप हाई होगा, और ये हाई होगा तो आर का रेट हाई होगा। आर का रेट हाई होने का मतलब आर की selectivity, मैं बोलूं आर का फॉर्मेशन मैक्सिमम होगा। और जो मैं चाहता था, मैं जो एक्टिविटी चूज करना चाहता था कि जिससे कि आर का फॉर्मेशन मैक्सिमम हो, वो एक्टिविटी कौन सी होंगी, तो उसके टर्म में हम लोगों ने बात की थी। तो यहां से हमारे पास क्या आया था, यहां से हमारे पास कुछ केस आए थे, और case number one, case number one, if N one is greater than N two, if N one is greater than N two. अच्छा, मैं यहां पर आप लोगों को इतना लिख दे रहा हूं कि जो selectivity आई थी आर बाई एस, वो क्या आया था, K one by K two, K one by K two C A to the power N one minus N two. तो मैंने क्या बोला बेटा कि N one greater than N two, तो इसकी वैल्यू हो गई पॉजिटिव। जैसे value positive, C A to the power positive value, मतलब कंसंट्रेशन जितना हाई लेंगे, जितना हाई लेंगे उसकी वैल्यू जितनी पॉजिटिव होगी उतना हमारा selectivity हाई होगा। तो हम यहां पर बोल देते हैं कीप हाई कंसंट्रेशन। ठीक है, केस नंबर टू की बात करें, केस नंबर टू की बात करें, if N one is less than N two, तो यहां से हमारा क्या आ गया था बेटा, N one less than N two, तो N one minus N two की वैल्यू हो गई निगेटिव, तो ये one by C A to the power negative value, मतलब कंसंट्रेशन लो रखेंगे तो ये वाली वैल्यू हमारी हाई होगी। तो मैं यहां पर हम लोगों ने क्या बोला था, कीप लो कंसंट्रेशन। और थर्ड केस की बात की थी हम लोगों ने, case number three, if N one equal to N two हो जाए तो बेटा फिर क्या ही फर्क पड़ेगा, N one equal to N two हो गया तो N one minus N two की वैल्यू जीरो हो गई, और अगर ये वैल्यू जीरो हो गई तो C A to the power zero, ये पूरा का पूरा वैल्यू वन हो गया, फिर डिपेंड करेगा के वन के टू पर। तो हम लोग क्या बोल रहे थे, इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट ऑफ सी ए। और फिर यहां से हम लोगों ने केस नंबर फोर की बात की थी, केस नंबर फोर की बात की थी, if, if E one is greater than E two. याद करो मैंने कल पूरा कर्व बताया था, वहां पर आप लोगों को पूरा एक्सप्लेन किया था, और मैंने आपको क्या बोला था, यहां पर फीलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैंने आपको क्या बोला था कि यदि हमारा E one greater than E two है और यदि हमारा हाई एक्टिवेशन एनर्जी का जो कर्व होता है वो स्टीप होता है, और वहां पर यदि मैं टेम्परेचर में स्मॉल चेंज करता हूं, मैंने आपको एक पॉइंट लिखाया था जब एक्टिवेशन एनर्जी के लिए मैंने आपको पढ़ाया था रेट कांस्टेंट थ्योरी, तो वहां पर मैंने आपको एक पॉइंट लिखाया था बेटा, और वो पॉइंट सिंपल सा क्या था कि जितनी भी हाई एक्टिवेशन एनर्जी की रिएक्शन होती हैं वो टेम्परेचर सेंसिटिव होती हैं, और टेम्परेचर सेंसिटिव का मीन बस इतना सा था कि यदि वहां पर स्मॉल वेरिएशन करते हैं टेम्परेचर में, हम थोड़ा सा भी टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो उसकी के की वैल्यू में हाई इंक्रीमेंट होता है। के की वैल्यू में हाई इंक्रीमेंट होने का मतलब उसका रेट बहुत तेजी से वेरी करता है।
अगर मैं रेट कम करूंगा तो बहुत, सॉरी, अगर मैं टेम्परेचर कम करूंगा तो रेट सडन डाउन हो जाता है, और अगर मैं टेम्परेचर थोड़ा सा भी इंक्रीज करूंगा तो रेट सडन बहुत हाई हो जाता है। तो वो टेम्परेचर सेंसिबल रिएक्शन होती है, टेम्परेचर सेंसिटिव रिएक्शन कहलाती है। तो that means वहां पर रेट एकदम हाई होता है। तो that means अगर मुझे वो रिएक्शन करानी है जहां पर E one greater than E two है और E one वाला जो प्रोडक्ट है वो हमारा डिजायर्ड है, तो मैं चाहूंगा कि हाई टेम्परेचर पर रिएक्शन हो, तो मैं चाहूंगा हाई टेम्परेचर पर रिएक्शन हो, तो वहां पर हम लोग मेंटेन करेंगे हाई टेम्परेचर। और केस नंबर फाइव की बात करें, if E one less than E two है, और बेटा हम लोग बात ही कर रहे हैं कि हमारा ई वन उस रिएक्शन के लिए एक्टिवेशन एनर्जी है जो हमारा डिजायर्ड प्रोडक्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो डिजायर्ड प्रोडक्ट के लिए अगर एक्टिवेशन एनर्जी लो है, ई वन लो है, तो यार मैं अनडिजायर्ड प्रोडक्ट को क्यों एक्टिवेशन एनर्जी प्रोवाइड करूं कि वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करे? मैं क्यों एक्टिवेशन एनर्जी उसको प्रोवाइड करूं कि वो प्रोडक्ट बना ले? मैं क्या करूंगा, मैं मेंटेन करूंगा लो टेम्परेचर, मैं मेंटेन करूंगा बेटा लो टेम्परेचर। और लो टेम्परेचर मेंटेन करेंगे तो उसका फायदा क्या होगा कि जब तक इसको एक्टिवेशन एनर्जी मिलेगी, सेकंड वाली रिएक्शन स्टार्ट होगी ए टू आर और ए टू एस, जब तक ये वाली रिएक्शन स्टार्ट होगी ई टू वाली, तब तक हमारा बहुत सारा ए का कंजम्पशन हो चुका होगा और आर में फॉर्मेशन हो गया होगा, ए हमारा कन्वर्ट हो गया होगा आर में। इसलिए, इसलिए हम क्या करेंगे, लो टेम्परेचर मेंटेन करेंगे और इस वाले को नहीं होने देंगे। और ये तो इंटेंशनली है ना यार, क्यों? क्योंकि हम selectivity की बात कर रहे हैं, हम उस एक्टिविटी को सिलेक्ट कर रहे हैं जहां से हमारा minimum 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 undesired product का फॉर्मेशन होना चाहिए। तो कुछ इतने से केसेस थे, ठीक है। कुछ आ, कोई कुछ बोल रहा है क्या? हम्म, थोड़ा फास्ट, ओके। आ, बेटा यहां पर सारे बच्चे हैं, देखो second year, third year, final year, तो चलो थोड़ा और फास्ट करते हैं। अच्छा, अगर मैं बेटा यहां पर थोड़ा सा अब केस चेंज कर दूं, अगर मैं थोड़ा सा केस चेंज कर दूं और मैं यहां पर बोलूं कि A plus B gives to R gives to S, सुनिएगा सुनिएगा, इंपॉर्टेंट ये है हमारे पास जो भी केस हो उसको हम बेटर फॉर्म में रियलाइज कर पाए। तो मैंने आपको सिंपल सा इतना बोला कि अब reaction A gives to R, A gives to S नहीं है, अब reaction A plus B gives to R and gives to S है। और इसके लिए मैं बात करूं, चलो मैंने मान लिया इसका रेट कांस्टेंट के वन और इसका ऑर्डर एन वन है, इसका रेट कांस्टेंट के टू और ऑर्डर एन टू है। अगर बेटा हम इसके टर्म में बात करें तो मुझे बताइए आर और एस का फॉर्मेशन के लिए इनके रेट क्या होंगे। तो मैं अगर प्लस आर आर की बात करूं, प्लस आर आर की बात करूं तो क्या हो जाएगा बेटा, K one C A to the power K one K one C A to the power. अच्छा, अब जब मैं एन वन और एन टू की बात करूं तो वो किसके रिस्पेक्ट में है, तो अब मुझे यहां पर बताना पड़ेगा कि N one N two A के रिस्पेक्ट में है और M one M two B के रिस्पेक्ट में है। तो अब मैं रेट कैसे लिखूंगा, K one C A to the power N one C B to the power M one. और जब इसकी बात करेंगे, जब इसकी बात करेंगे तो plus R S equal to, हम इसके टर्म में इसको रिप्रेजेंट करेंगे और क्या लिखेंगे, K two C A to the power N two और C B to the power M two, ऐसा हो जाएगा बेटा। और जब ऐसा हो जाएगा तो मुझे बताइए, अब यहां से अगर मैं selectivity की बात करूं, selectivity की बात करूं और वो selectivity मैं इंस्टेंटेनियस की बात कर रहा हूं एस आर बाई एस की, तो बताइएगा मुझे क्या हो जाएगा। सिंपल सा बेटा हो जाएगा plus R R upon plus R S, और यहां से हो जाएगा K one C A to the power N one C B to the power M one upon K two C A to the power N two C B to the power M two. और यहां से यदि मैं इसे सॉल्व करूं तो बेटा क्या आ जाएगा, K one by K two C A to the power, ये N one minus N two हो जाएगा, N one minus N two हो जाएगा, और C B to the power M one minus M two हो जाएगा, M one minus M two हो जाएगा। और यहां से फाइनली हम लोग अब केस स्टडी की बात करें, ठीक है। तो अब सुनिएगा, सुनिएगा, मैं पूरा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं, इसे शॉर्ट फॉर्म में बस जल्दी जल्दी कवर करेंगे। अब केस स्टडी में बेटा एक एन वन एन टू का केस बनेगा, एक एम वन एम टू का केस बनेगा, एक के वन के टू का केस बनेगा। तो चलो हम क्या करें, हम पहले बात कर ले एन वन एन टू के केस में। तो चलो हमने बात किया बेटा N one is less than N two या N one is greater than N two, N one is greater than M two, ठीक है। फिर अब इसके साथ मैं तीन केस बना लूं, इसके साथ मैं तीन केस बना लूं, कौन कौन सा, एक केस बना लूं M one is greater than M two, एक केस बना लें M one equal to M two, एक केस बना लें M one is less than M two. तो सुनिएगा बेटा क्या हो जाएगा, N one greater than N two का मतलब क्या हो गया, यहां से याद करो, N one greater than N two का मतलब क्या हो गया, कीप हाई सी ए। तो हमारा क्या हो गया यहां से, कीप हाई सी ए, ठीक है। और यहां M one greater than N two हो गया, M one greater than M two हो गया, मतलब कीप हाई सी बी, तो keep high C A and C B, A भी हाई चाहिए, बी भी हाई चाहिए। अच्छा इसके लिए क्या हो गया, इसके लिए हो गया keep high C A, high C A and independent, independent of C B. और इसके लिए क्या हो गया, keep high C A, high C A and low C B. Clear हो गया क्या? एक बार जल्दी से बेटा मुझे कमेंट करके बताओ ये केस क्लियर हुआ क्या, और इसमें कोई डाउट है तो एक बार पूछो।
कोई डाउट है तो एक बार पूछ लो। यस, क्लियर, क्लियर, ठीक है, ठीक है, ओके, कोई डाउट नहीं है। एम वन एम टू का, ठीक है, एक बार बता देता हूं। सुनो बेटा, जैसे हम लोगों ने यहां पर बात की, जैसे अब मैं यहां पर बात करूं, यहां पर जो भी केस मैंने लिखे ये आपको क्लियर है पूनम? ये जहां जो भी मैंने ये केस लिखे, अगर आपको वो क्लियर है तो मुझे एक सिंपल सा चीज बताओ बेटा। यहां पर जैसे ही मैंने बोला, जहां जैसे ही मैंने बोला कि ये क्या था, K one by K two C A to the power N one minus N two, अगर मैं इसको रिप्लेस कर दूं, मैं ऐसा लिख दूं के वन बाई के टू और सी ए को मैं लिख दूं C B to the power N one minus N two, तो ये बेटा एक ही चीज तो हो गई। जहां पर हम बोल रहे थे कीप हाई सी ए, तो ये क्या हो जाएगा, keep high C B, keep low C A तो keep low C B, independent of C A तो इंडिपेंडेंट ऑफ सी बी। और अगर मैं इसी एन वन एन टू को चेंज करके एम वन और एम टू कर दूं, तो बस एन वन एन टू की जगह चेंज होके एम वन एम टू हो गया, तीन केस अभी भी वही बन जाएंगे। तो सेम टू सेम वही है, सेम टू सेम वही है, ठीक है। यहां पर भी मैंने वही किया, पहला केस मैंने बताया N one greater than N two का, और इसके साथ मैंने तीन केस ले लिए क्योंकि बेटा ए और बी, ए और बी का जो भी फीड है वो एक दूसरे पे डिपेंड कर रहा होगा, ठीक है। तो that means हम लोग यहां पर उसके बेसिस पे फीड कंडीशन अप्लाई करें, और हमारा डिपेंड क्यों कर रहा होगा, क्योंकि जैसे हमने एक कंडीशन ले ली एन वन एन टू की, तो इसके साथ मैंने तीन कंडीशन ली एम वन एम टू की, ठीक है। N one greater than N two जैसे मैंने लिया, वहां पर उसने ये डिसाइड कर दिया कि ए का कंसंट्रेशन हाई होना चाहिए, लेकिन अब बी का वहां कैसा होना चाहिए, और वो तो हमारा रिएक्शन से पता चलेगा ना कि ऑर्डर क्या है एग्जैक्टली, मुझे पहले से तो नहीं पता। That means ये हमारा तब पता चलेगा जब रिएक्शन कराएंगे और वो एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी है ऑर्डर, और ऑर्डर से पता चला इसका एन वन है, इसका एन टू है, और बी के रिस्पेक्ट में इसका एम वन है, इसका एम टू है, तब हम लोगों ने ये इक्वेशन लिखी। और इसके बेसिस पे अगर मैंने, मुझे ये डिसाइड हो गया कि M one greater than M two है, तो इसका मतलब ये हो गया M one greater than M two, M one greater than M two, M one minus M two की वैल्यू पॉजिटिव। अब C B to the power positive value है तो वो सी बी जितना हाई होगा उतना हमारा रेट हाई होगा। इसलिए सेम टू सेम जैसे पीछे केस लिया, वहां सी ए का लिया, यहां सी बी का लिया, तो इस तरह तीन केस बेटा ये बन जाएंगे। अच्छा, केस नंबर टू की बात करूं तो इस एग्जैक्टली ये वन केस नहीं है, केस वन, केस टू, केस थ्री, ये तीन केस ही हो गए। फिर अगर मैं बात करूं यहां से केस नंबर फोर की, तो क्या होगा, N one is less than N two, और इसके साथ फिर तीन केस बन जाएंगे।
क्लियर है क्या? अच्छा मैं नेक्स्ट पेज में आ जाऊं। अब यहां से मैंने क्या बोला, केस नंबर फोर, तीन केस वो हो गए। Case number four, if N one is less than N two, और यहां से फिर ती-, तीन केस बनेंगे, कौन कौन से? एक बनेगा M one is greater than M two, एक बनेगा M one equal to M two, एक बनेगा M one is less than M two. अच्छा, जैसे ही मैंने यहां पर लिख दिया कि N one less than N two, तो यहां से क्या हो गया, कीप लो सी ए, ठीक है, एंड, एंड अब बी के रिस्पेक्ट में यहां पर हो गया हमारा हाई सीबी, हाई सीबी, यहां पर हो गया इंडिपेंडेंट ऑफ सीबी, और यहां पर हो गया लो सीबी। क्लियर हो गया, एकदम एकदम क्लियर हो गया। अच्छा, अब मैं केस नंबर, अब ये कौन कौन से थे, फोर फाइव सिक्स। अब मैं बात करूं केस नंबर सेवन की, केस नंबर सेवन की, तो फिर वही F E one greater than E two, तो क्या हो जाएगा, कीप हाई टेम्परेचर। और नेक्स्ट बात करें केस नंबर एट की, if E one less than E two, तो ये हो जाएगा हमारा कीप लो टेम्परेचर। और इस तरह से अगर दो रिएक्टेंट पे डिपेंड कर रही है रिएक्शन और दो अलग-अलग उसके ऑर्डर दिया है, रिलेटिव ऑर्डर के टर्म में गिवन है, तो मैं उसके टर्म में भी selectivity को डिफाइन कर सकता हूं। ठीक है, चलो तो इस तरह से हाँ ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया, हाँ गजब। ठीक है, तो बस ये कुछ कॉन्सेप्ट थे और इन कॉन्सेप्ट से अगर आप कुछ फील कर रहे हो, रियलाइज कर रहे हो, तो फिर क्वेश्चन कभी कुछ भी टफ नहीं हो सकता। तो यहां से अगर किसी को कुछ पूछना है, कुछ क्लियर करना है, तो आप एक बार जल्दी से पूछ लीजिए। ठीक है, चलिए पूछ लीजिए एक बार। अरे भाई क्यों, कौन किस कॉलेज से, क्या ही फर्क पड़ता है, सब हम लोग बीआईटी सिंदरी गुड, आ, सभी हम लोग अभी केमिकल इंजीनियर्स हैं, मैं इंजीनियर हूं और आप बनने जा रहे हैं। ठीक है, बस हमें बेट-, बेटर फॉर्म में कॉन्सेप्ट क्लियर करने, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक, सब क्लियर। सर, आ, कौन सा रिएक्टर कब लें कॉम्बिनेशन में? वेट करो यार, ये तो पढ़ा चुका हूं मैं, मैं कॉम्बिनेशन ऑफ रिएक्टर पढ़ा चुका हूं। ठीक है, P F R in series, M F R in series, P F R in parallel, M F R in parallel, और जो बाकी बची हुई चीजें वो अभी आगे बताऊंगा। ठीक है, वेट करते जाओ, कुछ भी छोड़ूंगा नहीं। न्यू टॉपिक हो, चाहे नॉन आइडियल रिएक्टर हो, चाहे नॉन आइसोथर्मल हो, सारी चीजें मैं आपको पढ़ाऊंगा। ठीक है, चलिए, हाँ, N one equal to N two will be cases be same, yes yes okay. ठीक है, आगे देखो, इतनी चीजें क्लियर हो गई। तो यहां से selectivity के जितने भी टर्म्स हैं वो क्लियर हो गए। अब यहां से सुनना, ठीक है, अब सुनिएगा आगे, अब आगे सुनिएगा। अब यहां से हम कुछ selectivity में ये बात करें, आ, अच्छा एक जो आप पूछ रहे थे वो ये था कि कौन सा रिएक्टर कब यूज करें। सुनते जाओ, सुनते जाओ। अरे आशुतोष और शिव कुमार बेटा छोड़ो ये सारी चीजें, कौन किस कॉलेज से क्या करना है यार, है ना। अभी इंपॉर्टेंट क्या है, अभी इंपॉर्टेंट है कि हम लोग कॉन्सेप्ट क्लियर करें, वो मेन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सुनिएगा। अब मैं यहां पर बात करूं how to keep, how to keep, ठीक है, सुनना और बहुत अच्छे से समझना, बहुत अच्छे से समझना मैं क्या बोल रहा हूं, क्या एक्सप्लेन करना चाह रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने बोला how to keep, मैं यहां पर बार-बार बोल रहा हूं बेटा कि कभी आप कंसंट्रेशन लो रखो, कभी कंसंट्रेशन हा-, हाई रखो। जैसे यहां पर हमने लिया कि ये हाई कंसंट्रेशन है, यहां कभी लो कंसंट्रेशन की बात करें तो हम ऐसा क्या करें जिससे कि मैं कंसंट्रेशन हाई और लो डिसाइड कर सकूं। तो how to keep high concentration, ठीक है, ऑफ ए, और how to keep low concentration of A. अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए, बस ठीक है, हो गया। अब आप लोग इधर ध्यान दो, हाँ ठीक है, देखिएगा। अब यहां से हम बात कर रहे हैं किस तरह से हाई और लो कंसंट्रेशन की बात करें, ठीक है। तो आप सोचिए मैं कहां पर कंसंट्रेशन हाई रख पाता हूं, कहां पर लो रख पाता हूं। इससे पहले मैं आपको ये कुछ पॉइंट लिखाऊं, उससे पहले हम कुछ रिएक्टर के टर्म में बात करें। एक रिएक्टर है बेटा एमएफआर का और एक रिएक्टर है पीएफआर का। एक रिएक्टर है एमएफआर और एक रिएक्टर है पीएफआर। एमएफआर की कुछ कंडीशन मैंने आपको बताई थी, एमएफआर की कुछ कंडीशन मैंने आपको बताई थी कि जैसे ही हमारा फीड आएगा वो फीड यहां पर आएगा, मिक्सिंग में पार्टिसिपेट करेगा और कंसंट्रेशन ड्रॉप हो जाएगा। किसका? ऑफ ए, ठीक है। क्या? कंसंट्रेशन ऑफ ए ड्रॉप हो जाएगा, कंसंट्रेशन ऑफ ए ड्रॉप हो जाएगा। मैंने बोला था आपको क्यों ड्रॉप हो जाएगा, बहुत सारे लोगों को वहां कंफ्यूजन था, सर ऐसा क्यों हो जाता है। तो मैंने सिंपल सा एक ही लाइन में आपको एक्सप्लेन किया था कि बेटा यहां मिक्सिंग हो रही होगी और मिक्सिंग हो रही होगी तो जैसे जैसे मैंने आपको बोला कि एक आप बड़ा सा बर्तन लीजिए, उसमें आप पानी भर दीजिए और एक गिलास उसमें शरबत डालिए और यहां पर उसको मिक्स कर दीजिए, तो ये पूरा का पूरा जो भी हमारा अब मिक्सचर होगा, इस मिक्सचर का कंसंट्रेशन जो मैंने एक गिलास शरबत लिया था उसके कंसंट्रेशन से कहीं बहुत कम होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने इसको यहां पर मिक्स किया और इसके बाद यहां पर मैंने क्या किया, मिक्सिंग कर दी। कभी फील कर लेना आप लोग, ठीक है। अभी देखो आपस में बातें छोड़ो और अभी सिर्फ इधर ध्यान देते हैं, सुनिएगा।
ठीक है, आप, आप भाई दूसरों पर ध्यान मत दो, बस अपने, अपनी चीजों पर ध्यान दो। इधर देखो मैंने क्या बोला, आपने, आप कभी भी फील करना अपने डेली लाइफ में, मैं वही एग्जांपल देता हूं जिसको आप रियलाइज कर सको। मैंने बोला एक बड़ा सा जग में बर-, पानी लेना, ठीक है, और एक गिलास में शरबत है आपके पास, उस शरबत को आप उस पानी में मिक्स करो और जैसे ही आपने उसमें डाला और उसके बाद पूरा मिक्स कर दिया और उस शरबत का कंसंट्रेशन चेक करो तो क्या होगा, ड्रॉप हो जाएगा। पर जितना मीठा शरबत उस गिलास में था क्या उतना ही मीठा आप उस जग में होगा? नहीं होगा। कंसंट्रेशन ड्रॉप हो गया होगा शुगर का और इसकी वजह से अब उसका जो मिठास होगा वो कम हो गया होगा। बस वही चीज यहां पर होती है बेटा कि फीड आया और इस फीड में कंसंट्रेशन ऑफ ए वो बहुत हाई होगा, लेकिन जैसे ही मिक्सिंग में पार्टिसिपेट करेगा और यहां पर तो रिएक्शन हो रही थी तो यहां पर कंसंट्रेशन ऑफ ए ड्रॉप हो रहा था क्योंकि कन्वर्जन हो रहा था ए का और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा था, तो ए का कंसंट्रेशन ड्रॉप हो रहा था। अगर ए का कंसंट्रेशन बेटा ड्रॉप हो रहा था, अगर ए का कंसंट्रेशन यहां पर ड्रॉप हो रहा था तो सिंपल सा मतलब आप समझ लीजिए कि यहां पर इस मिक्सचर में जो ए का अमाउंट होगा इसके कंपैरिजन कुछ कम होगा। और जैसे ही ये आया और मिक्सिंग हो रही है और हम यहां पर बोलते हैं कि ये एक आइडियल एंड परफेक्ट मिक्सिंग है, तो इसकी वजह से आइडियल एंड परफेक्ट मिक्सिंग की वजह से कंसंट्रेशन जो रिएक्टेंट का होता है वो सडन ड्रॉप होता है, कंसंट्रेशन ऑफ ए ड्रॉप होता है और कंसंट्रेशन ड्रॉप होता है तो that means जहां मैं चाहता हूं कि लो कंसंट्रेशन हो, जहां मैं चाहता हूं कि लो कंसंट्रेशन हो, वहां पर रिएक्शन मैं किसमें कराऊंगा, सीएसटीआर में, यूज सीएसटीआर या मैं बोलूं एमएफआर। ठीक है, CSTR is the part of MFR. MFR मतलब है मिक्स फ्लो रिएक्टर। कोई भी ऐसा रिएक्टर हो जहां पर मिक्सिंग हो रही हो, एक आइडियल मिक्सिंग हो रही हो, वो हमारा एमएफआर का ही पार्ट होगा और उसका एक पार्ट है सीएसटीआर, कॉन्टिन्यूअस स्टीयर टैंक रिएक्टर, वो उसका एक पार्ट है। ठीक है, तो मैंने क्या बोला, अगर आपको लो कंसंट्रेशन मेंटेन करना है, अगर आपको लो कंसंट्रेशन मेंटेन करना है, आप रिएक्शन क्या करिए, सीएसटीआर में करा दीजिए। आप बोलोगे सर हम ऐसा करें, मैं थोड़ा-थोड़ा कंसंट्रेशन दूं तो, तो भी तो चलेगा। बेटा अगर थोड़ा-थोड़ा कंसंट्रेशन देंगे तो प्रोडक्शन भी तो कम हो जाएगा। मुझे प्रोडक्शन कम नहीं करना, मुझे सिर्फ और सिर्फ रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन कम करना है। सुनिएगा मेरी बात को गौर से समझिएगा, बहुत अच्छे से समझिएगा, ठीक है। देखो बाकी चीजें अभी भूल जाओ, आपस में बात करना छोड़ दो, सिर्फ मेरी फीलिंग को समझो। मैंने क्या बोला, हमें प्रोडक्शन कम नहीं करना, मुझे कम करना है तो कंसंट्रेशन ऑफ ए। और बहुत से बच्चे यहां पर कंफ्यूज हो जाते हैं, sir concentration of A change कर रहे हैं, कम कर रहे हैं, मैं धीरे-धीरे ए को वहां पर, अ, फ्लो कराऊँगा, धीरे धीरे वहाँ पर देंगे। बेटा अगर धीरे धीरे दोगे तो सोचो ना कि अगर आप थोड़ा थोड़ा सी ये दे रहे हो, यार मुझे ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करना है ना, तो मैं मैक्सिमम फीड दूँगा ना, लेकिन मैं चाहता हूँ लो कंसंट्रेशन रहे, इसलिए मैं उस रिएक्शन को किसमें कराऊँगा, एमएफआर में कराऊँगा। अगर मुझे लो कंसंट्रेशन मेंटेन करना है तो आप दीजिए फीड ज्यादा यार, प्रोडक्शन मुझे ज्यादा करना है, लेकिन उस टाइप की रिएक्शन को आप एमएफआर में कराइए। और, और अगर आपको हाई कंसंट्रेशन मेंटेन करना है, हाई कंसंट्रेशन मेंटेन करना है तो हम आ जाते हैं किसमें, पीएफआर में बेटा। अगर हाई कंसंट्रेशन मेंटेन करना है तो हम आ जाते हैं पीएफआर में। यहां पर क्या होगा, यहां पर जैसे ही इंटर करेगा ये होगा सी ए नॉट, और ये ऑलरेडी हाई होता है, और ये लो मिक्सिंग की वजह से नहीं, ये लो रिएक्शन की वजह से होता है। और मैंने इस रिएक्टर के अंदर वो फेवरेबल कंडीशन अप्लाई कर दी। मैंने ये कंसंट्रेशन हाई क्यों रखा, मैंने हाई तब रखा जब N one greater than N two था, या जब M one greater than M two था, तो मैं वहाँ पर ए बी सी जो भी होंगे रिएक्टेंट उनका कंसंट्रेशन हाई रख रहा हूँ। और अगर मैं कंसंट्रेशन हाई रख रहा हूँ तो आर का फॉर्मेशन ज्यादा होगा, तो वहाँ पर क्या होगा बेटा, आर का फॉर्मेशन ज्यादा होगा। और यही तो मैं चाहता था, selectivity में वही एक्टिविटी को सिलेक्ट कर रहा हूँ जिससे कि आर का फॉर्मेशन ज्यादा हो। तो मैंने क्या बोला, मैं यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ ए को हाई रखूँगा, मैक्सिमम करूँगा। तो मतलब हाई रखने का मतलब ये नहीं कि आपने बहुत ज्यादा दे दिया, हाई रखने का मतलब ये है कि जब रिएक्शन हो रही है वहाँ पर कंसंट्रेशन हाई मेंटेन करना है। तो मतलब ये मतलब नहीं है कि आप बहुत ज्यादा, हाँ बहुत ज्यादा तो देना ही है यार, क्योंकि हमें प्रोडक्शन करना है, मुझे पर डे का प्रोडक्शन मैक्सिमम करना है, तो मैंने यहाँ पर हाई रखा। लेकिन, लेकिन अगर मैं हाई रखना चाहता हूँ और सीएसटीआर में रिएक्शन करा दी तो कंसंट्रेशन ड्रॉप हो जाएगा, हमारा लॉस हो जाएगा और हमारा आर की जगह एस का फॉर्मेशन ज्यादा हो जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, अगर मुझे हाई कंसंट्रेशन मेंटेन करना है तो मैं पीएफआर यूज करूँगा, और पीएफआर में रिएक्शन हाई होगी, और जैसे जैसे हमारा जैसे जैसे आगे फॉरवर्ड मूव करेगा वैसे वैसे हमारा कंसंट्रेशन तब ड्रॉप होगा, ना कि मिक्सिंग की वजह से ड्रॉप होगा। तो मैंने बोला कि जहाँ पर बेटा हाई सीए की बात करेंगे, जहाँ पर हाई सीए की बात करेंगे तो हम क्या करेंगे, यूज पीएफआर। इतना क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो इतना, इतना क्लियर है, ठीक। तो यहाँ से हमारा बेटा हाई सीए और लो सीए के लिए एक पॉइंट आ गया। अब दूसरे पॉइंट की बात करें, सुनते जाना, सुनते जाना बेटा। अब दूसरे पॉइंट की बात करें तो यहाँ से मैं हटा दे रहा हूँ, कोई मीन नहीं है। चलो मैं एक और पेज ऐड कर ले रहा हूँ। अच्छा, हम लोग कुछ कन्वर्जन की बात करते हैं क्या? कन्वर्जन, हाँ सर बात तो करते हैं।
और वो कन्वर्जन होता क्या है, चलो एक बार लिख लेते हैं। हम लोगों ने कुछ ऐसा फार्मूला पढ़ा क्या, C A equal to C A naught one minus X A, या X A equal to one minus C A by C A naught. ठीक है, अगर मैं बेटा, अब सुनिएगा मैं क्या चाह रहा हूं, मैं चाह रहा हूं कि लो सी ए और हाई सी ए कैसे मेंटेन करें, लो सी ए और हाई सी ए कैसे मेंटेन करें। तो सुनिएगा बेटा, अगर कन्वर्जन का फार्मूला ये है, अगर कन्वर्जन का फार्मूला ये है, अब बहुत से स्टूडेंट्स को यहां पर बहुत डाउट होता है, तो डाउट नहीं करना है, पहली चीज डाउट नहीं करना है, ठीक है। आ, ठीक है, तो मैंने क्या बोला, डाउट नहीं करना। सर हम तो कन्वर्जन हमेशा मैक्सिमम की बात करते हैं। अच्छा, कन्वर्जन हमेशा मैक्सिमम की बात करते हो, पक्का? चलो लिख लेते हैं reaction, A gives to R और A gives to S. Conversion किसका होता है सर? रिएक्टेंट का होता है। ठीक है बेटा, रिएक्टेंट का कन्वर्जन होता है एक्स से। सर हम इसको हाई करते हैं हमेशा, चलो मैंने आपकी बात मान ली, आपको मन में यही आता है ना sir conversion should be maximum, आप तो हमेशा यही पढ़ाए हो। बेटा जब मैं पढ़ाया हूं वो केस कुछ और थे, अब जो पढ़ा रहा हूं इस केस को रियलाइज कर लो तो फिर कभी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। बस सिर्फ और सिर्फ मेरी बातों को गौर से सुनना, एक भी पॉइंट मिस नहीं होने पाए, बस सुनना। मैंने क्या बोला बेटा, रिएक्शन है A to R A to S, हमें आर का फॉर्मेशन करना है मैक्सिमम, क्योंकि ये है हमारा डिजायर प्रोडक्ट। सर जो कन्वर्जन होगा उसको मैक्सिमम कर दो, चलो बेटा एक्सए को मैक्सिमम कर दो, लेकिन एक्सए को मैक्सिमम करेंगे तो जो कन्वर्जन ऑफ ए होगा वो तो बेटा दोनों में होगा, ए में भी होगा और सॉरी ए से आर में भी होगा और ए से एस में भी होगा। लेकिन मैं क्या चाहता हूं, सिर्फ ए से आर में हो, तो कन्वर्जन ऑफ ए मैक्सिमम करना एम नहीं हमारा, हमारा एम है फॉर्मेशन ऑफ आर को मैक्सिमम करना। कन्वर्जन ऑफ ए मैक्सिमम दोनों केस में हो जाएगा, चाहे बेटा आर बने चाहे बेटा एस बने, लेकिन एस तो हमारा अनडिजायर्ड है, एस तो हमारा अनडिजायर्ड है, तो मैं क्यों चाहूंगा यार एस बने। बेटा कन्वर्जन ए मैक्सिमम करेंगे तो वो दो केस में हो सकता है, आर भी मैक्स ज्यादा बन सकता है, एस भी बन सकता है, और क्या ही फर्क पड़ता है आर बन रहा है कि एस बन रहा है, हम तो सिर्फ कन्वर्जन की बात कर रहे हैं ना कि conversion of A should be maximum. नहीं बेटा, यहां पर हम conversion of A should be maximum नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे conversion of A in the R. हम ए का कन्वर्जन करें बट किसमें, आर में, वो मैक्सिमम होना चाहिए। या मैं बोलूं formation of R should be maximum, या तो हमारा आर का फॉर्मेशन मैक्सिमम होना चाहिए। लेकिन जैसे ही मैंने यहां पर बोला कि बेटा एक रिएक्टर में रिएक्शन हो रही है और रिएक्शन में हम फेवरेबल कंडीशन अप्लाई कर रहे हैं, फेवरेबल कंडीशन अप्लाई कर रहे हैं, तो समझिएगा अगर फेवरेबल कंडीशन अप्लाई कर रहे हैं तो फेवरेबल कंडीशन अप्लाई करने के लिए मैंने क्या बोला, कंसंट्रेशन ऑफ ए जो होगा वो हाई या लो मेंटेन करते हैं, और टेम्परेचर को हाई या लो मेंटेन करते हैं। तो अब यहां पर जो कन्वर्जन है, कन्वर्जन डिपेंड कर रहा है दो चीजों पर, आर पर और एस पर। तो मैं क्या बोलूंगा, कन्वर्जन कब मैक्सिमम होना चाहिए, कब मिनिमम होना चाहिए। तो अगर सुनिएगा बेटा, अगर मैं low temperature, low concentration of A की बात करूं, जहां पर मैं लो मेंटेन करना चाहूंगा, तो लो मेंटेन करना चाहूंगा, मैं चाहूंगा कंसंट्रेशन ऑफ ए लो हो, और जहां पर कंसंट्रेशन ऑफ ए लो हो वहां पर कन्वर्जन क्या होना चाहिए, कन्वर्जन होना चाहिए बेटा हाई। सुनिएगा मैंने क्या बोला, सीए को बेटा लो हो, अगर सीए लो हो तो ये लो वैल्यू कितनी होगी, एक्सए की वैल्यू लाई करती है जीरो से वन के बीच, एक्सए की वैल्यू लाई करती है जीरो से वन के बीच, ठीक है। और बेटा अगर मैं चाहता हूं कंसंट्रेशन ऑफ ए लो हो, अगर ये लो हो तो मुझे बताइए ये हाई होना चाहिए या नहीं, और अगर ये हाई होगा तभी तो ये लो होगा। मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला सुनना बेटा, मैंने बोला अब यहां से कन्वर्जन अगर आप हाई करेंगे, कन्वर्जन हाई करेंगे तो सीए अपने आप लो हो जाएगा, या ऊपर से बोलूं अगर कंसंट्रेशन को आप लो करेंगे तो कन्वर्जन हाई होना चाहिए। सर क्यों ऐसा होना चाहिए, वन माइनस एक्स ए, और एक्स ए की वैल्यू डिपेंड करती है जीरो से वन के बीच में, तो बेटा जितना वन की तरफ टेंड करेगा ये वन माइनस वन मतलब वन की तरफ जितना टेंड करेगा ये वैल्यू उतनी लो होगी, और जितनी लो होगी वो वन से लेस देन ही आएगी, और सी ए नॉट से मल्टीप्लाई होगा ये उतना कम होगा। तो मैं बोलूं यहां पर for, for low C A X A should be high, yes और नो। अब बताओ मुझे, तो मैंने क्या बोला यहां पर, मैंने सिंपल सा एक ल-, लाइन बोली कि अगर बेटा लो सी ए रखना है तो मैं बोलूंगा maintain high conversion, conversion of A. मैं क्या बोलूंगा, maintain high conversion of A. और हाई कन्वर्जन ऑफ ए क्यों, क्योंकि जो हमारा एक्स ए होता है, या मैं बोलूं जो हमारा बेटा सी ए होता है, सी ए होता है वो C A naught one minus X A होता है, और वहां कन्वर्जन जितना ज्यादा, जितनी जल्दी होगा, जितना ज्यादा होगा उतना कंसंट्रेशन हमारा कम होता जाएगा। मैंने तो आपको बोला था कि किसी भी रिएक्शन में इनिशियल टाइम पे जो कंसंट्रेशन होता है वो सी ए नॉट होता है, वो मैक्सिमम होता, होता है, उस टाइम पे कन्वर्जन मिनिमम होता है, वो इक्वल टू जीरो होता है। और जैसे जैसे कन्वर्जन बढ़ता है वैसे वैसे कंसंट्रेशन ड्रॉप होता है, कंसंट्रेशन डिक्रीज करता है। अगर कंसंट्रेशन डिक्रीज करेगा, कन्वर्जन इंक्रीज करेगा, तो दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर मुझे कंसंट्रेशन लो रखना है तो कन्वर्जन हाई रखना पड़ेगा, तो उल्टा यहां पर क्या हो गया, वहां पर हाई तो यहां पर लो। कन्वर्जन जितना लो रखूंगा उतना हमारा ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा कंसंट्रेशन मेंटेन होगा, और कंसंट्रेशन जितनी देर हाई रहेगा उतना हमारा डिजायर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन उतना ज्यादा होगा। तो मैं यहां पर क्या बोलूंगा, मेंटेन, मेंटेन लो कन्वर्जन, मतलब कि क्या होगा, सीए क्या होगा, या मैं बोलूं ब्रैकेट में मैं लिख दूं एक्सए क्या होना चाहिए, एक्सए कम होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए, और यहां पर एक्सए हमारा मैक्सिमम होना चाहिए।
कुछ समझ में आया? आपको कोई डाउट है तो पूछो, कुछ डाउट है तो पूछो। सर बैच रिएक्टर किस केस में यूज करेंगे? गौरव जस्ट वेट करो, अभी बताता हूं मैं, अभी बताता हूं, है ना, ठीक है। चलो हाँ, अच्छा विमल, चलो मेरे पुराने बच्चे भी प्रेजेंट हैं, है ना। चलो ध्यान दो, तो यहां से इतना क्लियर हो गया, इतना क्लियर हो गया कि क्यों हम लोग यहां पर हाई और क्यों हम लोग यहां पर लो कन्वर्जन मेंटेन कर रहे हैं। मेरे तो समझ में नहीं आता था बीटेक में, हम क्या बोलते थे, हम बोलते थे सर हमेशा तो हमें यह पढ़ाया जाता है कि कन्वर्जन मैक्सिमम होना चाहिए, तो फिर हम लो मेंटेन क्यों करें? और सर पीएफआर में तो वैसे ही कन्वर्जन हाई होता है, फिर क्यों लो करें? ये मेरे समझ में नहीं आया था, ठीक है, जब मैं बीटेक में था। अब आप लोगों के समझ में आ गया तो मुझे बताओ, एकदम क्लियर हो गया ना? हाँ ये क्लियर हो गया, एकदम क्लियर हो गया, ठीक है। सीएसटीआर में कैसे हाई कन्वर्जन मेंटेन करेंगे स्वरूप, बस वही चीज मैं बोल रहा था ना, एक बार दिल से समझ लो ना इस चीज को, इस चीज को एक बार बस कायदे से समझ लो। मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला सुनो, एक बार फिर से मैं एक न्यू पेज ऐड कर देता हूं, सुनना। मैंने क्या बोला कि अगर बेटा ये सीएसटीआर है, यहां पर हमारा फीड आया, ठीक है, हमारा एक्सए या मैं बोलूं सीए, सीए क्या होता है, CA naught minus CA naught XA, ये होता है ना। अब बेटा ये वैल्यू अगर मुझे हाई रखनी है, ये वैल्यू अगर मुझे हाई रखनी है, यही होता है ना C A naught one minus X A, मैंने सी ए नॉट को मल्टीप्लाई कर दिया तो C A naught minus C A naught X A, ये वैल्यू हाई रखनी है तो मुझे ये वैल्यू क्या करनी पड़ेगी, लो करनी पड़ेगी। और अगर ये वैल्यू मुझे लो रखनी है तो ये वैल्यू मुझे हाई करनी पड़ेगी। इतना तो समझ में आता है, सुनना ना, सुनना ना, कोई इसमें डाउट वाली बात ही नहीं है। मैंने क्या बोला, अगर ये वैल्यू मुझे हाई रखना है, अगर ये वैल्यू मुझे हाई रखना है तो बेटा ये हाई तब होगा ना जब ये वाली वैल्यू मिनिमम हो। क्यों? सी ए नॉट माइनस, और सी ए नॉट तो कांस्टेंट है ना, जो इनिशियल कंसंट्रेशन आपने ले लिया, ये सी ए नॉट तो कांस्टेंट है ना, तो सी ए नॉट तो कांस्टेंट है, C A naught maximum value है इनिशियल टाइम पर कंसंट्रेशन ऑफ ए की, और ये वैल्यू जितनी लो होगी तो ये ओवरऑल वैल्यू उतनी हाई होगी, मतलब सी ए उतना हाई होगा। उल्टा मैं बात करूं कि सी ए की वैल्यू जितनी लो होगी उतना मुझे C A not x ए की वैल्यू हाई रखनी पड़ेगी। बेटा सी ए नॉट तो कांस्टेंट है, तो हमारा क्या आ गया, एक्स ए की वैल्यू मुझे हाई रखनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि मैं मेंटेन करना चाहता हूं लो कंसंट्रेशन। अगर लो में कंसंट्रेशन मेंटेन करना है तो कन्वर्जन शुड बी मैक्सिमम, और अगर हाई मेंटेन करना है तो कन्वर्जन शुड बी मिनिमम। बस यहां से अब क्लियर हो गया। अच्छा आप लोग बोलो कि सर कन्वर्जन, आप लोग बोलते हो कई बार कि सर जो कन्वर्जन होता है ना, जो कन्वर्जन होता है ना, कन्वर्जन तो हमेशा मैक्सिमम होता है। नहीं बेटा, हर केस में नहीं। ये हम वहां पर मैक्सिमम की बात कर रहे थे जहां पर हमारी या तो सीरीज रिएक्शन हो रही है या हमारी सिंपल सी रिएक्शन हो रही है। पैरेलल रिएक्शन के केस में मैंने ऐसा कभी नहीं बोला कन्वर्जन शुड बी मैक्सिमम। मैंने हमेशा यही बोला होगा formation of desire product should be maximum. तो डिजायर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन मैक्सिमम करने के लिए मुझे ए का कन्वर्जन सीएसटीआर में जब लो कंसंट्रेशन मेंटेन करना है तो मुझे वहां पर कन्वर्जन हाई करना पड़ेगा, तो मुझे वहां पर वो सारी फेवरेबल कंडीशन मेंटेन करनी पड़ेगी। ठीक है, क्लियर हो गया। चलो अब आगे बात करें। अच्छा तीसरा केस बात करें, तीसरा केस बात करें बेटा क्या? अच्छा सर कंसंट्रेशन को और कैसे हम लोग चेंज कर सकते हैं? एक तो हो गया हमारा, अ, रिएक्टर का यूज करके, दूसरा हो गया कन्वर्जन के फॉर्म में, तीसरा बेटा इनर्ट के केस में। सर ये कैसे? अच्छा बहुत बार मैं भी बहुत कंफ्यूज होता था बेटा, अगर आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रांग नहीं है ना तो हमेशा आप कंफ्यूजन में रहेंगे, ये इनर्ट कहां से आ गया यार, बेवजह की चीजें हम लोग क्यों ऐड कर रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसकी फीलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। सुनिएगा सुनिएगा, ठीक है। मैंने क्या बोला यहां पर बेटा 100 मोल्स आप ले लीजिए, यहां पर 100 मोल्स ले लीजिए। मान लीजिए अभी यहां पर ए आ रहा था, ठीक है, ए आ रहा था, और मैंने यहां से जो वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट की बात किया वी नॉट, और हमने वी नॉट कुछ ऐसा लिया कि यहां पर वॉल्यूम जो है, वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट है, वो मान लीजिए कुछ इतना है 1 लीटर पर मिनट, मान लीजिए इतना है, और 1 लीटर पर मिनट में ये 100 moles of A, moles of A ये क्या कर रहे थे बेटा, इंटर कर रहे थे। तो मुझे बताइए कंसंट्रेशन कितना होगा, कंसंट्रेशन कितना होगा, ए के मोल्स कितने थे 100 अपॉन वॉल्यूम कितना था 1 लीटर, तो यहां पर हमारा क्या आ गया 100। सुनना बेटा, अब मैंने क्या किया, मैंने यहां पर कुछ इनर्ट ऐड कर दिया, इनर्ट ऐड किया तो जैसे ही इनर्ट ऐड किया तो या तो इसके कुछ मोल्स या इसका कुछ वॉल्यूम कुछ कम हो जाएगा, ठीक है, और 1 लीटर मैं फिक्स कर दूं, या फिर मैं बोलूं कि अब यहां पर वॉल्यूम भी बढ़ जाएगा। चलो मैंने बेटा कुछ मोल्स इनर्ट के ऐड कर दिए, मैंने बोला प्लस 50 मोल्स इनर्ट्स, मैंने बोला प्लस 50 मोल्स ऑफ इनर्ट, ये मैंने ऐड किया। और इस 50 मोल्स का जो हमारा, मान लीजिए, मान लीजिए मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कि हम कौन सा इनर्ट ले रहे हैं, लेकिन मान लीजिए कि अगर ये 50 मोल आप इनर्ट मैं इसी टाइम में 1 मिनट में एंटर करा रहा हूं, तो अब इसका कुछ तो वॉल्यूम बढ़ गया होगा। मान लीजिए वॉल्यूम और बढ़ गया, कितना, 0.5 लीटर, 0.5 लीटर, तो अब टोटल कितना हो गया 1.5 लीटर पर मिनट, अब इतना हो गया, ठीक है। अब जब इतना हो गया तो टोटल मोल्स तो हो गए हमारे 150, लेकिन जब मैं ए का कंसंट्रेशन की बात करूंगा तो ए का concentration number of moles of A sir 100 है, अपॉन वॉल्यूम, वॉल्यूम अब 1 नहीं रहा, ये 1.5 हो गया, 1.5 हो गया, तो अब इसकी वैल्यू 100 से कुछ कम हो गई, मतलब क्या, इनर्ट ऐड करते हैं तो कंसंट्रेशन डिक्रीज हो जाता है। बेटा 100 में 1.5 का डिवाइड करो तो 100 से कम आएगा ना, डिक्रीज हो गया ना। मैंने क्या बोला, इनर्ट को ऐड करते हैं तो कंसंट्रेशन ड्रॉप होता है, और इनर्ट को रिमूव करते हैं, मान लीजिए अब मैं यहां से, हमारा ये केस था, अब मैं यहां से इस इनर्ट को रिमूव कर दूं, रिमूव कर दूं तो ये क्या बचेगा, 1 लीटर पर मिनट। अगर मैं इनर्ट को रिमूव करते हैं तो वहां पर कंसंट्रेशन इंक्रीज करता है, और मैं बेटा यहीं पर कंसंट्रेशन के टर्म में बात कर रहा हूं, कंसंट्रेशन इंक्रीज करना है तो आप क्या बोलेंगे, remove the, remove the inerts, inerts from, from feed. Feed से रिमूव को इनर्ट, फीड से इनर्ट्स को रिमूव कर दीजिए, और अगर लो कंसंट्रेशन मेंटेन करना है तो ऐड कर दीजिए, add the inerts, add the inerts to the feed, feed में ऐड कर दीजिए। आप बताओ ये समझ में आ गया कि नहीं? अब मुझे बताओ जल्दी से। हाँ कॉन्सेप्ट गाइज बेटा आ रहा हूं न्यूमेरिकल में, आ रहा हूं, बस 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 कुछ, बस एक और पॉइंट बचा है, बस उसके बाद न्यूमेरिकल में ही मूव कर रहा हूं। सुनिएगा, ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया। चलो अब आगे आओ, नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट। अब यहां से हम लोग, अ, स्टार्ट करें क्या, ये एक तो हमारा रिमूव द इनर्ट्स और एड द इनर्ट्स। एक और केस, अगर बेटा प्रेशर का इफेक्ट हम कंसीडर कर लें, अगर प्रेशर का इफेक्ट कंसीडर कर लें तो हम लोगों ने कुछ ऐसा पढ़ रखा है, कुछ हम लोगों ने ऐसा पढ़ रखा है, सुनिएगा क्या, क्या PA equal to CA by RT. Sir ये कहां से आया था, ये आया था PV equal to NRT से, ठीक है। तो यहां से N बाई we जो निकाला था हम लोगों ने, sorry, CA equal to PA by RT था, है ना। तो यहां से जो N बाई we निकाला था हम लोगों ने, तो क्या आ गया था P बाई RT, और ये N बाई we क्या हो गया कंसंट्रेशन, और P बाई RT, और जब हम लोगों ने बात किया A के टर्म में तो CA equal to PA by RT, ठीक है, या CA not equal to PA not by RT। तो यहां से हमारा प्रेशर, तो मैं इतना बोल सकता हूं कि कंसंट्रेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है प्रेशर के, मैं इतना बोल सकता हूं। अगर इतना बोल सकते हैं तो बस इतना यहां से क्लियर कर लीजिए कि अगर मुझे कंसंट्रेशन इंक्रीज करना है तो मैं क्या बोलूंगा, increase the pressure, increase the pressure of system, और यहां पर decrease the, decrease the pressure, pressure of system. बस इतनी चीजें याद कर लीजिए। चलिए एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। जो बेटा इनर्ट्स होता है वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता, इनर्ट्स को सिर्फ और सिर्फ हम लोग कंसंट्रेशन मेंटेन करने के लिए ही यूज करते हैं, ठीक है। कंसंट्रेशन मेंटेन करने का मतलब ये हो गया जहां मुझे इंक्रीज करना होगा कंसंट्रेशन तो रिमूव को, अ, वहां से रिमूव कर देंगे इनर्ट्स को, और अगर मुझे, अ, डिक्रीज करना होगा तो ऐड कर देंगे, बस इसके लिए ही यूज करते हैं। सर कन्वर्जन लो है तो आर भी कम बनेगा ना, फिर फायदा कहां हुआ? गुड क्वेश्चन। सर आपने इनर्ट्स के फ्लो रेट अलग क्यों लिया, वो फीड में मिक्स होता है। हाँ बेटा फीड में मिक्स होता है। सुनो ये फीड में मिक्स ही होता है, मैंने ये मिक्स ही करके तो भेजा है, और जब मिक्स किया है तभी तो इसका वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट बढ़ गया ना, फीड का ऐड ही होता है। अगर मैं, चलो अब मैंने अलग से ऐड किया था ना, अब मैं यही कंडीशन लूं बेटा कि 150 टोटल मोल्स, 150 मोल्स ये टोटल है, ये यहां पर इनलेट करा रहे हैं, ये यहां पर हम इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, और इसका जो 150 मोल्स का वॉल्यूम है वो वॉल्यूम कितना है, मान लीजिए 1.5 लीटर है, ठीक है ना। अब मैं यहां से अगर बात करूं, सुनिएगा मैंने क्या बोला, मैंने सिंपल सा बस इतना बोला कि ये एक रिएक्टर है और यहां पर हमारा 150 मोल्स थे टोटल, और इस 150 में हमने बोला कि 100 मोल्स ए के थे और रिमेनिंग 50 मोल्स हमारे इनर्ट्स के थे, ठीक है। ये 150 मोल्स टोटल यहां पर इंटर कर रहे हैं, जिसमें वॉल्यूम जो है इनका वो कितना है, 1.5 लीटर, 1.5 लीटर। चलो बेटा यहां से इंटर किया, यहां पर मिक्सिंग पार्टिसिपेट किया, रिएक्शन किया, एग्जिट किया। अगर मैं यहां पर बोलूं तो यहां पर अभी मुझे ए का कंसंट्रेशन कितना होगा, आप बोलेंगे सर ए के मोल्स, तो वो 100 है, अपॉन वॉल्यूम 1.5 लीटर है, इतना आ गया, जो भी आएगा कैलकुलेट करके। फिर मैं बोलूं बेटा इनर्ट्स को क्या करो आप, इनर्ट्स को रिमूव कर दो, आपने यहां से रिमूव किया, 50 मोल रिमूव हो गए। अच्छा 50 मोल रिमूव हुए तो कुछ वॉल्यूम भी कम हो गया होगा। चलो अब मैं प्योर फीड की बात कर रहा हूं, अब यहां से प्योर फीड जा रहा है, प्योर फीड जा रहा है, वो प्योर फीड कितना है, आप बोलो नहीं सर वॉल्यूम उतना ही रखना है लेकिन प्योर फीड, तो बेटा अगर मैं 50 मोल इनर्ट्स की जगह अब मैं ऐड कर दूं 50 मोल्स ए, तो अब ये टोटल कितने हो गए 150 मोल्स आप ए और वॉल्यूम उतना ही रहा, तो हमारा सी ए क्या आ गया 150 बाई 1.5, तो हमारा यहां से कितना आ गया 100, और ये क्या था 100 से लेस देन, तो कंसंट्रेशन हमारा इंक्रीज कर गया, ठीक है। अगर आप इस तरह बात करें रिमूव करने की, तो ए रिमूव करिए, सॉरी I remove करिए इनर्ट्स को, तो ए ऐड कर दीजिए, वॉल्यूम में कोई चेंजमेंट नहीं हुआ। या फिर अगर आप बात करें सर हम इसको रिमूव करें, अगर वॉल्यूम में चेंज होता है उसको देख लें, चलो बेटा ये वॉल्यूम बचा 1 लीटर और आपने इसको रिमूव कर दिया, तो उस केस में सी ए कितना आ जाएगा, moles of A upon volumetric flow rate, जो भी होगा, सॉरी जो भी हमारा वॉल्यूम होगा, वॉल्यूम मान लीजिए 1 लीटर है तो 1 लीटर है, तो इसके कंपेरिजन अब कंसंट्रेशन इंक्रीज कर गया ना, तो remove the inerts for, for maintain the higher concentration and remove and add the inerts for the low concentration. Clear? चलिए ठीक है, तो यहां से हमारा जितना भी कॉन्सेप्ट था ना वो क्लियर हो गया। बस आप इसका स्क्रीनशॉट जरूर लेके रखना, इन 4 पॉइंट्स को हमेशा याद रखना, बाकी कोई नीड नहीं है, ठीक है। तो चलो फिर ले लिया स्क्रीनशॉट और अब हम बैक आ जाते हैं, ठीक है, और स्टार्ट करते हैं हम लोग न्यूमेरिकल्स। ठीक, समझिएगा, सुनिएगा, क्वेश्चन पढ़ लीजिए, क्वेश्चन पढ़ लीजिए। Consider the following elementary reaction network, consider the following elementary reaction, uh, network, और कुछ इस तरह से हमारी रिएक्शन दी गई है। अब इसका एग्जैक्ट मतलब समझ गए क्या? इसका एग्जैक्ट मतलब अगर मैं बेटा लिखूं कि देखिए ए से, ए से ये कुछ ऐसी रिएक्शन हो रही है बी, और ए से ही ऐसी रिएक्शन हो रही है सी, तो ये रिएक्शन कुछ ऐसी दी है, A gives to B and A gives to C, ठीक है। और देखिएगा सी से हमारा क्या बन रहा है डी, और बी से हमारा क्या बन रहा है डी, तो चलो बी से भी हमारा बन रहा है डी और सी से भी हमारा बन रहा है डी, ये रिएक्शन है। बस कंफ्यूज करने के लिए ऐसा नेटवर्क दे दिया था, कोई फर्क नहीं पड़ता यार। अब आगे देखिएगा, the activation energy for the individual reactions are E one, मतलब ई वन किसका था, ये वाली वन रिएक्शन थी इसकी, मतलब A to B, A to B, इसके लिए ई वन दिया है हंड्रेड, हंड्रेड, ठीक है। ई टू वन फिफ्टी कौन सा था, ए टू सी, तो इसके लिए एक्टिवेशन एनर्जी है वन फिफ्टी। फिर ई थ्री हंड्रेड, तो ई थ्री किसका था, B to D, B to D, इसका कितना है हंड्रेड। और सी टू डी ये फोर्थ, ई फोर दिया है टू हंड्रेड, ठीक है। इतना क्लियर हो गया, इतना, हाँ ठीक है, ठीक है। अब यहां से देखिएगा आगे, आगे देखिएगा, if the feed is pure A, okay, ये जो ए है ये हमारा प्योर ए है, प्योर ए है, यहां पर कुछ भी हम लोगों ने, यहां पर कुछ भी हम लोगों ने ऐसा कंसीडर नहीं किया कि हमारा इनर्ट ऐड किए गए या नहीं है, मतलब प्योर फीड है, यहां कोई इनर्ट प्रेजेंट नहीं होंगे, ठीक है। And the desired product is C, okay, this is the बेटा, this is the desired product, this is the desired product, okay. अब आगे क्या कह रहा है, then the desired temperature profile in a plug flow reactor, then the desired temperature profile in a plug flow reactor in the direction of flow sheet. अब ये भी बोल दिया कि जो रिएक्टर है बेटा वो क्या है, पीएफआर है, पीएफआर है मतलब हाई कंसंट्रेशन मेंटेन किया गया है, ठीक है। Plug flow reactor in the direction of flow should be, हमसे क्या पूछा है, डिजायर्ड टेम्परेचर प्रोफाइल, मतलब अगर मैं यहां से आगे की तरफ मूव करूं तो यहां पर टेम्परेचर मानूं टी वन और यहां पर टेम्परेचर मानूं टी टू, तो हमारा क्या होना चाहिए, आंसर क्या कह रहा है, कांस्टेंट एट लो टेम्परेचर, मतलब मैं एकदम लो टेम्परेचर मेंटेन करके कांस्टेंट कर दूं, उसी पे रिएक्शन होने दूं। दूसरा क्या कह रहा है, constant at higher temperature, high temperature एकदम रख दूं, उसी पे रिएक्शन होने दूं। इंक्रीजिंग मतलब टी वन से टी टू, यहां टेम्परेचर लो रखें और धीरे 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 बढ़ाते जाएं जैसे जैसे आगे फीड हमारा मूव करे। और चौथा क्या कह रहा है, डिक्रीजिंग, मतलब कि पहले मैं हाई टेम्परेचर मेंटेन कर दूं और धीरे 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 हम उसको ड्रॉप करते जाएं, डिक्रीज करते जाएं।
चलो सही है, बहुत से स्टूडेंट का आंसर सही आ रहा है और आप लोग सही एक्सप्लेन कर रहे हो, बट चलो मैं इसको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं। सुनिएगा, सुनिएगा, अब सुनिएगा, यहां से मैंने क्या बोला, मैंने सिंपल सा आपको बस इतना सा बोला कि जो डिजायर प्रोडक्ट है बेटा, जो डिजायर प्रोडक्ट है वो है सी, ए टू बी और ए टू सी, ये डिजायर प्रोडक्ट है, और बी टू डी और सी टू डी ये, और यहां पर ये हंड्रेड है, ठीक है। और आ, चलो जो भी क्या क्या थे आ, वहां से देख लो, क्योंकि मैं फिर रिमूव करूंगा तो फिर ये चला जाएगा, ठीक है। चलो मैं बस ऐसा एक्सप्लेन कर देता हूं क्योंकि डेटा मेरे पास होना जरूरी है। चलो अब यहां से मैं एक्सप्लेन कर देता हूं, सुनना, सुनिएगा। अब यहां से हंड्रेड, ये वाला हंड्रेड, ये वाला टू वाले का वन फिफ्टी, ठीक है, इस थ्री वाले का हंड्रेड और फोर्थ वाले का टू हंड्रेड, ठीक है। आपका आंसर सही है, उससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अभी इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये है कि हम इसकी एक बार फीलिंग समझ लें, और बहुत सारी चीजें मैं इसमें बताने वाला हूं, वो इंपॉर्टेंट है। आपका आंसर आ गया, सिर्फ उतने से मतलब नहीं हमें। Concentration and temperature inversely proportional होता ना, सुनो सुनो क्या होता है, सुनना। अब यहां से हमारी इतनी चीजें जो समझ में आ गई, यहां पर कुछ ऑर्डर वाला दिया ही नहीं है, ऑर्डर वाला नहीं दिया, लेकिन यहां पर दे दिया गया है प्लग फ्लो रिएक्टर, यहां पर दे दिया गया है प्लग फ्लो रिएक्टर, मतलब हाई कंसंट्रेशन मेंटेन किया गया होगा, ठीक है। अब कह रहा है डायरेक्शन ऑफ फ्लो जो होगा उसमें आपको निकालना है कि इस पीएफआर में टेम्परेचर का इफेक्ट कैसा करना है हमें, कैसे रखना है हमें। तो सुनिएगा बेटा, जब यहां पर इंटर किया होगा तब इसका concentration C A naught maximum होगा। हमारी रिएक्शन कुछ ऐसी हो रही है कि A give to B and A give to C, और सी डिजायर प्रोडक्ट है, B give to D and C give to D, लेकिन जो ए गिव टू बी है इसकी एक्टिवेशन एनर्जी हंड्रेड है और इसकी एक्टिवेशन एनर्जी वन फिफ्टी है। अब सुनिएगा, अगर बेटा इसकी वन फिफ्टी इसकी हंड्रेड है, मैंने आपको कुछ बताया था क्या, मैंने आपको कुछ बताया था क्या कि बेटा ये अगर हाई एक्टिवेशन एनर्जी होगा तो ये होगा और लो एक्टिवेशन एनर्जी होगा तो ये होगा। और अगर मैं स्मॉल चेंज करूंगा टेम्परेचर में, अगर मैं स्मॉल चेंज करूंगा टेम्परेचर में तो लो एक्टिवेशन एनर्जी वाली रिएक्शन में रेट में बहुत लो चेंजमेंट होता है। क्यों? क्योंकि के की वैल्यू में बहुत लो चेंज होता है। ये एल एन के था और ये वन बाई टी था, ये टी वन था और ये टी टू था। और मैं जब लेफ्ट साइड मूव कर रहा हूं T one to T two तो मैं टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा हूं क्योंकि वन बाई टी का ग्राफ है। मैं राइट साइड इंक्रीज करूंगा तो वन बाई टी इंक्रीज होगा, मतलब टी डिक्रीज होगा। लेफ्ट साइड मूव करूंगा तो वन बाई टी डिक्रीज होगा, मतलब टी इंक्रीज होगा। यहां से यह क्लियर है कि T one is less than T two, मतलब मैंने टेम्परेचर बढ़ाया सिस्टम का, टेम्परेचर बढ़ाया सिस्टम का, तो वो रिएक्शन जो लो टेम्परेचर पर हो रही है उसके रेट में स्मॉल चेंज होगा, लेकिन जो हाई एक्टिवेशन एनर्जी वाली रिएक्शन है उसके रेट में हायर चेंज होगा। अब हायर चेंज होगा, यहां पर हाई एक्टिवेशन एनर्जी कौन सी थी, ये वन फिफ्टी वाली।
और डिजायर प्रोडक्ट हमारा क्या था, सी, तो मैं क्या करूंगा, हाई टेम्परेचर मेंटेन करूंगा। तो मैं क्या बोलूंगा यहां पर, हाई टेम्परेचर होना चाहिए। ठीक है, जैसे जैसे आगे मूव करेंगे, जैसे जैसे आगे मूव करेंगे वैसे वैसे ए का कंसंट्रेशन जो होगा वो कन्वर्ट होना स्टार्ट होगा किसमें, प्रोडक्ट में, और ए का कन्वर्जन होगा प्रोडक्ट में, लेकिन जो कन्वर्जन होगा वो दोनों में होगा, किसमें किसमें होगा, बी में भी होगा, बी भी बनेगा और सी भी बनेगा। लेकिन मेरा एम क्या है, सी ज्यादा बने, मैं बी को बनने से रोक तो नहीं सकता, मैं बी को बनने से रोक तो नहीं सकता, लेकिन, लेकिन मैं अगर हाई टेम्परेचर मेंटेन कर दूं, हाई टेम्परेचर मेंटेन कर दूं तो ए से सी का फॉर्मेशन भी हमारा होने लगेगा और ज्यादा होगा एज कंपेयर टू बी। तो मैं क्या करूंगा, हाई टेम्परेचर मैंने मेंटेन किया, लेकिन जैसे ही बेटा थोड़ा सा आगे पहुंचे, अब तक तो हमारा सी बन चुका था, सी बन चुका था, ए का हमारा कन्वर्जन हो रहा था, ए से सी बनना स्टार्ट हुआ, सी बनना स्टार्ट हुआ, सी का फॉर्मेशन बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, लेकिन जैसे ही सी एक सफिशिएंट अमाउंट में बन गया, अब यहां पर बी से डी का ये 100 एक्टिवेशन एनर्जी है, ये 200 है। अगर आप बहुत हाई टेम्परेचर मेंटेन करके रखे, बहुत हाई टेम्परेचर मेंटेन करके रखे, अब बेटा ये 150 है, ये 200 है, सी थोड़ी देर बनेगा, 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 और जैसे ही सी को इतनी एनर्जी मिल जाएगी कि सी से डी का फॉर्मेशन होने लगे, तो सी से डी बनने लगेगा। बेटा बी बनेगा उसको मैं रोक नहीं सकता, और बी बने चाहे डी बने दोनों अनडिजायर्ड है, तो मुझे क्या फर्क पड़ता है। तो हम क्या करेंगे, पहले तो हाई टेम्परेचर मेंटेन करेंगे इसके रिस्पेक्ट में, क्योंकि बी कम बने सी ज्यादा बने तो हाई टेम्परेचर मेंटेन करेंगे। लेकिन अगर हाई मेंटेन रहा तो सी उतनी एक्टिवेशन एनर्जी लेके डी में कन्वर्ट हो जाएगा, और मैं नहीं चाहता कि डी में कन्वर्ट हो, मैं नहीं चाहता कि डी में कन्वर्ट हो, इसलिए मुझे फिर टेम्परेचर लो करना पड़ेगा। तो मुझे फिर टेम्परेचर लो करना पड़ेगा क्योंकि सी से डी का फॉर्मेशन ना हो। और यहां पर जब ये एग्जिट करे तो मैक्सिमम सी होना चाहिए, बाकी हमारी चीजें मिनिमम होनी चाहिए। सी से डी ना बने, बी से डी बन जाए चलेगा। क्यों? क्योंकि बी को हम रोक नहीं सकते, इसकी एक्टिवेशन एनर्जी 100 है, ए से बी तो बनेगा ही बनेगा, लेकिन ए से सी ज्यादा बने इसलिए पहले हाई टेम्परेचर, फिर लेकिन सी से डी ना बने इसलिए लो टेम्परेचर। तो हाई टू लो रखेंगे, मतलब डिक्रीजिंग टेम्परेचर प्रोफाइल आएगी, मतलब डिक्रीजिंग टेम्परेचर प्रोफाइल आएगी। आनंद मोहन आपने बेटा आंसर बी दिया है, अगर बी सही हुआ हाई टेम्परेचर, तो जैसे जैसे ये हमारा आगे मूव करेगा सी का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा, तो सी से डी का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा और हमें यहां सी मैक्सिमम नहीं मिलेगा, फिर डी मैक्सिमम मिलेगा। ठीक है, तो ये चीज आप क्लियर करिए आनंद, ओके। ठीक है, अब आगे देखिएगा, चलो इसी में थोड़ा सा चेंज करते हैं, इसी में थोड़ा सा चेंज करते हैं, सुनिएगा।
चेंज क्या करना है? अब मान लीजिए बेटा रिएक्शन यही है, ए टू बी और ए टू सी और सी टू डी, रिएक्शन हमारी यही है और एक्टिवेशन एनर्जी भी चलो वही है, ये 100 और ये 150, ठीक है, ये हमारा हो गया, आ, ये हमारा हो गया 100 और ये हमारा हो गया 200। अब मैंने बोला बेटा डिजायर प्रोडक्ट जो है वो बी है, डिजायर प्रोडक्ट है वो बी है। अब मुझे बताइए, चलो जल्दी से आंसर दो सर, ये क्वेश्चन पीडीएफ मिल जाएगा। हाँ बेटा मैं शेयर करूंगा अभी, ठीक है, मैं शेयर कर दूंगा, ये यील्ड के भी क्वेश्चन होंगे, ये भी होंगे, जैसे जैसे क्वेश्चन कराते जाएंगे मैं शेयर करता जाऊंगा, ठीक है ना। चलिए अब यहां से देखिएगा, यहां से देखिएगा, ये बेटा अब मैं बोल रहा हूं डिजायर प्रोडक्ट जो है वो हमारा बी है। अब हम क्या करें, अब हम क्या करें मुझे बताइए। इंक्रीजिंग टेम्परेचर प्रोफाइल, बाकी लोग आंसर करो जल्दी से। मैंने इसी क्वेश्चन को बस इतना चेंज किया कि डिजायर प्रोडक्ट अब सी नहीं हमारा, डिजायर प्रोडक्ट हमारा बी है। अब मुझे जल्दी से रिप्लाई करो क्या होगा। गौरव, लो टेम्परेचर मेंटेन करेंगे, constant low temperature, maintain low temperature. Sir temperature inversely proportional to pressure. बेटा प्रेशर की अभी बात नहीं कर रहे हम लोग, अभी प्रेशर की बात नहीं कर रहे, सिर्फ टेम्परेचर की बात कर रहे हैं। लो टू हाई, ये सभी का आंसर आना इंक्रीजिंग सर। ये भाई क्यों? कुछ लोग, हाँ ज्यादातर लोगों का आंसर आ रहा है लो, कांस्टेंट लो टेम्परेचर। चलो सर वो दोनों 100 हैं क्या? हाँ ये भी 100 है, ये फिफ्टी, 150, ये भी 100, ये 200, और बी हमारा डिजायर प्रोडक्ट है। चलो अब मैं, मैं बात करूं, बस 100 ही पहुंचाओगे क्या, उससे ज्यादा नहीं रखोगे? हैं चलिए, decreasing, initially low temperature and increasing. चलो आगे देखें, इंक्रीजिंग एंड कांस्टेंट टेम्परेचर, ठीक है मैं समझ गया आप लोगों का आंसर। अब देखते हैं एग्जैक्टली मैं डिफाइन करता हूं क्या होगा ये। सुनिएगा बेटा, मैं तो चाहता हूं ए से सी ना बने, तो मैं क्यों हाई टेम्परेचर मेंटेन करूं? पहला पॉइंट ये आ गया। मैं क्यों हाई टेम्परेचर मेंटेन करूं? नहीं करूंगा, ठीक है, मैं सिर्फ रखूंगा लो टेम्परेचर। लेकिन अगर आप किसी भी पॉइंट पे हाई करते हैं ना, तो ए से सी के फॉर्मेशन का चांस बढ़ जाएगा। ए से सी के फॉर्मेशन की जो हमारी, अ, क्वांटिटी है, सी का फॉर्मेशन है, वो इंक्रीज करने लगेगा, तो मैं लो टेम्परेचर मेंटेन करूंगा। लेकिन, लेकिन आप बोलो सर ये भी 100 है, अगर उतना ही मेंटेन करेंगे तो बी से डी बन जाएगा। तो उस केस में बेटा जो हमारा साइज ऑफ द रिएक्टर होता है वो हमें इतना ही रखना है जितने से हमारा ए से बी में कन्वर्जन हो। पीएफआर में कर रहे हैं ना, सीएसटीआर नहीं है, पीएफआर में कर रहे हैं, तो जितना हाई सीए होगा, जितना हाई सीए होगा उतना हमारा जल्दी जल्दी जैसे ही बी का फॉर्मेशन होगा वैसे हम तुरंत एग्जिट करा देंगे। मतलब मैं यहां पर वेलोसिटी जो हमारा वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट होगा वो हाई रखूंगा, या मैं बोलूं लेंथ ऑफ द रिएक्टर होगा वो कम रखूंगा, और वहां से मैं मैक्सिमम 100% कन्वर्जन की बात नहीं करूंगा ए टू बी, क्योंकि अगर 100% मैं ए टू बी की बात करूंगा तो वहां पर बी से डी का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो उस केस में, उस केस में मैं ये ऑप्शन नहीं बात कर रहा हूं अभी, अभी इनको छोड़ दो। उस केस में हम लो टेम्परेचर मेंटेन करेंगे, high volumetric flow rate maintain करेंगे, स्मॉल रिएक्टर लेंथ कंसीडर करेंगे, ये हमारा आंसर होगा। ठीक है, चलो क्लियर है। अच्छा हाँ, लो में तो डी भी बन जाएगा, यस लो में डी भी बन जाएगा, और डी ना बने इसलिए मैं यहां पर वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट को हाई कर दूंगा, इंपॉर्टेंट था ये चीज। ठीक है, डी ना बने इसलिए मैं रिएक्टर की लेंथ को ना कम लूंगा, या आप रिएक्टर की लेंथ कम लीजिए, ठीक है, वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट जो रखना है, या रिएक्टर की लेंथ ज्यादा है तो वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट इतना रखिए कि ए से बी का फॉर्मेशन हो पाए, लेकिन बी से डी में वो कन्वर्जन ना हो पाए, उतना टाइम ही नहीं देना हमें, उतना रिएक्टर में टाइम ही नहीं देना कि बी से डी बनने लगे। ठीक है ना, तो हम इस तरह से उसको मेंटेन करेंगे। क्लियर? चलो अब यहां पर फिर से मैं चेंज कर रहा हूं, सुनना। देखो क्वेश्चन एक है और गेट वाले क्या करते हैं, उसी क्वेश्चन को उसी कॉन्सेप्ट को तो घुमा के देते हैं ना, तो इसी में जितनी पॉसिबिलिटी बन सकती है वो सारी बात कर लेते हैं हम लोग। सुनना अब अगला क्वेश्चन सुनना, इसी में सुनना, ए टू बी। ठीक है, बहुत से लोग ये सोचते हैं ना, कई लोग सोचते हैं अच्छा न्यूमेरिकल सर पीडीएफ तो दे ही देंगे और पीडीएफ दे देंगे तो फिर हम लोग क्वेश्चन कर ही लेंगे। ठीक है, तो यार वो इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं बोलता हूं ना वो इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट ये आप मेरे साथ रहेंगे तो और कितने कॉन्सेप्ट सीख जाएंगे। बहुत से लोगों को लगता है कि अगर स्क्रीनशॉट मिल जाएगा तो मैं कवर कर लूंगा, लाइव करने की नीड नहीं है। तो बेटा स्क्रीनशॉट लेके ना, आप मेरे नोट्स भी लेके ना, वो फीलिंग कभी भी गेन नहीं कर पाएंगे जो फीलिंग आप लाइव अटेंड करके गेन कर पाएंगे। इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आप लोग साथ रहें, है ना। Sir out, out of options क्या होगा? मैं बेटा अभी ऑप्शन के टर्म में बात ही नहीं कर रहा मैं, अब ये ऑप्शन इसके लिए है। अभी जो हम लोग फीलिंग स्ट्रांग करना चाहते हैं, मैं ये चाहता हूं कि सारी चीजें आपको समझ में आए, हम क्यों कहां कौन सी कंडीशन अप्लाई करेंगे। और आप एक इंजीनियर हो, जब आप जॉब करने जाएंगे ना तो आपको ऑप्शन नहीं मिलेंगे, आपको ये मिलेगा बेस्ट क्या कर सकते हो वो सारी चीजें अप्लाई करके दे दो। तो हम उन सारी कंडीशंस के बारे में बात कर रहे हैं। सुनेगा सर डी अगर डिजायर्ड होगा तो, अरे बता रहा हूं शुभम, बता रहा हूं, ठीक है सर, वो ऑप्शन नहीं हुआ तो नहीं बेटा, जब क्वेश्चन बनाया जाएगा ना आईआईटी दिल्ली वाले या आईआईटी वाले क्वेश्चन बनाएंगे तो उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन भी आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है ना। और जो ऑप्शन नहीं है तो जितने गिवन ऑप्शन है उन ऑप्शन में बेस क्रिएट करिए ना आप। भाई आपके पास जितने टूल्स हैं उन टूल्स से आप कितना बेस क्रिएट कर सकते हो वो इंपॉर्टेंट है ना। मुझे याद है जब हम लोग BTech final, BTech third year में था मैं, तो कॉलेज में हमारा जो वो सभी के आपके इंजीनियरिंग कॉलेज में एक साइंटिफिक प्रोग्राम होते रहते हैं, तो वो भी मेरे यहाँ एक प्रोग्राम हुआ था। एक माचिस की डिब्बी दी गई थी, ठीक है, और उसको कुछ आपकी जैसी मर्जी, कुछ हमारे पास फेविकोल था, दो स्टिक्स थी और बा, बाकी पूरा एक माचिस की डब्बी थी। उससे आपको कुछ भी एक ऐसा फिगर क्रिएट करना था जो मैक्सिमम वेट गेन कर सके, और बस अपना दिमाग लगाना था। तो जितनी चीजें प्रेजेंट थी, फेविकोल, माचिस की तीलियां थी और दो बड़ी बड़ी स्टिप थी, ठीक है, और उससे हमें कुछ बनाना था और उसका मैं विनर था, ठीक है। बस इस तरह से हम लोगों ने उनसे मैंने इस तरह से एक फिगर मेंटेन किया, तैयार किया, फेविकोल से उसको चिपका के, ठीक है, उससे जो भी मैंने डिजाइन किया 11.36 के आसपास कुछ किलोग्राम उसने सस्टेन किया था, उसके बाद ब्रेक हुआ था। और जो सेकंड पोजीशन में था उसका था 7 पॉइंट समथिंग किलोग्राम। तो बस डिपेंड ये करता है आप इंजीनियर हो और इंजीनियर के टर्म में सोचो जितनी चीजें प्रेजेंट हैं उन प्रेजेंट थिंग से किस तरह से किस तरह से आपको बेस्ट क्रिएट करना है, ठीक है। संकलन के नाम से हमारे कॉलेज में हुआ करता था ये, तो वो आज भी मेरे पास सर्टिफिकेट है, ठीक है, उसमें फर्स्ट प्राइज आया था मैं। तो वो पढ़ाई में कभी तेज नहीं रहा यार मैं, कभी नहीं, ठीक है। अब पढ़ाता हूं आप लोगों को, क्यों? क्योंकि मजा आता है। टीचिंग मेरा एक पैशन है, एक मेरा मतलब लाइफ में यही रहा है। जब मैं इलेवन ट्वेल्थ में था तब भी नाइन टेंथ वालों को पढ़ा दिया करता था, ठीक है, कि आके पढ़ लेना। और एक मैं जिन सर से पढ़ता था, ठीक है, एक छोटी सी चीज़ याद आ गई, सर डी टी बता रहा हूँ बता रहा हूँ निशा। तो एक बार क्या हुआ कि मेरे सर प्रेजेंट नहीं थे जिनसे मैं पढ़ा हूँ, आज वो डीआरडीओ में साइंटिस्ट भी हैं, ठीक है, और यहीं दिल्ली के एक कॉलेज में प्रोफेसर है मैथ के। तो उनके यहाँ मैं कभी नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में मैथ पढ़ने जाया करता था। और जब मैथ पढ़ने जाता था तो एक दिन ऐसा हुआ वो कहीं बाहर गए थे और आने में लेट हो गए। हम लोगों का बैच पूरा एक घंटे वेट करता रहा और इसके बाद उठ के चले गए। और मेरे जस्ट बाद मेरे जूनियर का बैच था, तो मैं सोच रहा था कि सर तो है नहीं, करेंगे क्या। अच्छा, जूनियर्स लोग आने लगे, उस टाइम पे मैं एलेवेंथ में था, टेंथ के बच्चे आने लगे, आके बैठते गए बैठते गए। तो मैंने उनको क्या बोला, मैं कहा सर ने बोला है कि अभी वो थोड़ा सा बिजी हैं, आज मैं पढ़ाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। वो मेरा एलेवेंथ का टाइम था और मैंने बोला आज मैं पढ़ाऊंगा, और मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया। दस मिनट कुछ कुछ पढ़ाया होगा, उसी टाइम पे सर आ गए। लेकिन सर ने देखा मैं पढ़ा रहा हूं तो वो बाहर नहीं आए, उस हॉल में नहीं आए, वो अंदर से सुनते रहे मैं पढ़ा क्या रहा हूं। और पूरा एक घंटे का बैच मैंने पढ़ाया। और जब बैच पढ़ाया तब सर आए, तब उन्होंने बोला था कि शैलेंद्र रियल में तुम्हें अपनी लाइफ में ना टीचर ही बनना चाहिए। इस तरह से तो मैं एक्सप्लेन नहीं करता जिस तरह से आपने एक्सप्लेन किया है। तो उसी दिन से मेरे दिल में एक चीज़ तो आ गई थी कि मैं टीचिंग तो करूंगा, भले ही जॉब करते हुए करूं, कुछ करते हुए करूं, बट टीचिंग करूंगा। और आज आप लोग देख रहे हो कि हो सकता है मुझे उतना नॉलेज नहीं हो, बट जब टीचिंग के वे में आता हूं ना तो वो सारी चीजें निकाल के रख देता हूं जिससे आपके लिए कोई कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, ठीक है। तो चलो अब आगे देखते हैं, ठीक है। बस माइंड में आ गया वो दिन की बात याद आ गई टीचिंग से, इसलिए आप लोगों को बता दिया, ठीक है।
थैंक यू। ठीक, चलिए देखते हैं। आ, अब हमारा क्या है, रिएक्शन है A to B and A to C, A to B A to C ये रिएक्शन है, और B to D and C to D ये हुआ हमारा। अब यहां पर जो हम लोग एक्टिवेशन एनर्जी की बात कर रहे हैं ये 100 और यहां से ये 100, आ, थर्ड रिएक्शन कौन सी थी, बी टू डी, ये 100, ये 150 और ये 200 एक्टिवेशन एनर्जी आपको याद होगा। अब मैं यहां पर बोल रहा हूं ये डी, जो डी है हमारा, ये डी हमारा क्या है, डिजायर्ड प्रोडक्ट है। अगर बेटा डी डिजायर्ड प्रोडक्ट है, अब मुझे जल्दी से बताओ कौन सी कंडीशन रखनी चाहिए। Thank you all of you. ठीक है, बस नहीं नहीं आ, कोई लीजेंड नहीं यार, बस मैं ट्राई करता हूं बेस्ट करने का और बस वही कर रहा हूं, क्योंकि chemical engineering की फीलिंग मैं सच बता रहा हूं लाइफ में मुझे कभी नहीं मिली जब मैं बीटेक में था। मुझे नहीं पता, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, मेरे टीचर बहुत अच्छे थे, उन्होंने मुझे, आज उनकी वजह से मैं इस लेवल पर हूं, लेकिन वो फीलिंग नहीं मैं कभी गेन नहीं कर पाया, वो चीजें नहीं आई कभी कभी, इस तरह से किसी ने एक्सप्लेन ही नहीं किया। ठीक है, अब तो मैं आपको हर कंडीशन में चेंज करके चलो जैसा मर्जी वैसा करते हैं। तो अब मुझे बताओ क्या डी है, डी है तो क्या इंक्रीजिंग टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर, और कुछ लोगों ने लो भी वो कांस्टेंट लो, गलती कर गए आप, क्या फर्क पड़ता है यार, ए से बी बने या ए से सी बने, क्या ही फर्क पड़ता है यार, क्या ही फर्क पड़ता है कि ए से बी बन रहा है कि ए से सी बन रहा है। क्यों, दोनों से तो हमारा डी बन रहा है, चाहे बी बने चाहे हमारा, चाहे बी बने चाहे हमारा डी बने। अब हम पहले से नहीं बता सकते हाई टेम्परेचर मेंटेन करना है या लो टेम्परेचर मेंटेन करना है, मैं अभी नहीं बोल सकता। क्यों सर, क्यों नहीं बोल सकते? रुको आप लोग ऑप्शन आंसर देना बंद करो, सुनो सुनो मेरी बात, मैं क्यों बोला डी हमारा डिजायर प्रोडक्ट है, होने दो यार रिएक्शन, चाहे ए से बी बने चाहे ए से सी बने, सी भी बनेगा तो डी में कन्वर्ट होगा, बी भी बनेगा तो डी में कन्वर्ट होगा, लेकिन, लेकिन सुनना, अगर ए से सी बना तो सी से डी में कन्वर्ट होने के लिए मुझे हाई टेम्परेचर चाहिए, सी से डी में कन्वर्ट होने के लिए मुझे हाई टेम्परेचर चाहिए। अरे बेटा सुनो, अभी कंफ्यूज मत हो, जो मैं समझा रहा हूं वो सुनो। डी, डी, डी हमारा डिजायर प्रोडक्ट है। अगर मैं लो टेम्परेचर मेंटेन करता, सुनना जिन लोगों का आंसर लो टेम्परेचर था वो सही है गलत है, सुनो, अगर मैं लो टेम्परेचर मेंटेन करता तो ए से सी बनता नहीं, बनता तो बहुत कम बनता, ठीक है, तो ए से बी मैक्सिमम बनता। यहां पर हमारा ये तो बताया नहीं है कि ऑर्डर क्या है, ऑर्डर नहीं है तो मैं उसको नेग्लेक्ट करता हूं, मैं सिर्फ टेम्परेचर के इफेक्ट की बात कर रहा हूं। अगर मैंने लो टेम्परेचर मेंटेन किया तो हमारा क्या बनेगा, ए से बी बनेगा। और अगर ए से बी बनेगा तो बी से डी बनना आसान है या सी से डी बनना आसान है? बी से डी बनना ज्यादा आसान है। क्यों? क्योंकि इसके लिए एक्टिवेशन एनर्जी लो है, इसके लिए एक्टिवेशन एनर्जी हाई है। तो मैं क्या करूंगा, लो टेम्परेचर मेंटेन करूंगा। सुनना मेरी बात, लो टेम्परेचर मेंटेन करूंगा। लो टेम्परेचर तब तक मेंटेन करूंगा जब तक कि ए प्रेजेंट रहेगा। और जब ए से बी और ए से सी में कन्वर्जन हो गया और लो टेम्परेचर मेंटेन करूंगा तो बेटा सी कम बनेगा और बी ज्यादा बनेगा। अब बी से डी बनना तो स्टार्ट हो जाएगा, बी से डी बनना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन अब सी से डी बनने के लिए टेम्परेचर एक्टिवेशन एनर्जी हाई है, टेम्परेचर मुझे थोड़ा इंक्रीज करना पड़ेगा। जब इंक्रीज करेंगे तभी सी से डी बनेगा। अगर आप इंक्रीज नहीं करेंगे, सी तो कुछ ना कुछ बना होगा ना, वो डी में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, तब तक एग्जिट हो जाएगा। तो पहले मुझे लो रखना है जब तक कि ए वहां पर प्रेजेंट है। मैक्सिमम ए का कन्वर्जन जब तक बी और सी में ना हो जाए तब तक लो रखना है। लेकिन जब लो रखेंगे तो बी में ज्यादा कन्वर्जन होगा, सी में कम कन्वर्जन होगा, और सी में काफी देर के बाद स्टार्ट होगा कन्वर्जन होगा। That means ए का सी में कन्वर्जन थोड़ी देर बाद स्टार्ट होगा, तब तक ए से बी का कन्वर्जन हो गया होगा, ठीक है। और बी से डी भी होने लगेगा क्योंकि दोनों का सेम एक्टिवेशन एनर्जी है। लेकिन अगर सी बन गया तो मुझे थोड़ा टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, और थोड़ा टेम्परेचर बढ़ाएंगे तब सी से डी बनेगा। मतलब मेंटेन करेंगे पहले लो में और थोड़ी देर बाद फिर थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ाएंगे हाई। तो मैं क्या बोलूंगा, इंक्रीजिंग टेम्परेचर प्रोफाइल। अब बोलो यस और नो, अब बोलो मुझे यस और नो। सर अगर लो टेम्परेचर रहेगा रिएक्शन बैकवर्ड शिफ्ट हो जाएगा ना अकॉर्डिंग टू, अरे यार यहां पर हमारी कहां पर रिवर्सिबल रिएक्शन है कि बैकवर्ड शिफ्ट होगा, कहां रिवर्सिबल है? ये तो हमारी डायरेक्ट इरिवर्सिबल रिएक्शन है ना। ए से बी भी बनेगा, ए से सी भी बनेगा, बी से डी बनेगा और सी से डी बनेगा। सी से ए थोड़ी बनेगा यार, बी से ए थोड़ी बनेगा, ठीक है ना। तो लो टेम्परेचर पहले, और लो टेम्परेचर ऐसा नहीं कि मिनिमम कर दो, जितना भी टेम्परेचर पर ये A to B reaction start हो जाए वो टेम्परेचर। मैंने ये नहीं बोला एकदम डाउन कर दो, मैंने ये नहीं बोला जीरो डिग्री कर दो। अरे यार उस टेम्परेचर पर तो रिएक्शन ही नहीं होगी, उस टेम्परेचर पर रिएक्शन ही नहीं होगी। That means मैं क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा उतना टेम्परेचर मेंटेन करें जिससे कि ए टू बी की रिएक्शन को एक्टिवेशन एनर्जी मिल जाए और रिएक्शन स्टार्ट हो जाए। और जैसे ही रिएक्शन स्टार्ट हुई, जैसे ही रिएक्शन स्टार्ट हुई और उसके बाद फिर आप क्या करिए, उस पर कांस्टेंट कर दीजिए तब तक जब तक कि एक ही रिएक्शन हो रही है। लेकिन थोड़ी देर बाद आप कितना भी मेंटेन लो मेंटेन करें, ठीक है, अब बहुत ज्यादा लो मेंटेन कर देंगे तो ये भी तो कम बनेगा ना यार, क्योंकि हमें एनर्जी तो चाहिए ही चाहिए रिएक्शन करने के लिए। तो that means बहुत ज्यादा लो नहीं मेंटेन करना, उतना मेंटेन करना है जिससे कि ए से बी बनता रहे। और उसके बाद फिर आपको क्या करना है, फिर टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ाना स्टार्ट करना है। क्यों? और इतना नहीं कि एकदम हाई कर देना है, धीरे धीरे थोड़ा सा उतना ही बढ़ाना है जितने से सी से डी बन जाए। और हम अगर कंसीडर कर रहे हैं कि पीएफआर में रिएक्शन हो रही है तो उसकी लेंथ के अकॉर्डिंग किस टेम्परेचर पे मैं सैंपल कंसीडर करता रहूँगा, इंस्टेंटेनियस selectivity निकालते रहेंगे और उस, उसके लेंथ के अकॉर्डिंग उसका फ्लो रेट फिक्स कर देंगे। उस फ्लो रेट और लेंथ के अकॉर्डिंग मैं टेम्परेचर कुछ टाइम के बाद थोड़ा सा इंक्रीज करूँगा और उतना इंक्रीज करूँगा जिससे कि जितना सी बनाओ, क्योंकि बेटा कुछ टाइम के बाद ए खत्म हो गया ना, अब वहाँ पर बचेगा बी और सी, और बी और सी, बी से डी बनने दो, क्योंकि जितना भी टेम्परेचर हो थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे तो ये भी बढ़ेगा, और लेकिन सी से डी का होना इंपॉर्टेंट है क्योंकि सी हमारा डिजायर्ड नहीं है, डिजायर्ड टेम्परेचर, डिजायर्ड प्रोडक्ट हमारा डी है। चलो यहाँ से क्लियर हुआ, क्लियर। सी से डी वाला फर्स्ट समझाइए, सी से डी वाला, हाँ सी से डी वाला सुनना, ये 200 है, इसको हाई एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए। मैं चाहता हूँ जब, जब उस रिएक्टर से ये एग्जिट करे तो ये पूरा का पूरा डी हो, मैं तो ऐसा चाहता हूँ। नहीं होगा, 90% होगा, 95 होगा, 98 होगा, चलेगा चलेगा, लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि डी 100% हो। मैं चाहूँगा यहाँ पर ए जीरो हो, मैं चाहूँगा बी जीरो हो, मैं चाहूँगा बेटा सी जीरो हो, मैं क्या चाहूँगा सिर्फ डी हो। ए से बी तो बनेगा, लो टेम्परेचर रखिए और ए से सी ना बनने दीजिए। मैं चाहता हूँ ना बनने दीजिए, मत बनने दीजिए। क्यों? हम हाई नहीं रखेंगे, लो रखेंगे तो ए से बी ज्यादा बनेगा, लेकिन थोड़ी देर बाद आप रोक नहीं सकते। मैंने आपको बताया था पैरेलल रिएक्शन है, आप रोक नहीं सकते, और बहुत ज्यादा लो कर देंगे तो ये भी कम बनेगा यार, फिर रिएक्शन लेट हो जाएगी और यहाँ से एग्जिट करेगा तो डी का क्वांटिटी ज्यादा नहीं मिलेगा। तो हम इतना भी लो नहीं करना, हम उतना लो करेंगे जिससे कि ए से बी का फॉर्मेशन प्रॉपर फॉर्म में चलता रहे। लेकिन जब रिएक्टर का टेम्परेचर इतना आपने मेंटेन कर दिया तो थोड़ी देर से सही, लेकिन ए से सी बनना स्टार्ट होगा, थोड़ी देर बाद वो उतना एनर्जी एब्जॉर्ब कर पाएगा, लेकिन बनना स्टार्ट होगा, सी कुछ ना कुछ तो बनेगा। लेकिन जब ए हमारा कंज्यूम हो चुका है, अब ए से बी और ए से सी वाली रिएक्शन का नहीं, अब मैं बी टू डी और सी टू डी की बात कर रहा हूँ, तो बी टू डी बढ़ेगा, चाहे लो टेम्परेचर रखो चाहे हाई टेम्परेचर रखो, बी से डी का फॉर्मेशन तो होगा ही होगा। लेकिन सी से डी के फॉर्मेशन के लिए अब तो मुझे टेम्परेचर थोड़ा सा इंक्रीज करना पड़ेगा, क्योंकि इसकी एक्टिवेशन एनर्जी 200 है, तो मैं थोड़ा सा इंक्रीज करूँगा तो सी से डी बनने लगेगा, और उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर फ्लो रेट फिक्स कर दूँगा कि we not कितना होना चाहिए। ओके, क्लियर हो गया? सर हाई टेम्परेचर पर भी A to C then C to D, तो बेटा ऑप्टिमम नहीं रहेगा ना यार गौरव, गौरव ऑप्टिमम नहीं रहेगा। आप जबरदस्ती क्यों वहाँ पर हीट का पैसा, अ, वेस्ट करना चाह रहे हो भाई? हम ऑप्टिमम, हम यार केमिकल इंजीनियर हैं, कम से कम में जुगाड़ करके अपना बेस्ट निकाल लो ना यार, और आप लोग भी तो वही कर रहे हो, ठीक है। तो मतलब बेस्ट चाहिए बट ऑप्टिमम कंडीशन में चाहिए। अगर मैं ऑप्टिमम कंडीशन छोड़ दूँ ना तो फिर तो यार कैसे भी कुछ भी लगा लो, है ना, फिर मेरा एम ही सिर्फ ये फिक्स हो जाएगा, मुझे डी चाहिए किसी भी कंडीशन में चाहिए, तो फिर कर दो चाहे जितना हाई टेम्परेचर, लेकिन इतना भी हाई नहीं कर देना कि वो पता चला टेम्परेचर सेंसिबल हो जाए, वो कुछ और ही, अ, रिएक्शन में कन्वर्ट हो जाए, है ना। चलिए आ, बेटा सोल्यूशन थर्मोडायनेमिक्स होगा और शेड्यूल देखो आप आ, मैनेज कर रहा हूं मैं सारी चीजें, और अभी न्यू प्लेटफॉर्म है मेरे लिए तो सारी चीजें एकदम से इतना स्मूथ नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा चीजें जैसे जैसे अभी हमारी मीटिंग होती जाएगी अपने सीनियर्स के साथ में और जो हमारे चैनल के हेड हैं उनके साथ में, तो जैसे जैसे मीटिंग होती जाएगी वैसे वैसे मैं आगे कंटिन्यू करता जाऊंगा, ठीक है। अब क्लियर, अब सारी चीजें क्लियर। ऋतिक सर अगर सी से डी वाला रिएक्शन होने ही ना दें, अरे भाई सी से डी नहीं होने दोगे, डी डिजायर्ड है यार ऋत्विक, डी डिजायर्ड है, हमें चाहिए कि सी से डी बने, ओके ठीक है बेटा शुभम, सारी चीजों का रिवीजन मिलेगा। चलो अब इसमें और कुछ चेंज करें क्या? अच्छा और कुछ चेंज करें, मैं टाइम देख लेता हूं उसके अकॉर्डिंग मूव करूंगा। अभी क्वेश्चंस काफी हैं, 9:40, ठीक है, अभी हमारे पास 50 मिनट है, ठीक है। सुनो अब इसमें अगर हम चेंज करें, चलो आ, चलो इसमें नहीं, अब अगला क्वेश्चन आते हैं, फिर वहां पर चेंज करता हूं, सुनिएगा। चलिए ये क्वेश्चन आते हैं, चलो क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ो एक बार जल्दी से और फिर मुझे आंसर दो, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूं। किसी भी स्टूडेंट को परेशान होने की नीड नहीं है, बिल्कुल भी मत सोचो। और मैंने आपको बोल दिया है कि सारी चीजें आपको मिलेंगी, तो बेटा बस वादा ही कंप्लीट करना है। और अगर आज तक मुझे आप समझ चुके हो, ठीक है, इतना मेरे ऊपर बिलीव करते हो तो इतना तो समझ गए होगे कि मैं निस्वार्थ भाव से वर्क करता हूँ, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता अगर मैं किसी के लिए डेडिकेट हूँ तो जी जान लगा देता हूँ, ठीक है। फिर मुझे फ़र्क नहीं पड़ता मेरा क्या टाइम है, अभी रात के कितने बजे हैं या दिन के कितने बजे हैं, कैसे करना है। और आप लोग बोलोगे ना तो चलो एक नाइट का भी हम सेशन रख लेंगे और होल नाइट एक दिन लेके पूरा सीआरई या दो नाइट में लेके सीआरई कंप्लीट कर देंगे, कैसे भी। जूम कीजिए सर, अरे नहीं यार, हाँ नहीं जूम से नहीं भाई, 100 बच्चे प्रेजेंट होंगे, दिखेंगे ही नहीं यार एक दूसरे को, क्या फायदा होगा, ये बेटर है। अच्छा कुछ क्लासेस बेटा अब मैं क्या कर रहा हूं कि थोड़ा सा फास्ट करने के लिए, थोड़ा सा फास्ट करने के लिए मैं थोड़ा सा ऐसा प्लान कर रहा हूं कि जो थ्योरेटिकल क्लासेज हैं वो मैं यूट्यूब पे लूंगा, और जो मेरी न्यूमेरिकल क्लासेज हैं, न्यूमेरिकल अप्रोच की बात करेंगे, वो मैं लाइव ऐप पे लूंगा, ठीक है। तो वो ऐप पे, ऐप आपको डाउनलोड करने के लिए मैं प्रोवाइड कर दूंगा, उसकी लिंक दे दूंगा, आप ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा और वहां से हम कंटिन्यू करेंगे। तो जिस भी दिन लूंगा मैं उसका पूरा एक्सप्लेनेशन आपको दूंगा, कैसे यूज करना है, कैसे करना है। लेकिन बस उन दोनों में डिफरेंस इतना सा है कि जो यूट्यूब के क्लासें हैं वो हम लोग डिजिटल बोर्ड पे ले रहे हैं, और जो वो ऐप की क्लास होंगी वो हमारे किससे, आईपैड से होंगी। तो उसमें जैसे बाकी आप में आपने देखा होगा, ठीक है, मैं बैठ के क्लास लूँगा, पढ़ाऊँगा, तो सिर्फ मेरा छोटा सा फेस दिखेगा और बाकी आपको पूरा मैं, मैं जो लिख रहा हूँ वो सारी चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। तो कुछ क्लासेस हम वहाँ से लेते हैं, तो वहाँ से आप क-, कवर करिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट मिनिमम टाइम में कवर करने का ट्राई करते हैं। तो कल मैं आपको ऐप की क्लास कब होगी, किस टाइम पे होगी, वो सारी चीज़ें, आज मेरी मीटिंग है, वो करने के बाद मैं आपको पूरा एक्सप्लेन कर दूँगा। बेटा फ्री में, फ्री में, फ्री में ही होंगी, ठीक है, उसका कोई चार्ज नहीं ले रहा हूँ मैं, कोई चार्ज नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और आप लोग उसकी भी फीलिंग ले लो। अगर देखो, देखो अगर आपको लगता है कि नहीं आपको परचेज करना है तो आपको परचेज करना है ना। अभी मैं उसका कोई चार्ज नहीं ले रहा हूँ, कुछ नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। और मैं जियो की तरह नहीं कर रहा हूँ कि नहीं आपने फ्री में लिया तो आपको परचेज ही करना है। बेटा अगर आपको लगता है कि मैं अच्छा पढ़ाता हूँ, अगर आपको लगता है कि आपको इससे भी डिटेल में चाहिए तो आपको परचेज करना है, अदरवाइज नहीं करना, है ना। और वो सारी चीजें अभी फ्री ऑफ कॉस्ट ही हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट ही। और आप लोगों को ये पता नहीं है क्या यार, Unacademy free of cost special classes देता है, वो ऐप पे होती हैं लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, आपको पता नहीं है ये चीज, पता होना चाहिए ना यार। और हम Chemical वाले हैं यार, जहाँ भी जैसे भी जो, जो कुछ भी अच्छा मिलेगा ना, बस हमें पहुँच के ले लेना है वो उन सारी चीजों को। चलो ठीक है, हाँ सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई कंफ्यूजन नहीं रखो। चलो अब मैं डिफाइन करूँ, और आप लोगों ने होप सो हाँ बी और आंसर दे दिया है, हाँ ठीक है, ठीक है। नाउ, नाउ स्टार्ट करते हैं। हाँ देखिएगा, determine the level of C A naught. क्या कह रहा है कि जब भी हम लोग रिएक्शन स्टार्ट करेंगे, सी ए नॉट, जब भी रिएक्शन स्टार्ट करेंगे तो कंसंट्रेशन मुझे हाई लो इंटरमीडिएट कैसे मेंटेन करना है, ठीक है। तो एक ऑप्शन मुझे निकालना है, हाई रखना है, लो रखना है या इंटरमीडिएट रखना है, ठीक है। टेम्परेचर प्रोफाइल मुझे हाई टेम्परेचर मेंटेन करना है या लो करना है, या इंक्रीजिंग प्रोफाइल हो या डिक्रीजिंग। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग समझ गए ना, मतलब जैसे रिएक्टर है, रिएक्टर के अकॉर्डिंग इंक्रीजिंग मतलब पहले लो और फिर हाई टेम्परेचर करना है, या पहले हाई फिर लो करना है, तो वो इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग हो गया। Which will favor the formation of desired product indicated in the reaction scheme in the given. Reaction क्या है हमारा? रिएक्शन है, सुनना बेटा, रिएक्शन है आपकी ए टू आर और are to S. अभी रुकना रुकना, इसमें भी बहुत सारे चेंज करेंगे और हर तरह से चेंज करके selectivity का कोई भी किसी भी टाइप का क्वेश्चन आ जाए हमसे बनेगा और हम फाड़ देंगे एकदम, है ना। किसी भी टाइप का क्वेश्चन हो एकदम सुपर फॉर्म में, तो that mean जितने भी पॉसिबल चेंजेस हैं वो सारे करेंगे, बस साथ में बने रहो। और A to U, A to U ये रिएक्शन है, सुनना, वन और थ्री और ये टू, तो वन कौन सा है? एन वन, एन वन ये वन है, और इसका ऑर्डर क्या है? N one equal to one, और इसका E one activation, activation energy twenty five, ठीक है।
टू ये वाला है, टू ये वाला है, एन टू कितना है वन, एन टू कितना है बेटा वन, और ई टू कितना है, ई टू है बेटा थर्टी फाइव, ठीक है, और थ्री, थ्री, थ्री हमारा are to S है, are to S है थ्री, ठीक है, थ्री क्या है N three equal to three और E three equal to forty five, okay good, इतनी चीजें। अब यहां पर हमारा डिजायर्ड क्या है एस, ये हमारा डिजायर्ड है, गुड। अब सुनना समझना आराम से, सर विजिबिलिटी थोड़ा कम है, चलो अभी इसके बाद अब मैं थोड़ा और सब बड़ा लिखूंगा, ठीक है, और पेन का जो साइज है उसको थोड़ा सा चेंज कर दूंगा तो अब विजिबिलिटी थोड़ा सा बेटर हो जाएगी। नाइट मोड में लीजिए फोन में, ठीक है, आ, थोड़ा सा आप अपना मोबाइल को थोड़ा सा सेटिंग चेंज कर लो, है ना, और मैं अभी इसके बाद क्लियर कर दूंगा वो चीजें। चलो अब सुनना, ठीक है, अभी थोड़ी देर के लिए भूल जाते हैं कि क्या ऑप्शन दिया है क्या है, हम बस इतना देखते हैं। ए टू आर और ए टू you ये दो रिएक्शन है, are to S, अब बेटा एस डिजायर प्रोडक्ट है तो मैं क्यों यू बनने दूंगा, मैं क्या चाहूंगा यू ना बने, मैं क्या चाहूंगा यू ना बने। अब सुनना, अब यहां पर हमारा ऑर्डर और एक्टिवेशन एनर्जी दोनों से खेलना है। अभी पिछले क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर का खेल था, एक्टिवेशन एनर्जी पर हम बात कर रहे थे, यहां पर दोनों बात करेंगे, ठीक है। ऑर्डर तो दोनों का सेम है, ये भी N one equal to one है और N two equal to one है, मतलब कंसंट्रेशन जो है, कंसंट्रेशन जो है, अब वो मैं क्या रखूं, हाई रखूं, लो रखूं, अब ये मैं अभी डिसाइड नहीं कर पाऊंगा। अभी चलो टेम्परेचर की बात करते हैं, सुनना, अभी टेम्परेचर की बात करते हैं, सुनिएगा। अब अगर बेटा मैं टेम्परेचर की बात कर रहा हूं, यहां पर हमारा एक्टिवेशन एनर्जी है 25 और यहां पर 35। मैं चाहता हूं ए से यू ना बने तो मैं क्या करूंगा, लो टेम्परेचर रखूंगा। तो मैं पहले मैंने सेट किया लो टेम्परेचर, ठीक है, इतना तो मुझे क्लियर हो गया। अब आगे कैसे करना है, अब इसके लिए मुझे पता होना चाहिए कि रिएक्टर कौन सा है, किस रिएक्टर की बात कर रहे हैं। तो अब मैं यहां पर ऑप्शन देखता हूं, P F R, P F R, P F R, M F R. एक एम एफ आर है और बाकी पी एफ आर है, ठीक है। अगर एक एम एफ आर है तो मैं, मैं इतना तो निकाल चुका हूं कि स्टार्टिंग में मुझे टेम्परेचर रखना है लो, या तो लो पे कांस्टेंट करना होगा या तो इंक्रीजिंग करना होगा, या तो लो पे कांस्टेंट करना होगा या इंक्रीजिंग करना होगा। मैंने लो इसलिए रखा ताकि ए से आर बने, ए से यू ना बने। लेकिन, लेकिन अब इसके बाद आर से एस बने, एस डिजायर्ड है और इसका एक्टिवेशन एनर्जी 45 है और आर से एस बने, इसका 25, इसका 45, मतलब टेम्परेचर मुझे थोड़ी देर बाद इंक्रीज करना पड़ेगा। तो अब फिर मुझे टेम्परेचर को बढ़ाना पड़ेगा। तो लो टू हाई क्या आ गया, इंक्रीजिंग।
इंक्रीजिंग। अब ये अगर इंक्रीजिंग आ गया तो यहां से मेरा ये मिक्स फ्लो वाला तो गलत हो गया क्योंकि ये डिक्रीजिंग बोल रहा था, तो मतलब सी ऑप्शन हमारा हो गया गलत, सी ऑप्शन हो गया हमारा गलत। अब सुनना, अब इंक्रीजिंग किसमें किसमें, इन दोनों में, तो मतलब इसका ये ऑप्शन भी हो गया गलत। अब हमारे पास ऑप्शन बचे ये दोनों, ये और ये। अगर बेटा आप प्लग फ्लो रिएक्टर ले रहे हो तो प्लग फ्लो रिएक्टर हम तभी कंसीडर करते हैं जब हाई कंसंट्रेशन मेंटेन करते हैं, तो हमारा high concentration A, high concentration of A, increasing temperature profile, अब plug flow reactor, option A हमारा करेक्ट हो गया। अब बताओ बेटा बी क्यों आ रहा था, किसी का डी क्यों आ रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? चलो एक बार फिर से एक्सप्लेन करूं, एक बार फिर से एक्सप्लेन करूं, ठीक है। चलिए सुनिएगा, अब मुझे बताओ, अब विजिबल है, अब सुनिएगा, सुनिएगा, रिएक्शन है बेटी, बेटा हमारा क्या, A to R and A to U, और अगली रिएक्शन है R to S, R to S. चलिए इसका ऑर्डर है 1 और एक्टिवेशन एनर्जी है 25, इसका ऑर्डर है 1, एक्टिवेशन एनर्जी है 35, और इसका ऑर्डर है 3 और एक्टिवेशन एनर्जी है बेटा 45। आप सुनिएगा, एकदम क्लियर विजुअल है ना, मैं एक बार अपने मोबाइल में चेक कर लेता हूं। हाँ ठीक है, ठीक है, क्लियर है। हाँ चलो अब सुनिएगा, अब यहां से मैंने क्या बोला, अब यहां से मैंने क्या बोला, अब बेटा यहां पर ऑर्डर दोनों का सेम है, मैं हाई कंसंट्रेशन रखूं लो कंसंट्रेशन रखूं, चलो अभी उसकी बात नहीं करते, कंफ्यूज नहीं होना। हालांकि एक और ऑप्शन था, यहां पर ऑर्डर 3 है और अगर एस डिजायर्ड प्रोडक्ट है, एस डिजायर्ड प्रोडक्ट है, तो अब मुझे ये तो समझ में आ गया कि you undesired product है और डिजायर्ड प्रोडक्ट का कहीं ना कहीं कं-, अ, जो ऑर्डर है वो हायर है एज कंपेयर टू दिस, तो मुझे हाई कंसंट्रेशन मेंटेन करना पड़ेगा। एक तो मैं यहां से निकाल सकता था, लेकिन चलो मैं अभी ऑप्शन से क्लियर करूंगा, मैं अगर इसकी बात ना करूं, एक ऑप्शन तो समझ में आ गया, एक ऑप्शन समझ में आ गया, लेकिन चलो मैं इसकी बात नहीं कर रहा, ऑप्शन से मैं क्रिएट करता हूं। तो अगर मैं बात करूं बेटा इसकी, इसकी एक्टिवेशन एनर्जी है 25 और इसकी एक्टिवेशन एनर्जी है 35, तो मुझे सिंपल सा बताइए 25 और 35 में अगर इसकी एक्टिवेशन एनर्जी 35 है तो मैं क्यों चाहूंगा बेटा ए से यू बने, मैं तो चाहूंगा ए से आर बने, और ए से आर बने तो मैं क्या चाहूंगा, लो टेम्परेचर मेंटेन करें। तो मैंने क्या किया, मैंने बोला कि लो टेम्परेचर मेंटेन करें, और जैसे ही फिर आर से एस की बात करेंगे, यहां पर 45 है, ये 45 है, अब ये 25 में ए से आर तो बन गया लेकिन आर से एस नहीं बनेगा ना, और जब आर बन गया, ए से आर का कन्वर्जन हो गया, अब बेटा अगर ए से यू का कुछ हो भी गया होगा कन्वर्जन, ठीक है, ए का कन्वर्जन you में हो भी गया होगा, यू का कुछ फॉर्मेशन हो भी गया, तो क्या ही फर्क पड़ता है, अब मैं इसको कुछ यूज नहीं कर पाऊंगा ना, यू से एस की रिएक्शन तो हो ही नहीं रही ना, तो जो यू, यू बन गया ये अनवांटेड था, ये हमारे लिए अनडिजायर्ड था। अब मैं इसको यहीं पर लीव कर दूँगा, लेकिन अब ए से आर जितना कन्वर्ट हो चुका, मेरा एम क्या है, आर से एस का कन्वर्जन हो, लेकिन यहाँ पर एक्टिवेशन एनर्जी 45 है। अगर एक्टिवेशन एनर्जी 45 है तो मुझे अब टेम्परेचर क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। तो लो टू हाई मतलब क्या हो जाएगा, इंक्रीजिंग टेम्परेचर प्रोफाइल। तो इंक्रीजिंग एक तो ये है, एक तो ये है, तो हमारा सी ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि यहाँ डिक्रीजिंग था, डी ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि यहाँ पर डिक्रीजिंग था। तो ए और बी में कुछ सही होगा। अब मैं अगर ऑप्शन से ही चेक करूँ तो कि प्लग फ्लो है यार, तो प्लग फ्लो है तो हाई कंसंट्रेशन होगा प्लग फ्लो के लिए। प्लग फ्लो में लो कब लेने लगे यार, नहीं लेते, तो हमारा ए ऑप्शन सही हो गया। ठीक है, अब आप बात करो सर, अनडिजायर्ड प्रोडक्ट था यू, आर तो इंटरमीडिएट था, एस डिजायर्ड था, अगर आर नहीं बनेगा तो एस कैसे बनेगा, मतलब एस बनाने के लिए आर हमारा क्या हो गया, डिजायर्ड हो गया। एस डिजायर्ड है तो आर भी डिजायर्ड हो गया, आर नहीं बनेगा तो एस कैसे बना लोगे बेटा, तो एस के लिए आर डिजायर्ड हो गया, अगर आर डिजायर्ड है तो यू अनडिजायर्ड है। अब बेटा ये डिजायर्ड है और ये अनडिजायर्ड है, इसका ऑर्डर 3 है, इसका ऑर्डर 1 है, तो मैं क्या बोलूँगा, N one greater than N two, और उसके केस में हाई कंसंट्रेशन आप ए मेंटेन करते हैं, तो यहाँ से हमारा ऑप्शन आ गया ए। अब कोई डाउट है तो पूछ लो, अभी कोई डाउट है क्या, अभी कोई डाउट है क्या, जल्दी से बताओ और पूछ लो। ठीक है, क्लियर क्लियर, ओके गुड। चलो अब यहाँ पर कुछ चेंज करें क्या, यहाँ पर कुछ चेंज करें, सुनना। चलो यहाँ पर चेंज करते हैं, यहाँ पर बेटा हम चेंज करते हैं, यहाँ पर हमारा रिएक्शन यही है, A to R and R to S, और ये है ए टू you. ठीक है, ये सारी कंडीशन वही है जो गिवन था, ये भी, ये फर्स्ट ऑर्डर, ये भी फर्स्ट ऑर्डर, ये थर्ड ऑर्डर, इसका 25, इसका 35 और इसका 45, ये एक्टिवेशन एनर्जी हो गई। अब मैं बोलूं बेटा डिजायर प्रोडक्ट आर है, मैं अब बोल रहा हूँ डिजायर प्रोडक्ट आर है, अब बताओ क्या करेंगे, डिजायर प्रोडक्ट आर है, अब बताओ क्या करेंगे, जल्दी से, जल्दी से रिप्लाई करो, जल्दी से रिप्लाई करो। हाँ निशा पूछो बेटा क्या डाउट है, निशा पूछो क्या डाउट है, और बाकी लोग जल्दी से मुझे रिप्लाई करें। डिजायर प्रोडक्ट आर है, for the desire product of R what should be conditions for temperature, concentration and reactor. अ, एक बार बेटा कॉपी पेस्ट करोगे क्या, ऊपर मैं देखा नहीं, चलो एक बार मैं चेक कर लेता हूं।
सर अगर एक ऑप्शन में इंक्रीजिंग के साथ साथ हाई टेम्परेचर भी होता तब एस डिजायर्ड के लिए हाई टेम्परेचर मेंटेन वाला ऑप्शन रखेंगे या इंक्रीजिंग प्रोफाइल वाला? बेटा इंक्रीजिंग ही रखना पड़ेगा। सोचो ना निशा, अगर बेटा आपने हाई मेंटेन कर दिया तो ए से यू का फॉर्मेशन ज्यादा नहीं हो जाएगा? सोचो ना आप, अगर आपने हाई ही मेंटेन कर दिया, मैं इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग की बात ना करूं, आप क्या बोल रहे हो कि सर अगर एक में हाई हो जाता कि हाई टेम्परेचर, अगर आपने हाई टेम्परेचर मेंटेन कर दिया ना तो ए से यू का फॉर्मेशन हो जाएगा, और ये तो हमारा अनडिजायर्ड है बेटा, तो मैं क्यों हाई मेंटेन करूंगा, मैं लो टू हाई करूंगा, तो इंक्रीजिंग ही सही होगा, ठीक है ना। चलिए, अच्छा आप बहुत से बच्चे बोल रहे हैं लो टेम्परेचर, अच्छा कांस्टेंट लो टेम्परेचर, हाँ low temperature small PFR high concentration. चलो सुनो सुनो, अब बेटा एस तो हमारा डिजायर्ड है ही नहीं, हमारा आर डिजायर्ड है। मैं चाहूंगा ये वाली रिएक्शन ना हो, मैं चाहूंगा ये वाली रिएक्शन ना हो, मैं क्या चाहूंगा ना ये वाली रिएक्शन हो ना ये रिएक्शन हो, ठीक है। हम क्या करेंगे, लो टेम्परेचर मेंटेन करेंगे और उसको कांस्टेंट कर देंगे। हाई क्यों करूंगा यार, हाई करूंगा तो ये बन जाएगा, हाई करूंगा तो आर से एस बनने लगेगा। और अगर आप चाहो लो मेंटेन करो, या आप चाहो तो लो के साथ और डिक्रीज कर दो, मतलब पहले जो टेम्परेचर मेंटेन किया और एक बार ए से आर की रिएक्शन स्टार्ट हो गई, उसके बाद, उसके बाद फिर आपको टेम्परेचर इंक्रीज तो करना ही नहीं है। और अगर ए टू are की रिएक्शन स्टार्ट हो गई तो आप टेम्परेचर डिक्रीज कर सकते हो, आप टेम्परेचर डिक्रीज कर सकते हो। उसका फायदा क्या होगा, आर से एस एक भी नहीं बनेगा, और डिक्रीज कर देंगे तो ए से यू बनने में और ज्यादा टाइम लग जाएगा। लेकिन पहली बार उतना टेम्परेचर मेंटेन करना पड़ेगा कि ए से आर का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाए। मैंने आपको बताया है जब एक्टिवेशन एनर्जी पढ़ाई है, मैंने आपको बताया जब रेट कांस्टेंट थ्योरी पढ़ाया है कि एक बार अगर रिएक्शन इनिशिएट हो गई और उस रिएक्शन को उतनी एक्टिवेशन एनर्जी मिल गई कि रिएक्शन स्टार्ट हो जाए, उसके बाद रिएक्शन आगे कंटिन्यू होती रहेगी। तो एक बार आप इसको क्या करिए, स्टार्ट कर दीजिए लो टेम्परेचर मेंटेन करके, और उसके बाद फिर आप चाहें तो टेम्परेचर आप डिक्रीज कर सकते हैं या लो टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं, बट इंक्रीजिंग नहीं करना, हाई नहीं करना, ठीक है। अब कंसंट्रेशन वाली बात बेटा ये तो बनाना ही नहीं है तो इसको तो भूल ही जाओ। अब इन दोनों का जो हमारा, अ, ऑर्डर है वो सेम है, तो हमारा इंडिपेंडेंट ऑफ कंसंट्रेशन हो जाएगा। लेकिन अगर पीएफआर यूज कर रहे हैं तो आप हाई कंसंट्रेशन मेंटेन करिए, लेकिन हाई कंसंट्रेशन से ए से आर का फॉर्मेशन होगा, ए से यू का फॉर्मेशन हम नहीं होने देंगे, क्योंकि हम उतना टेम्परेचर मेंटेन ही नहीं होने देंगे, ठीक है। तो आप ऐसा बोल सकते हो कि अगर पीएफआर में रिएक्शन हो रही है, अगर पीएफआर में रिएक्शन हो रही है तो हाई कंसंट्रेशन तो रखेंगे, बट लो टेम्परेचर या डिक्रीजिंग प्रोफाइल रखेंगे फ्रॉम द लो टेम्परेचर, ठीक है। चलिए लो टेम्परेचर एंड कांस्टेंट कह सकते हो या low temperature and decreasing profile, ये ज्यादा बेटर ऑप्शन होगा। लेकिन डिक्रीजिंग का मतलब इतना नहीं कर देना कि ये वाली रिएक्शन ही ना होने दो। ए टू आर होना है, फीलिंग समझो मेरी, ए टू आर होना है लेकिन are to S और ए टू you नहीं होना है। तो हाई कंसंट्रेशन रखो और ए से आर का मैक्सिमम कन्वर्जन करो। चलो ठीक है। अच्छा बेटा, अगर, अगर अब मैं यहां पर चेंज करूं, अब चलिए हम थोड़ा सा चेंज करते हैं और यहां पर जो हमारा यू है ये डिजायर्ड प्रोडक्ट है। अब क्या करेंगे, अगर यू है ये डिजायर्ड प्रोडक्ट है तो क्या करेंगे सर, 45 टू मैक्सिमम है ना, if S is desired, sir 45 तो मैक्सिमम नहीं बेटा, सीधे हाई टेम्परेचर नहीं रख सकते। निशा समझो, फीलिंग समझो, सुनना मैंने क्या बोला, आपका डाउट एकदम क्लियर कर देता हूं बेटा। बाकी लोग आप लोग उसका आप आंसर दो, अगर you desire product है, बाकी निशा आप इधर ध्यान दो। मैंने क्या बोला बेटा कि अगर ए टू आर हमारा 25 एक्टिवेशन एनर्जी, हाँ आप बोल रहे हो सर एस का मैक्सिमम 45 है, लेकिन अगर बेटा आप स्टार्टिंग में ही हाई टेम्परेचर मेंटेन कर दिए तो ए से आर तो बनेगा, तेजी से बनेगा, लेकिन ए से यू भी बनेगा ना, और मैं नहीं चाहता यू बने, यू बन जाएगा तो ये you undesired product है, यू मैं नहीं चाहता बने, इसलिए पहले लो टेम्परेचर मेंटेन करो। सुनो, पहले लो टेम्परेचर मेंटेन करो, ए से आर का फॉर्मेशन होने दो, और ए से एस का फॉर्मेशन होने में टाइम लगेगा, तब तक ए का मैक्सिमम कन्वर्जन are में हो जाएगा, उसके बाद धीरे धीरे इंक्रीज करो। यू तो नहीं बनने दिया हमने, और जब ए खत्म हो गया वहां पर पी एफ आर यूज कर रहे हो, जैसे जैसे आगे मूव करेंगे, जैसे सुनना सुनना बेटा, ये हम बात कर रहे हैं पी एफ आर की, हम बात कर रहे हैं पी एफ आर की। अब पी एफ आर में यहां पर हाई कंसंट्रेशन था ना, जैसे जैसे आगे मूव करेंगे सीए की वैल्यू डिक्रीज करेगी, लेकिन जैसे जैसे आगे मूव करेंगे टेम्परेचर की वैल्यू इंक्रीज करिए आप, और टेम्परेचर की वैल्यू अगर आपने इंक्रीज किया तो ये सीए जो कन्वर्जन हो रहा होगा, ये डिक्रीज हो रहा होगा, वो किसमें, आर में हो रहा होगा, यू में नहीं होगा, क्योंकि हमने यहां पर टेम्परेचर लो रखा है, यहां पर टेम्परेचर लो है, ठीक है। तो मैक्सिमम ए किसमें, आर में कन्वर्ट हो जाएगा, और जब एक बार आर में कन्वर्ट हो गया, ए का कंसंट्रेशन यहां पर आगे आते आते डिक्रीज हो गया, अब मैं क्या चाहिए, थोड़ा बहुत यू बन गया होगा, उसको आप चेंज नहीं कर सकते, लेकिन अब आर का एम क्या था, एस में मैक्सिमम हो, तो that means अब मुझे इसकी एक्टिवेशन एनर्जी ज्यादा चाहिए are to S की, तो अब तो मुझे टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा ना, तो लो टू हाई रखिए। अगर आपने हाई कर दिया ना तो ए से आर तो बनेगा, लेकिन यू भी ज्यादा बन जाएगा। अब आर यार कितना आपने हाई कर दिया, आर से चलो 100% कन्वर्जन कर लिया आपने एस में, ठीक है, लेकिन ए से जो यू बन गया उसका क्या करोगे फिर आप, तो इसलिए लो टू हाई। आप क्लियर है क्या? चलो अब बाकी मैं वापस आ जाता हूं उस, उस वाले में।
अगर बेटा यू हमारा डिजायर प्रोडक्ट है, सुनना, अगर यू हमारा डिजायर प्रोडक्ट है तो क्या हो जाएगा? आ, सर कुछ नहीं कर सकते, आर तो बनेगा ही, सही है, कुछ नहीं कर सकते। अब सुनना, अब मैं एक्सप्लेन करता हूं, सुनिएगा बेटा। अब हम क्या कर सकते हैं, अगर बेटा 35 इसकी एक्टिवेशन एनर्जी है और यू हमारा, यू हमारा डिजायर प्रोडक्ट है, तो बेटा ए से आर को बनने से तो हम रोक नहीं सकते, रोक ही नहीं सकते। और अगर you desire product है तो क्या ही फर्क पड़ता है, चाहे आर बन जाए यार, चाहे एस बन जाए। तो मैं क्या करूंगा, एकदम हाई टेम्परेचर मेंटेन करूं। क्यों? ए जितनी देर तक वहां प्रेजेंट है उससे आर, उससे आर बनेगा, लेकिन हाई टेम्परेचर मेंटेन करेंगे तो यू भी बनेगा। हम आर को रोक नहीं सकते, लेकिन हाई टेम्परेचर मेंटेन करके ए से यू का मैक्सिमम कन्वर्जन कर सकते हैं, क्योंकि जिसकी एक्टिवेशन एनर्जी हाई होती है और हाई टेम्परेचर मेंटेन करते हैं तो उसका रेट फास्ट हो जाता है। तो इस वाली रिएक्शन के कंपैरिजन इस वाली रिएक्शन का रेट हाई हो जाएगा, क्योंकि इसके के की वैल्यू हाई हो जाएगी as compare to this reaction, और इसके के की वैल्यू हाई होगी तो इसका फॉर्मेशन पहले के कंपैरिजन थोड़ा ज्यादा होगा। तो मैं बोलूंगा कि हमें मेंटेन करना है हाई टेम्परेचर, मेंटेन करना होगा हाई टेम्परेचर। ठीक है, क्लियर है? क्लियर हो गया? चलो ठीक है। अब यहां पर कोई डाउट? हाँ ठीक, बस यही एक मेरी फीलिंग होती है जब बच्चे यही बोलते हैं, हाँ कोई भी डाउट है ना वो भी क्लियर हो जाए, यस अब क्लियर है, तो मतलब कोई डाउट वाला चांस ही नहीं होना चाहिए। ये क्लियर एकदम, ये क्लियर एकदम। सर अगर आर और एस बनेगा तो यू के लिए यील्ड पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अरे ऋतिक अभी यील्ड में क्यों भाग रहे हो, रुको अभी selectivity में रहो। यील्ड और selectivity दोनों एक ही चीज है, बस यील्ड की वैल्यू 0 से 1 के बीच होती है और selectivity की जो वैल्यू होती है वो हमारा जितना मैक्सिमम कर पाए बस वो एम होता है, और दोनों का एम एक ही है, डिजायर प्रोडक्ट का मैक्सिमम फॉर्मेशन। बस दोनों का एम एक ही है, डिजायर प्रोडक्ट का मैक्सिमम फॉर्मेशन, बस, है ना। अभी कल यील्ड पढ़ाऊंगा तो वहां बताऊंगा पूरा। बट सर आर बनेगा तो हाई टेम्परेचर है तो एस भी बनेगा। बेटा बनने दो, चाहे आर बने चाहे एस बने, मुझे क्या फर्क पड़ता है यार। मेरा एम तो यू बनाना था ना, सुनो ना, मेरा एम you बनाना था, you desired था, you desired था, तो बेटा हम आर को रोक नहीं सकते। अब आर भी अनडिजायर्ड है, एस भी अनडिजायर्ड है, मुझे क्या फर्क पड़ता है चाहे आर बन जाए चाहे एस बन जाए। मेरा एम क्या था, यू बनाना। तो इस यू को बनाने के लिए जो भी फेवरेबल कंडीशन होंगी वो लगाएंगे ना। मैं इनकी केयर क्यों कर रहा हूं कि आर बन रहा है कि एस बन रहा है, मैं क्यों ही केयर कर रहा हूं आर और एस की, मुझे केयर किसकी करनी है, सिर्फ यू की। तो यू के लिए मैं क्या करूं, यू के लिए मैं क्या करूं, जान दे दूं, दे देंगे, कैसे, टेम्परेचर हाई मेंटेन करके, बस, है ना। आर बन जाए यार, मुझे आर से मतलब ही नहीं है, मर जाओ तुम, मुझे नहीं मतलब, एस से मतलब ही नहीं है यार, तुम आर बन जाओ एस बन जाओ, जिंदा रहो मर जाओ, मुझे मतलब नहीं है। मुझे मतलब किससे, यू से। यू मेरा सफर है, यू मेरा हम सफर है, यू को बनाएंगे तो इसके लिए जो भी कंडीशन हो पाएगी वो लगाएंगे, और इसके बनने के लिए मैं क्या करूंगा, हाई टेम्परेचर मेंटेन कर दूंगा। ठीक सर, एग्जिट फर्स्ट करें तो बेटा एग्जिट फर्स्ट करके भी क्या कर लेंगे, ठीक है, एग्जिट फर्स्ट करके भी क्या कर लेंगे हम। अगर एग्जिट फर्स्ट करोगे तो आर से एस नहीं बनेगा, चलो इतना ही तो होगा ना, आर से एस नहीं बनेगा तो यार आर बन जाए या एस बन जाए क्या मतलब है, लेकिन मेरा एम क्या है, ए से यू बने ना यार, मैं you desired product बोल रहा हूं। सुनो वो क्वेश्चन नहीं है जो दिख रहा है आपको, मैंने क्वेश्चन चेंज किया है, you desired product है तो यू के बनाने के लिए, यू के बनाने के लिए मैं क्या करूंगा, हाई टेम्परेचर मेंटेन कर दूंगा। अब क्लियर होना चाहिए, अब क्लियर होना चाहिए। जब तक एस के पास पहुंचेंगे तब तक ए निपट जाएगा, बिल्कुल सही है। जब तक एस के पास पहुंचेंगे तब तक ए का मैक्सिमम कन्वर्जन हो जाएगा। अब मैक्सिमम कन्वर्जन मैं आर में नहीं करना चाहता, मैं एस में करना चाह, सॉरी are में नहीं करना चाहता, मैं यू में करना चाहता हूं, इसलिए हाई टेम्परेचर प्रोफाइल। अगर हाई टेम्परेचर प्रोफाइल का अभी कोई डाउट हो तो बोलो, मैं एक बार फिर ग्राफ बना के पूरा समझा दूं। हाई टू लो नहीं होगा है ना, नहीं बेटा, बस हाई, बस हाई, ठीक है, हाई एक बार हाई रखो और यार फिर बनने दो ना एस, बनने दो यू, कोई फर्क नहीं पड़ता। हाई मेंटेन करिए, ए टू you बनाइए। अगर आपने किसी भी टाइम पे जहां पर ए प्रेजेंट है लो कर दिया ना, तो फिर ए से आर ज्यादा बनने लगेगा, ए से यू कम बनने लगेगा बेटा। और हाई का मतलब ये नहीं है कि जितनी मर्जी आप 500 डिग्री सेल्सियस कर दो, 1000 डिग्री सेल्सियस। हाई का मतलब ये होता है जिससे कि हमारा ये वाला रिएक्शन एक प्रॉपर फॉर्म में, बेस्ट फॉर्म में मूव करने लगे। इसका ये मतलब नहीं है, मैं थोड़ा सा चेंज की बात करता हूं यार, मैंने ये नहीं बोला, सुनना ना, सुनो ना, मैंने ये नहीं बोला कि अगर हमारा इतना, अगर ऐसे है तो यहां से सीधे यहां कर दो, इतना चेंज नहीं करना यार, थोड़ा सा चेंज करना है, थोड़ा हाई करना है, थोड़ा लो करना होता है, है ना। हाँ बेटा, आर और एस जो हमारा इंप्योरिटी नहीं, इंप्योरिटी मत बोलो, अनडिजायर्ड प्रोडक्ट बोलो, है ना। वो हम लोग उसे फिर आगे सेपरेट कर लेंगे, सेपरेट कर लेंगे। और आर और एस अनडिजायर्ड ही है, आप इंप्योरिटी के फॉर्म, इंप्योरिटी के फॉर्म में भी बोल सकते हो, लेकिन आर और एस जो है हमारा वो नहीं चाहिए था हमें, तो वो नहीं चाहिए। हमारा एम क्या है, you maximum है। चलो आप कोई, आप कोई डाउट नहीं सर, सुपर क्लियर, ठीक है। चलो आगे मूव करें, अब आगे मूव करें। अच्छा इसमें कुछ और भी चेंज कर सकते हैं क्या, इसमें कुछ और भी चेंज कर सकते हैं क्या कुछ? चलो कुछ ऑर्डर चेंज करके देखें, सुनो कुछ ऑर्डर चेंज करके देखते हैं। अरे जितने केस बन सकते हो करते हैं यार, है ना। मुझे भी, मुझे भी बस इसमें मजा आता है कि किस तरह से कैसे कैसे चेंज करें और गेट वाले किस लेवल का सोच के क्वेश्चन दे सकते हैं। और एक रियलिटी बताऊं बेटा आपको, आपके कॉन्सेप्ट तब ज्यादा क्लियर होते हैं जब आप किसी को पढ़ाने लगते हो, मेरे भी और आपके भी। अगर आप किसी को पढ़ाओगे ना तो आपके कॉन्सेप्ट ज्यादा क्लियर होंगे, और जब आप क्वेश्चन डिजाइन करना सीख जाओगे ना तो आपका लेवल जो होगा ना सोचने का, फील करने का, वो एक नेक्स्ट लेवल पे होता है। तो कई बार आप खुद सोचिए, मेरा हमेशा एम क्या होता है, बच्चे को एक क्वेश्चन दो और आप ये मत सोचो सर इसमें आपने मुझे 50 क्वेश्चन नहीं दिए, एक ही क्वेश्चन दिया है। आप उसी क्वेश्चन को चेंज करके देखो, क्या क्या चेंज कर सकते हो, टेम्परेचर, प्रेशर, कंसंट्रेशन, ऑर्डर, जो जो चेंज कर सकते हो वो चेंज करके देखो, उसमें और कुछ कंडीशन अप्लाई करो, कुछ कंडीशन हटाओ और देखो कितने तरह के क्वेश्चन आप डिजाइन करके उसको सोच सकते हो। कभी भी क्वेश्चन पढ़िए ना, क्वेश्चन कोई भी थ्योरी पढ़िए ना, तो थ्योरी पढ़ के ये नहीं चलो आगे निकल गए, थ्योरी पढ़ के हमेशा ये रियलाइज किया करो कि अगर इस थ्योरी से इंटरव्यू में मुझसे कुछ क्वेश्चन पूछा गया, GATE में क्वेश्चन पूछा गया, क्वेश्चन कैसे बन सकता है, क्या पूछ सकता है। अगर जिस दिन आपने इस लेवल से पढ़ना स्टार्ट कर दिया ना, उस दिन से मान लो सारे क्वेश्चन के जो भी डाउट होंगे, जो भी चीजें होंगी ना, वो सारे खत्म, एकदम सब कुछ क्लियर। तो इस तरह से पढ़ा करो, ठीक है। चलो इसमें क्या चेंज कर सकते हैं देखते हैं, मुझे नहीं पता क्या कर सकते हैं बट करते हैं, कुछ होगा चेंज, देखेंगे। A to R, A to U और are to S, ठीक है। चलो अभी मैं सिर्फ ऑर्डर की बात कर रहा हूं। इसका ऑर्डर है टू, इसका ऑर्डर है वन, इसका ऑर्डर है थ्री, इसका ऑर्डर है टू, इसका ऑर्डर है वन, इसका ऑर्डर है थ्री। चलो एस हमारा डिजायर प्रोडक्ट है। सुनते जाओ, अब मैं जल्दी जल्दी एक्सप्लेन करता जा रहा हूं। सर आपके अलग अलग, हाँ जितना मैं केस लूंगा ना, मैं इसीलिए ये सारी चीजें ट्रिक यूज करता हूं ना यार, ताकि आप मैक्सिमम, मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता सर आपने अभी तक दो ही क्वेश्चन कराए हैं, सेशन एंड होने वाला है यार, दो नहीं दसियों क्वेश्चन हो गए। जिस दिन आपका दिमाग खुल गया ना, क्या ही फर्क पड़ता है, बाकी क्वेश्चन मैं दिखाऊंगा ना आप आंसर बता देंगे, तो इससे फर्क नहीं पड़ता। जितनी कंडीशन चेंज कर सकते हो उतनी करके देख लीजिए, वो इंपॉर्टेंट है, वो फीलिंग इंपॉर्टेंट है। सुनिए, चलिए, हाँ देखिएगा, A to R, R to S, A to U, यहां पर मैंने ऑर्डर किया वन, यहां पर ऑर्डर किया टू, यहां पर ऑर्डर किया थ्री, बिना कुछ सोचे। अभी मुझे ये तो पता नहीं डिजायर्ड क्या है। अगर डिजायर्ड है यू तो मैं कंसंट्रेशन मेंटेन करूंगा लो, क्यों? N one is greater than N two, लेकिन डिजायर्ड है हमारा ये, तो ये एन वन हो जाएगा, ये एन टू हो जाएगा, N one is less than N two, low temperature, low concentration, ठीक है। सुनिएगा सर आप बताइए, हाँ, चलिए सुनिएगा, मैंने क्या बोला बेटा, अगर यू, अब सुनना, अब सिर्फ सुनते जाओ, रियलाइज करते जाओ, कहीं कोई डाउट है तो पूछते जाना। सुनना, हाई कंसंट्रेशन ऑफ आर, सुनो सुनो, अगर you desired है, you desired है, ये हमने दे दिया। अभी मैं एक्टिवेशन एनर्जी की बात नहीं कर रहा हूं, टेम्परेचर वाला पार्ट मैंने छोड़ दिया, सिर्फ मैं बात कर रहा हूं कंसंट्रेशन के टर्म में। ये फीलिंग स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी वाली फीलिंग स्ट्रॉन्ग कर ली, टेम्परेचर वाली स्ट्रॉन्ग कर ली क्वेश्चन नंबर वन से। यहां पर हम स्ट्रॉन्ग करते हैं किसकी, हाई कंसंट्रेशन और रिएक्टर की फीलिंग। सुनिएगा, अगर यहां पर यू है और ये आर ये एस और you desire product है, ऑर्डर हमारा ये वन टू थ्री है, you desire product है, मैं लो टेम्परेचर मेंटेन करूंगा और लो टेम्परेचर मेंटेन करूंगा, सॉरी लो कंसंट्रेशन मेंटेन करूंगा। अगर लो कंसंट्रेशन मेंटेन करूंगा इसका मतलब ये हो गया मैं रिएक्शन को सीएसटीआर में कराऊंगा, एमएफआर में कराऊंगा। अगर लो कंसंट्रेशन मेंटेन करना है तो अगर हमारा गैसियस स्पेस रिएक्शन है तो प्रेशर मिनिमम कर दूंगा, कम कर दूंगा। अगर हमारा लो कंसंट्रेशन मेंटेन करना है इनर्ट को ऐड कर दूंगा, लेकिन हमारा कंसंट्रेशन लो मेंटेन करना है तो that means वहां पर हम क्या करेंगे, इस केस में you desired है तो low concentration of A, add inert, low pressure, use MFR for the maximum production of R. It is clear और नॉट? यस बेटा, एडिंग इनर्ट्स, कंसंट्रेशन लो करना है, सारी चीजें, सारी चीजें समझो ना। मैंने क्या बोला? Add the inerts in the feed, uh, to the feed. Second, maintain low pressure. मैंने थर्ड क्या बोला? मेंटेन, मेंटेन हाई कन्वर्जन। और नेक्स्ट क्या बोला? Use MFR. क्लियर हुआ या नहीं? हाई एक्सए, हाँ बेटा सही है, सही है शुभम, शुभम हाई, हाई एक्सए, ठीक, एकदम क्लियर। चलो अब बेटा आर डिजायर्ड है, अब बेटा आर डिजायर्ड है, सुनना, आर डिजायर्ड है। अब, अब हमारा जो अनडिजायर्ड हुआ वो यू हुआ, एस नहीं। एस भी अनडिजायर्ड है, मैं नहीं चाहूँगा एस बने, मैं चाहूँगा सिर्फ आर बने। तो अभी मेन ए से हमारा क्या क्या बन रहा है, यू और आर। तो अभी हमारा अगर मैं इतनी रिएक्शन की बात करूँ, कितनी, सिर्फ इतनी रिएक्शन की बात करूँ, तो हमारे लिए अभी अनडिजायर्ड क्या है, यू, और डिजायर्ड क्या है, आर। आर डिजायर्ड की बात करूँ, अनडिजायर्ड है यू, आर डिजायर्ड है, और इसका, इसका ऑर्डर वन, इसका ऑर्डर टू। मैं क्या करूँगा, high concentration, remove the inerts, low conversion, use PFR. It is clear और नॉट? इतना बस बोलो अभी, it is clear और not? For R high concentration and use PFR. Ritwik मुझसे एक स्टेप आगे मूव कर रहे हो, हाँ चलो बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। ठीक है, सही है, सही है, सही है। High concentration, high flow rate गलत कर दिया बेटा, क्यों फ्लो रेट हाई करेंगे रमावत बेटा? फ्लो रेट क्यों हाई करेंगे? फ्लो रेट की हम बात नहीं कर रहे, हम फ्लो रेट की अभी बात नहीं कर रहे। फ्लो रेट हाई मेंटेन नहीं करना भी, ठीक है। अगर हाई मेंटेन कर दिया तो जो कंसंट्रेशन हो जाएगा वो, वो उतना प्रॉपर रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा, ठीक है। अब फिर अगर हाई फ्लो रेट मेंटेन करेंगे तो वहाँ मुझे फिर रिएक्टर की लेंथ के बारे में बात करनी पड़ेगी, लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं किसकी, हाई, हाई, अ, अ, कंसंट्रेशन की बात कर रहे हैं, पीएफआर की। तो फिर अगर हाई कर रहे हो ना तो उसके बेसिस पे हम जो वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट है वो हमारा अभी फेवरेबल कंडीशन का पार्ट नहीं है, हमारा अभी फेवरेबल कंडीशन का पार्ट सिर्फ कंसंट्रेशन है। हाई कंसंट्रेशन कैसे होगा, बगल में एस भी तो है। अरे बेटा मैंने बोला अभी सिर्फ इतने की बात करो, अभी सिर्फ इतने की बात करो, ठीक। हाँ रमावत, जो आपने हाई फ्लो रेट बोला है मैं समझ गया किस लिए बोला है, ओवरऑल कंसीडर कर लिया आपने, ठीक है, और सही है। अगर बेटा एस भी है अभी रिएक्शन में, अब मैं ओवरऑल की बात कर रहा हूं, सुनना, एस भी है, अब मैं क्या करूँ, हाई तो मेंटेन करना पड़ेगा, लो मेंटेन करेंगे तो यू ज्यादा बन जाएगा, हाई मेंटेन करेंगे आर बनेगा, लेकिन मैं आर से एस नहीं बनने देना चाहता, तो फ्लो रेट को क्या करिए, हाई करिए या रिएक्टर की लेंथ को कम कर दीजिए। सही था रमावत आपका, ठीक है, क्लियर।
बस ये इंपॉर्टेंट है यार, छोटी छोटी चीजें हैं और यहाँ से हम जो चीजें सीख लेंगे ना वो लाइफ में कभी आप भूलोगे नहीं, ये गारंटी है मेरी। और जब कभी आपको रिएक्टर डिजाइन करने को मिला, कभी इंडस्ट्री में गए आप और वहां पर आप कर रहे होगे ना, तो रह रह के मेरी याद आएगी कि सर ने सही बताया था यार, आज वो सारी चीजें यूज हो रही हैं, आज वो चीजें हम कर रहे हैं, क्योंकि मैंने तो किया है ना ये सारी चीजें, तो इसलिए मुझे पता है। तो याद आएगी आपकी, ठीक है, और तब आपको लगेगा कि यार सही चीज पढ़े थे। बुक से कभी भी ये सारी चीजें ना आप रियलाइज नहीं कर पाओगे, इसलिए मैं बोलता हूं फीलिंग इंपॉर्टेंट है। चलिए तो इतना क्लियर। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं यार, बहुत चेंज कर लिया ना, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। सुनो, देख लो ये वाला, देख लो ये वाला, for a liquid phase reaction CVRS हो गया, for a liquid phase reaction CVRS हो गया, डीकंपोजिशन ऑफ ए, मैं तो वही चाहता हूं यार कि डीकंपोजिशन ऑफ ए हो ताकि रिएक्शन हो, ठीक है, is given by कुछ ऐसा दिया है, ठीक, एकदम ये क्लियर होगा। मैं थोड़ा सा और जूम कर दूं क्योंकि इतने में ही मैं पूरा आपको समझा दूंगा, सुनेगा। अब यहां पर क्या कह रहा है, सी ए नॉट इज दिस, ठीक है, 1 मोल पर लीटर ले लिया। What will be the maximum selectivity of Y, Y क्या था, ये डिजायर प्रोडक्ट हो गया, ये maximum selectivity, maximum selectivity of Y का मतलब हो गया कि Y is the desired product, Y is the desired product. और वाई अगर डिजायर्ड है और पूछ रहा है ऑप्टिमम कंसंट्रेशन ऑफ ए, ठीक है, ठीक है यार, ऑप्टिमम अभी उसको छोड़ देते हैं, हम मैक्सिमम selectivity की बात करते हैं। और मैक्सिमम selectivity के लिए चलो यहां पर देख लेते हैं, इस वाली रिएक्शन का ऑर्डर क्या है, जीरो, क्योंकि ये है C A to the power zero. इस वाली रिएक्शन का ऑर्डर क्या है, जीरो, तो एन की वैल्यू कितनी है बेटा, जीरो। इस वाली reaction C A to the power one, इस वाली रिएक्शन का ऑर्डर क्या है, वन। इस वाली रिएक्शन का ऑर्डर क्या है बेटा, टू, ठीक है। हमारे लिए, हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, वाई। वाई के लिए ऑर्डर है वन। अब सुनना सुनना, सी ए नॉट तो उन्होंने फिक्स कर दिया कि इतना है, ये ऑप्टिमम कंडीशन पर इतना है, इन्होंने ये फिक्स कर दिया। अब मैक्सिमम selectivity ऑफ वाई के लिए व्हाट विल बी, अच्छा ये पूरा कैलकुलेट करना पड़ेगा, पूरा कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है, कि what will be the maximum selectivity of R. तो चलो निकाल लेते हैं, S R by S equal to, सुनेगा, S R by S equal to, rate के टर्म में दिया है, ठीक है, तो रेट के टर्म में क्या हो जाएगा, अब यहां पर क्या है, एक्स वाई जेड, सुनते जाना बेटा, अब यहां पर क्या है, एक्स वाई जेड, तो हम क्या लिखे, एस वाई बाई और क्या क्या, वाई बाई क्या क्या, एक्स और जेड अनडिजायर्ड है, तो एक्स प्लस जेड इतना हो जाएगा, is equal to X Y का रेट क्या है, वाई का रेट है ये, तो R Y upon R X plus आर जेड इतना हो जाएगा, is equal to, is equal to. अच्छा आर वाई कितना था बेटा, चलो इतना था, मैं इसको ऐसा मान लूं क्या, बाद में ये वैल्यू पुट कर दूंगा बेटा। मैंने मान लिया कि के वन इक्वल टू कितना है zero point zero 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 one, तो यहां से हमारा ये इसका जो रेट होगा आर एक्स इक्वल टू वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा बेटा के वन। ठीक है, सुनना मैंने क्या बोला, ये जो वैल्यू दी है ना मैंने इनको के वन के टू के थ्री मान लिया, इसको मान लिया के टू, तो के टू कितना हो जाएगा zero point zero zero one five और के थ्री कितना हो जाएगा zero point zero zero eight. ठीक है, और यहां से मैंने क्या माना आर एक्स आर वाई क्या हो जाएगा के टू सी ए, और आर जेड क्या हो जाएगा बेटा के थ्री सी ए स्क्वायर, इतना। अब चलो यहां पर वैल्यू पुट कर दूं क्या, आर वाई, आर वाई है के टू सी ए अपॉन ये क्या है हमारा के वन प्लस आर जेड क्या है हमारा के थ्री सी ए स्क्वायर। चलिए ये आ गया बेटा, सुनिएगा, हाँ लो कंसंट्रेशन, अरे बेटा कंसंट्रेशन ऑलरेडी गिवन है, ठीक है, अब उसके लिए अभी हमें निकालना है, आगे सॉल्व करते हैं। Optimum concentration of A, optimum concentration of A मतलब जो भी हमारी ये इक्वेशन बनी है एस की, ऑप्टिमम कंडीशन के लिए हम क्या करते हैं dy by D x को कर देते हैं जीरो। ये y equal to function of C A, सुनना बेटा सुनना, फीलिंग सुनना बस, y equal to function of क्या है x, तो हम लोग क्या बोलते हैं dy by D x को इक्वल टू कर दीजिए जीरो, और वहां से सॉल्व करके x की जो भी वैल्यू आएंगी वो ऑप्टिमम वैल्यू को रिप्रेजेंट करेंगी, आइदर फॉर मैक्सिमा और फॉर मिनिमा, यही होता है ना हमारा। तो मैंने यहां पर क्या बोला, ये s, y की जगह है s और x की जगह है सी ए। अगर मैं इस इक्वेशन को ds by D C A कर दूं और इसको डिफ्रेंशिएट कर दूं फर्स्ट बाई सेकंड करके और इक्वल टू जीरो कर दूं, सुनना बेटा मैंने क्या बोला, अगर मैं इस इक्वेशन को y equal to function of x तो dy by dx equal to zero करके ऑप्टिमम कंडीशन निकाल लेते हैं, तो यहां से ds by dca equal to zero करिए, मतलब इसको first by second, first by second से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं क्या, कर सकते हैं क्या, second into differentiation of first minus first into differentiation of second upon second का होल स्क्वायर, और वहां से उसको क्या करिए इक्वल टू जीरो, तो जो अपॉन में होगा वो पूरा जीरो और जो इधर पर होगा उसको सॉल्व करके सीए की वैल्यू निकाल लेंगे, वहां से सॉल्व करके सीए की वैल्यू निकाल लेंगे, निकाल पाएंगे या नहीं पहले ये बताओ, और सीए की जैसे वैल्यू आएगी वो सीए की वैल्यू वापस से यहां पुट करेंगे तो हमारी क्या आ जाएगी एस, और वही एस क्या होगी मैक्सिमम Selectivity. कर पाएंगे हां या ना, कर पाएंगे आप यस और नो, जल्दी से बताओ, बताओ बेटा, रिप्लाई करो।
यस यस यस, तो ठीक है, ठीक है, तो आप सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके मुझे आंसर बताएँगे और इसका आंसर कल आप मुझे बताइएगा, है ना, ठीक है, यस यस यस, हो जाएगा। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व करके मुझे कल आप आंसर बताइएगा और इसी वीडियो के कमेंट में आप मुझे रिप्लाई कर दीजिएगा कि सर ये आंसर आ रहा है, ठीक है। और मैं वेट करूँगा ट्वेल्व आवर्स का, कल आफ्टरनून में, कल आफ्टरनून में मैं इसका एग्जैक्ट आंसर जो है, क्या वैल्यू है, वो चीजें मैं आपको रिप्लाई कर दूँगा। क्लियर कर लेंगे। तो that means सिर्फ जरूरी नहीं है आपसे सिर्फ ऐसा पूछा जाए क्वेश्चन कि हाई कंसंट्रेशन रखना है, लो कंसंट्रेशन है, एक नया क्वेश्चन मिला और इस टाइप का क्वेश्चन भी हमसे पूछा जा सकता है। इस टाइप से क्वेश्चन आ सकता है, मैक्सिमम selectivity कितनी होगी, ठीक है, और एनएटी क्वेश्चन में पूछ ले दो नंबर का, आराम से सॉल्व करेंगे यार मस्त टाइप में, और उसको सॉल्व करके इक्वल टू जीरो करके वहाँ से हम निकाल लेंगे, निकाल लेंगे क्या ऑप्टिमम कंसंट्रेशन क्या होगा। अभी तो हमारा ये दे दिया है सी ए नॉट इतना है, ऑप्टिमम क्या होगा मैं वो निकाल लूँगा, ठीक है, और वो ऑप्टिमम सीए की वैल्यू वापस यहाँ पुट करके मैक्सिमम selectivity क्या होगा ये निकाल लेंगे। अगर बेटा सीए की वैल्यू एक ही आए, सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर हमारी यहाँ पर सीए की वैल्यू एक ही आए तो मुझे चेक करने की नीड नहीं, वो मैक्सिमम selectivity रिप्रेजेंट करेगा। लेकिन यदि सीए की वैल्यू एक से ज्यादा आ गई तो क्या करोगे, तो फिर मुझे सेकेंड डेरिवेटिव निकाल के D two Y by D X two निकालना पड़ेगा और वहाँ से निकालना पड़ेगा मुझे कि किस सीए की वैल्यू पर मिनिमम और किस सीए की वैल्यू पर मैक्सिमम, अ, वैल्यू रिप्रेजेंट करता है। मिनिमम मैक्सिमम पढ़े हो ना, वहाँ से हम कैलकुलेट करके निकालेंगे, सॉल्व करेंगे, तब हम लोग आंसर देंगे। बहुत सही गौरव, आंसर निकाल भी दिया आपने, ठीक है। तो चलो इस तरह से हम लोग कर लेंगे, ठीक है। अरे गुड गुड इति गौरव, आप लोगों का आंसर आ भी गया। चलो ठीक है, आप लोग कर लेंगे और मुझे उम्मीद है आराम से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। चलो अब आगे बात करें, आगे बात करें बेटा। बस अगर यहाँ से पूछ लेता, अगर हमारा यहाँ पर जेड डिजायर प्रोडक्ट होता तो हम लोग हाई कंसंट्रेशन मेंटेन करते, यूज पीएफआर करते। अगर हमारा एक्स डिजायर्ड होता, एक्स डिजायर्ड होता तो हम लोग क्या बोलते, लो कंसंट्रेशन एमएफआर यूज करते, इनर्ट को ऐड करते, ठीक है, क्लियर है। हम ये सारी कंडीशन लगाते हैं। लेकिन वाई के केस में, वाई के केस में मुझे नहीं पता मैं हाई रखूँ कि लो रखूँ, इसलिए हमने बात की ऑप्टिमम कंसंट्रेशन की। फीलिंग स्ट्रांग होनी चाहिए। अब क्लियर हुआ क्या? गुड, ठीक है। चलो फिर आगे बात करें, क्या आगे बात करें या यहीं स्टॉप करें, बताओ जल्दी से।
session end करूं या आगे कंटिन्यू रखूं? ठीक है, हो गया, हो गया, वेरी गुड। ठीक है, तो चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इसको। एक सिंपल सा, reactant R forms three product X Y and Z irreversibly as shown in figure. ठीक है, सुनेगा, गुड, वेरी गुड। ठीक है, अच्छा कुछ बोल रहे हैं एंड, कुछ बोल रहे हैं कंटिन्यू। ठीक, चलो ये क्वेश्चन करके फिर एंड करता हूं। ठीक है, हाँ सर दो क्वेश्चन और, बस ये क्वेश्चन करके एंड करता हूं, है ना। तो जिसका मन है एंड करें उनका भी मन का हो जाएगा, जिसका मन है कंटिन्यू करें तो एक क्वेश्चन भी हो गया, और जिनका मन है दो आगे कंटिन्यू करेंगे। कल मैं आपको बताऊंगा ऐप की क्लास के लिए, तो ऐप की क्लास में लेंगे, वो फ्री ऑफ कॉस्ट ही होंगी बेटा, ठीक है। और आप क्लास अटेंड करेंगे, न्यूमेरिकल पोर्शन वहां मूव करूंगा मैं और थ्योरेटिकल पोर्शन यहां मूव करेंगे, क्योंकि थ्योरी में, थ्योरी में फीलिंग, स्ट्रांग फीलिंग की नीड है हमें। तो मैं जब मतलब इस तरह से पढ़ाता हूं ना बोर्ड में, तो वो एक फीलिंग अलग ही होती है। और न्यूमेरिकल्स में हमें मैक्सिमम डेटा की नीड है, तो मैं आपको लिख लिख के पूरा सॉल्व करके बताऊंगा, तो वो न्यूमेरिकल पोर्शन करेंगे हम कहां पर, आ, ऐप में। तो ऐप की लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है, ऐप की लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप डाउनलोड करिए और आगे मूव करेंगे। शुभम स्टॉप करिए, मजा आ रहा है न्यूमेरिकल में। हाँ न्यूमेरिकल मैं आप लोगों के लिए ना डिजाइन कर रहा हूं इस टाइम पे, डेली दो तीन न्यूमेरिकल डिजाइन कर रहा हूं, गजब फॉर्म के न्यूमेरिकल। और कसम से कह रहा हूं, अगर बीस से पच्चीस न्यूमेरिकल वो कर लिए ना सीआरई के, अरे यार चाहे आईआईटी बॉम्बे हो, चाहे कानपुर हो, चाहे ऐसे बंगलौर हो, और चाहे कैम्ब्रिज से पेपर बन के आ जाए, सीआरई में फिर नहीं फंसा पाएंगे, है ना। चलो और सुनिए, नहीं सर यहां करिए बेटा, सारी तरह की फीलिंग इंपॉर्टेंट है, है ना। तो आ, फील करो, जब एक स्टेज से दूसरे स्टेज मूव करेंगे तभी तो हमें वहां के बारे में पता चलेगा ना। एक बार करते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप बताना, मैं तो हूं ना। आपकी कौन सी बात मैं कंसीडर नहीं करता, और जो बात कंसीडर नहीं किया ना, जो नहीं कर पाया मजबूरी में, तो उसको कंसीडर करने के लिए मैंने क्या-क्या कर दिया ये आप लोग समझ रहे हो। अब मुझे बोलने की नीड नहीं है, आप लोग समझ रहे हो। जो चीजें मैं नहीं कर पाता ना, तो फिर उसके करने के लिए क्या-क्या करता हूं आप लोग देख लियो। तो इसलिए बस फीलिंग इंपॉर्टेंट है, साथ रहिए, बने रहिए, मूव करिए, ये अच्छी बात है, ठीक है। चलो देखिएगा आंसर अब यार अब तक तो दे देना चाहिए था आप लोगों को। वेट करते हो क्या कि जब मैं बोलूं तब भूख लगी है? बस बेटा लास्ट क्वेश्चन जल्दी से मैं बता देता हूं, ठीक है। आर से एक्स और वाई जेड तीनों बन रहे हैं, रिएक्शन रेट आपके गिवन है, सुनिएगा, R X equal to, R X equal to ये दिया है हमारा K X C R, first order reaction है बेटा। आर वाई इक्वल टू, ठीक है, ये दिया हमारा K Y C R to the power one point five, ठीक है, और ये हमारा first order K Z C R to the power one, ठीक है। ये तीन रिएक्शन है। क्या कह रहा है, दी Activation energy for formation X Y Z 40, 40 और 5, इसके लिए 40 है, इसके लिए 40 है और इसके लिए 5 है, ठीक है। The pre exponential factor for all the reaction nearly same, ठीक है, जो के नॉट होता है वो हमारा सेम है। The desired condition for maximising the yield of X R, मतलब X yield of maximising the yield, yield मतलब समझ रहे हो मैक्सिमम वाई, मैक्सिमम एक्स का फॉर्मेशन हो, मतलब selectivity को आप मैक्सिमम कर रहे हो। यील्ड से करना चाहो उससे भी कर लेना, अभी selectivity से समझो। मैंने क्या बोला, maximising the yield of X, yield of X का मतलब हो गया कि selectivity को मैक्सिमम करना है, ठीक है, मतलब जो एक्स का फॉर्मेशन हो ना वो मैक्सिमम हो, मतलब selectivity ऑफ एक्स मैक्सिमम हो, मतलब ये मैक्सिमम हो। बेटा सुनना, ये फर्स्ट ऑर्डर, ये फर्स्ट ऑर्डर और ये हो गया हमारा 1.5 ऑर्डर। अगर मैंने हायर कंसंट्रेशन मेंटेन कर दिया ना तो वाई का फॉर्मेशन ज्यादा हो जाएगा, तो मैं क्या बोलूंगा, लो, लो, लो कंसंट्रेशन, लो कंसंट्रेशन, पहली चीज। दूसरा एक्टिवेशन एनर्जी, ये 40, ये 40, ये 5, डिजायर तो ये है ना, अगर मैंने लो टेम्परेचर कर दिया तो आर से जेड ज्यादा बन जाएगा, तो मैं क्या करूं, लो कंसंट्रेशन मेंटेन करूं तो वाई नहीं बन पाएगा, और हाई टेम्परेचर मेंटेन करूं, हाई टेम्परेचर मेंटेन करूं तो एक्स ज्यादा बनेगा। तो मैंने क्या किया, लो कंसंट्रेशन और हाई टेम्परेचर। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है, डी, डी देख लेता हूं, high temperature low concentration है, वेरी गुड, बिल्कुल सही है। तो चलो ठीक है, और यहां से, यहां से चलो आज का सेशन फिर मैं यहीं स्टॉप करता हूं। वो हम लोगों को पता है क्या हाई टेम्परेचर, चलो ठीक है, तो यहां से ये पार्ट क्लियर हुआ। और क्या पता है शुभम, चलो ठीक है, है ना, पता है, अच्छी बात है, क्या पता है I don't know. तो ठीक है, आ, आज का सेशन फिर यहीं पर एंड करते हैं। और जो भी सीआरई की फीलिंग थी वो इंपॉर्टेंट थी हमारे लिए, वो बेटर फॉर्म में मूव करेंगे, ठीक है। तो कल के दिन मैं नया, आ, पोर्शन स्टार्ट करूंगा यील्ड को, और यील्ड से क्वेश्चन बनते हैं और बहुत गजब गजब के क्वेश्चन बनते हैं और बहुत लेंदी क्वेश्चन भी बनते हैं, तो उसके लिए फीलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक बार यील्ड, और यील्ड मैं पूरा बताऊंगा, पीएफआर के लिए क्या होता है, एमएफआर के लिए क्या होता है, और कुछ प्रीवियस चीजों से रिलेट करूंगा जो हम लोगों ने कभी कंसंट्रेशन के फार्मूले पढ़े थे वहां से, और वहां से फीलिंग को स्ट्रॉन्ग करेंगे, मजा आएगा सुपर फॉर्म में। बस मेरी एक ही शर्त है बेटा, मैक्सिमम लोगों को इन्फॉर्म करो। आपकी सहूलियत के लिए हम लोग पब्लिक वीडियो दे रहे हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि आप लोग प्रेजेंट नहीं होंगे। जिनकी मजबूरी है वो लोग ना रहें चलेगा, लेकिन जो लोग, जो लोग प्रेजेंट रह सकते हैं ना, आप प्रेजेंट रहिए, मेरी फीलिंग स्ट्रांग होगी, मैं बेटर फॉर्म में आपको पढ़ा पाऊंगा, सारी चीजें आपको प्रोवाइड कर पाऊंगा। Thank you, thank you, ठीक है। तो चलो, चलो लास्ट में फिर एक बार आप लोगों को मैं एक्सप्लेन कर देता हूं जो हम लोगों का अनअकैडमी प्लेटफॉर्म का एक, आ, Subscription का रहता है, है ना, तो वो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूं। आ, ठीक है, यही मेरे बारे में आपको पता है, बस मेरा कोड आप याद रखिए SKS50, ठीक है। और यहाँ से बस अगर आप प्लस Subscription लेते हैं तो वो live classes, crash course, weekly test, doubt solving, uh, session और इंग्लिश और हिंदी दोनों में प्रेजेंट है, तो आपको प्लस के ये प्रॉफिट मिलते हैं। और अगर आप आइकॉनिक सेक्शन जो सेकंड ईयर थर्ड ईयर के स्टूडेंट है जो नेक्स्ट ईयर के लिए परचेज करना चाहते हैं, Chemical का नया सिले-, अ, जब को, अ, बैच लॉन्च होगा तो आप लोगों को मैं प्रॉपर इन्फॉर्म करूंगा। तो आइकॉनिक सेक्शन जो आपको इंडिया में किसी भी प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल नहीं है, यहां पर आपको पर्सनल गाइड मिलेंगे, आपका पूरा एक प्लानर होगा, स्टडी किस तरह से कैसे क्या करनी है वो सारी चीजें होंगी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। आपको कुछ ऐसे सेशन प्रोवाइड किए जाएंगे जहां से आप अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट कर सकें कंटिन्यू फॉर्म में, ठीक है। आपको टेस्ट मिलेंगे जिससे आप अपने आप को एनालाइज कर सकें, ठीक है, और आपको पूरा स्टडी मटेरियल मिलेगा। तो ये हमारा आइकॉनिक सेक्शन का पार्ट रहेगा। तो आप जो भी परचेज करते हैं, और इसके लिए कुछ, अ, प्राइस है, ठीक है, ये अभी जब Chemical के बैच लॉन्च होंगे तो मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करूंगा, ठीक है। और बेटा अब यहां से देखिएगा, हाँ शुभम, और यहां से देखिएगा प्लस के लिए अगर आप 1 ईयर या 1.5 ईयर या 2 ईयर के लिए लेते हैं तो इंडिया में आप कहीं से भी कंपेयर करेंगे तो ये बहुत ही लो कॉस्ट पे आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। और इसके साथ अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं SKS50 तो वहां से और आपको कुछ 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आप बेहतरीन कोर्स को परचेज करना चाहते हैं, और मेरी टीम के बारे में मुझे बताने की नीड नहीं है, ठीक है, मैं हो गया, त्यागी सर हो गए, सुमित सर हो गए और मनीष सर हो गए, और हम चारों मिलके ना सारा पार्ट ही निपटा देंगे यार, ठीक है। तो हम चार बस बहुत हैं इतने के लिए, बहुत हैं आपके 12 सब्जेक्ट के लिए, और वो फीलिंग आप लोगों को बताने की नीड नहीं है, क्या सारी चीजें हम लोग बताते हैं, ठीक है। तो ये हमारा 27,225, ये 1.5 ईयर का 34,650 और ये 39,600, ठीक है। अगर आइकॉनिक आप परचेज करते हैं तो उसमें आपको पर्सनल गाइड कोच मिलता है, इसलिए वो थोड़ा सा कॉस्टली रहता है, ठीक है। लेकिन वहां पर हर स्टेप में हर दिन आपके साथ बंदा प्रेजेंट होगा जो आपको प्लान कर सके, आपकी प्लानिंग को आगे मूव करा सके, आपको बूस्ट कर सके। क्या अगर कोड यूज करेंगे तो 10% जो भी हमारा कॉस्ट है उसमें 10% का ऑफ होगा। ये 45,225, ये 66,600 का है, ठीक है। और ये मेरा बेटा, अ, Unacademy में मेरा, अ, अ, ये, अ, लॉगिन है, आप इससे मुझे फाइंड आउट कर सकते हैं। और जब मैं ऐप में क्लास लूँगा तो यहीं से हम आप लोगों को क्लास कंटिन्यू करनी रहेंगी, ठीक है। और ये हमारा Unacademy का एक ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है जहां से आपको सारी इंफॉर्मेशन, सारे बैच, सब कुछ यहां से आपको मिलेगा, ठीक है ना। और यहाँ से कुछ हमारे चैनल्स हैं जो मैं बता रहा हूँ, तो आप अपने फ्रेंड्स को सजेस्ट कर दीजिए। बहुत सारे चैनल हैं, ये GATE के बारे में सिर्फ मैं बात कर रहा हूँ, अदरवाइज Unacademy तो सब कुछ प्रोवाइड करता है, चाहे एसएससी हो, नीट हो, JE हो, ठीक है, चाहे या कोई भी आप प्रिपरेशन की बात करें तो ये इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो आपको सारी चीजें प्रोवाइड करता है। आपके छोटे भाई बहन हैं या आपके कोई रिलेटिव्स हैं, अगर वो आपसे पूछते हैं तो यार यहाँ ऑप्शंस की कमी नहीं है।
ठीक है। अगर आपको एक फैकल्टी का नहीं समझ में आता तो दूसरे, तीसरे, चौथे नंबर ऑफ ऑप्शंस है। और ऐसा नहीं है आपने मेरा सीआरई परचेज किया तो सिर्फ मैं ही पढ़ाऊंगा। अगर इस प्लेटफॉर्म पे तीन लोग सीआरई पढ़ा रहे हैं ना, तो उन तीन में से आप किसी का भी देख सकते हो। ये सबसे बड़ी बात है, सबसे अच्छी बात है, ठीक है। तो और यहां से आ, ये सारी चीजें हैं अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे जो आपको बाउंड नहीं करता, जो आपको बेस्ट वे में प्रोवाइड करेगा। और अगर किसी को डाउट है chemical engineering के लिए तो यार अब तो मैं खड़ा हूं, ठीक है, और मैं बस अब बोलने की नीड नहीं है, ठीक है। तो चलो मनीष सर को कहीं से जल्दी, बेटा मनीष सर ऑलरेडी मुझसे जुड़ चुके हैं, ठीक है, और मेरे साथ में ही हैं, और बस उनके कुछ प्रोसेस चल रहे हैं, जैसे वो कंप्लीट होते हैं तो उनकी क्लास में स्टार्ट करवा दूंगा, ठीक है। अभी तब तक दो चीजें आपकी चल रही हैं यार, इतना टाइम कहाँ है आपके पास? अभी दो चीजें तो आपकी चल रही हैं, क्लासिकल थर्मो का रिवीजन चल रहा है, सीआरई चल रहा है, और बताओ मैं सीआरई के न्यूमेरिकल्स का अलग पोर्शन एक ऐप में लगा देता हूं, तो आप बताओ ना कितना चाहिए। और जैसे ही ये खत्म होगा वैसे ही फिर क्लासिकल थर्मो के बाद सोल्यूशन थर्मो स्टार्ट होगा, heat transfer, fluid mechanics, CRE और एफएम, और एफएम जो Chemical का स्पेशलिस्ट पार्ट है वो एफएम की पूरी हम क्वेश्चन सीरीज कराएंगे, सारी चीजें बेस्ट फॉर्म में मूव करेंगे, ठीक है। तो चलो फिर आज का सेशन मैं यहीं पर एंड करता हूं। सीआरई का रिवीजन अभी दूंगा बेटा, और एक थोड़ा सा हम लोगों की मीटिंग प्लानिंग हो जाने दो तो मैं एक सेशन लेके आऊंगा, और आगे एक महीने का क्या कैसे आपकी strategy और प्लानिंग होगी, हमारी क्या प्लानिंग होगी, वो मैं सारी चीजें आप लोगों को बता दूंगा। पीडीसी बेटा, आ, हाँ पीडीसी होगी और पीडीसी हम कराएंगे, मनीष सर ही आपको पीडीसी पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। और मनीष सर क्या पढ़ाते हैं ये तो आप लोग जानते हो, मतलब आग लगा देंगे ना यार मस्त फॉर्म में। तो पीडीसी मनीष सर लेंगे। जैसे ही उनकी ऑनबोर्डिंग होती है और जैसे ही वो लेक्चर स्टार्ट करेंगे, तो पहले मैंने उनके लिए बोला है मास ट्रांसफर का जो न्यू पार्ट ऐड हुआ है वो, या चलो अगर आप लोगों की डिमांड ज्यादा आई तो मैं पहले पीडीसी स्टार्ट कर दूंगा और मेम्ब्रेन सेपरेशन जो ऐड हुआ है वो मैं बाद में करवा दूंगा, ठीक है। तो जैसा आप लोग बोलेंगे। चलो फिर ठीक है, आज का सेशन बेटा फिर यहीं पर एंड करते हैं, और thank you for your love and support. और आप लोग साथ बने रहिए, अपने जूनियर्स को जरूर इन्फॉर्म करिए, क्वालिटी कंटेंट के बारे में बताइए। इंपॉर्टेंट यही है कि आपको कंटेंट और फीलिंग कहाँ से मिल रही है, और वो फीलिंग बेस्ड है, कैसी फीलिंग है, क्योंकि आप बच्चे हो यार, आपको समझ में नहीं आता। अच्छा आप देखोगे ना जब, आपको यही लगेगा ये बेस्ट है। सीआरई अगर किसी ने पढ़ाया होगा तो आपको लगा होगा अरे यार ये अच्छा है, लेकिन जब आपने मुझसे पढ़ा तब फील आया कि अरे यार नहीं, इससे भी कुछ अच्छा होता है। हो सकता है मुझसे भी अच्छा कोई पढ़ाता हो, तो मैं ये नहीं बोल रहा सिर्फ मुझे फॉलो करो, आप चेक करो यार पूरे इंडिया लेवल पे, और बेस्ट कौन पढ़ाता है उसको फॉलो करो, बस जो बेस्ट पढ़ाता है उसको फॉलो करो और उसके साथ मूव करो। मैं कब बोला सिर्फ मेरे को, जहां से आपको बेस्ट मिले ना वो फॉलो करिए, वो इंपॉर्टेंट है, because feeling important है, हमारा कैरियर इंपॉर्टेंट है, हमारा टाइम इंपॉर्टेंट है, सबसे बड़ी बात ये। तो चलिए आज का सेशन एंड करते हैं। Good night, take care, love you all, bye bye.